कि अज़ेश पिर आज़ अज़ेश तो अज़ेश नमस्कार दोस्तों टीचर्स कैडमी के आंलाइन प्लेटफर्म पे मेरे रोहत कुमर्थ वेरीफिचल एजगोशन की सुधर्म हैं। चलिए अपने क्लास के सुरूभात करते हैं जैसा की आप सब जानते हैं यह अजो है प्रतेक सनिवारं दस वजजे से होती है आज हम लेके चरेंगे तो इसमें हम क्या कर रहे हैं इस 데्म हैं उनका विस्तित तरीके से एनाल्सिस को देख रहे कि तो वही स्रिंखला आज पूना लेके हम आये हैं तो अभी तक पिछले संडे को हमने 1999 का पेपर देखा था अब की बार हम देखेंगे 2001 का पेपर इसके पहले PGT में जितने पेपर हुए हैं उनको देख चुके हैं तो इसी स्रिंखला को हम आगे लेके चलेंगे इसके अलावा अगर जिन लोगों को किसी भी प्रकार की कोई इंक्वाइरी लेनी हो तो वह 9628-959237 पर क्या कर सकते हैं संपर्क कर सकते हैं इसके अलावा अगर हम बात करें कि लोग पूछ रहे हैं पूछते हैं कि सर इसकी PDF कहा मिलेगी तो यह जो है तो आप जानते हैं न तो उसके लिए हम क्या करेंगे तो जिन लोगों को PDF चाहिए वो लोग क्या कर सकते हैं लिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं तो चलिए हम चलते हैं अपने पहले क्योश्यन की ओड़ तो हम पहले क्योश्यन की बात करेंगे क्या कह रहा है कोपा कप किस खेल से सम्मंदित है जल्दी बताईए चलिए एक बार सबी लोग आ जाईए राम विलाजी जैहीं योग इंदर जी जैहीं चलिए रामविलाज़ प्रणाम अशूक पाल गूड मौरंस को सेयर कर दीजिए जिस प्रकार से हर संडे आप लोग क्लास सेर करते हैं उसी प्रकार से क्लास सेर कर दिये था जितने भी लोग हर संडे को जुड़ते हैं वो सभी लोग जुड़ जाए इस क्लास से फिर हम अपने क्लास की सुरुवात करते हैं तो इस question का answer आप लोग देना सुरू कर दिये हैं चलिए चंद्रभान योगंदर शीमा हीरालाल पिंकू राम बिलास वेद प्रकाश रुबीना प्रवीड सूरिया सभी लोगों का answer क्या रहा है यह बहुत बढ़िया आप लोगों का सभी का answer एकदम सही है क्या होगा ए होगा फुटबाल क्या होगा फुटबाल होगा इसके अरावा आप हम बात करें कि यह जो फुटबाल है फुटबाल से जुड़े और कितने कप होते हैं तो इनकी बात का और याद रखना यह जो कप यह उन ट्रॉफियां है यह इतना important topic है कि इस से जो है हर बार हर बार जितनी भी वार क्योश्य अमलब की आपके क्या हुए है एक्जाम हुए है हर भर भर के यहां से क्योश्यन आता है इसलिए कप और ट्राफी हर गेम का आप याद करके रखो वह गेम दिया है आपके सलेबस में तब भी नहीं दिया है तब भी क्यूंक को आप छोड़ेंगे नहीं ऐसे questions को आप रटके रखेंगे तो फुटवाल से सम्मन्दित और ट्राफी के दोखें तो जैसे होता है बेगम हजरत महल बेगम हजरत महल बेगम हजरत महल की बात करें तो यह कैसी प्रतियोगिता है यह महिला राष्टियोगिता है महिला राष्टियोगिता है या राष्टियोगिता महिलाओं की है तो बेगम हजरत महल के बाद में बात करें तो मीर इकबाल हुसेन यह अभी बहुत पूछा जाता है मीर इकबाल हुसेन मीर इकबाल हुसेन मीर इकबाल हुसेन के बाध अगर हम बात करें तो और क्या होगा BC राय मर्डे का कप BC राय मर्डे का कप क्या मर्डे का कप संतोश ट्राफी दूरंड कप संतोश ट्राफी दूरंड कप ठिक तो ये जितने भी हैं आपको याद होने चाहिए सुब्रतो कब भी लिग लेना चकोला गोल्ड कप चकोला गोल्ड कप ठिक तो ये जितने भी हैं आपके किस्से सम्मदित है फुरवाल से सम्मदित है अब हम आते हैं हाकी की तो अगर हम हाकी की बात करते हैं कि हाकी से जुड़े कौन-कौन सी ट्राफिया होती है तो लेडी रतन टाटा लेडी रतन टाटा लेडी रतन टाटा के बाद बाद कर सिंधिया गोल्ड कप सिंधिया गोल्ड कप आगा खाँ आगा खाँ इसके अलावा अगर हम बात करें अजलान सा तोनी एमर गोल्ड कप मैंगो कप यह जितने भी हैं यह यार रखिए किस से सम्मंदित है हां किस सम्मंदित है अब अगर हम बात करें टेनिस से तो चले अगले पेज में लिख लेते हैं टेनिस से सम्मंदित तो Tennis की अगर हम बात करेंगे तो Tennis में क्या क्या आएगा Grand Slam, Davis Cup, Half Man, American Open तो क्या होगा Davis Cup पहुँउचा जाता है कि Davis Cup किस खेल से सम्मंदी थै तो Davis Cup Grand Slam Grand Slam Grand Slam की अगर हम Grand Slam इसके बात करें Half Man Halfman अब देखो यह Grand Slam जो होते है या Grand Slam कितने होते हैं 4 होते हैं Aasteliai open Aastelia open Aastelia के बाद बात करें तो कौन सा होता है French open French open के बाद बात करें तो कौन सा होता है Vivalden होता है ठीक विमल्डन होता है विमल्डन के बाद अगर हम बात करें तो क्या होता है American Open या USA Open ठीक तो ये आपके क्या होते है चार गैंड स्लैम होते है ठीक है ना तो चलिए आगे अब हम बात करते हैं अगले क्योश्चन की और चलते हैं अगला क्योश्चन हमारा क्या कह रहा है जस्पाल राडा का संबंध निमलिकित में से किस से है जस्पाल राडा का संबंध निमलिकित में से किस से संबंधित है पावर लिप्टिंग तीरंदा जी निसाने बाजी तैरा की बताइए किस से संबंधित है जस्पाल सिंग राडा किस से संबंधित है जस्पाल सिंग राड़ा किस से सम्मंदित है ये देखिए ये है जस्पाल सिंग राड़ा आपके जस्पाल सिंग राड़ा ये आपके हैं इनको आप देख रहे हैं ये है आपके कौन ये है जस्पाल सिंग राड़ा ठिक तो बदाईए और जस्पाल सिंग राड़ा की अगर ह इनका एक विद्याले मलब यह हम कह सकते हैं कि महा विद्याले भी है जो की BPA कराता है मलब खेल से सम्मनित विद्याले भी है तो यही है जस्पाल सिंगराणा और जस्पाल सिंगराणा के विशा में अगर हम बात करें जस्पाल सिंगराणा जो है वह क्या थे वह जो है निसान तो याद रखिएगा जस्पाल सिंघ राणा मतलब हम यह कह सकते हैं कि इन्हों ने इनको 1994 में क्या मिला अरजुन-पुरस्कार मिला या पूटा है जस्पाल सिंघ ramen को अरजुन-पुरस्कार कम मिला. उसके अलावा अगर हम बात करें कि इनको पदमस्री कम मिला तो जिस समय आपका ध्यांचन पुरसकार शुरू हुगा उससे क्या हुआ उसके बाद ही क्या मिला इनको इनको मिला आपका पदमस्री पुरसकार तो पदमस्री पुरसकार जो है इनको मिला इसके अलावा अगर हम बात करें 1994 का ASEAN गेम 1994 का जो क्या था ASEAN गेम इसके अलामा बात करें आप लोगों से तो 1998 का Commonwealth गेम क्या Commonwealth गेम में इन्होंने क्या प्राप्त किया इन्होंने गोल्ड मेडल प्राप्त किया इसलिए यहाँ फेमस थे तो याद रखिएगा कुछ कभी कभी पूछ लेता है या खिलाडी किस्से सम्मन देता है तो इन्हें आप याद रखिएगा चल अगले क्योशन की बात करते हैं अगला क्योशन क्या का रहा है ओलंपिक का आदर सवाग के मोटो 40 स का अर्थ क्या होता है बताएए क्या होगा वेंकू चंडवार, रुभीना, रमा कांत्र, ममता वर्मा, योगेंदर, नीतु पवार, प्रशांत, शोरप, शंसुकला, शीमा, आरुन कुमार, अशोप, पाल तो देखो, अगर मैं बात करूँ कि ओलंपिक का आदर सवाग क्या मोटो की बात करें तो इसमें कितने सब्द हैं, चार सब्द हैं पहले कितने थे, पहले तीन थे, लेकिन अब कितने हैं, अब चार सब्द हैं वो चार सब्द क्या-क्या है अगर उनको हम देखें तो ये देखिए आपको मैं डाइगराम दिखा देता हूँ ये देखो अगर मैं बात करूँ कि faster तो यह जो क्या होता इसे कहते हैं हम क्या CTS, CTS, LTS, 40S और Communator ठिक तो याद रखियेगा Together का मतलब होता है Communator ठिक उसके बाद में आपका CTS का मतलब क्या होता है CTS का मतलब होता है क्या faster, LTS का मतलब क्या होता है higher और 40S का मतलब क्या होता है stronger कहने का मतलब यह है कि जो आपका क्या होता है Olympic Moto है उसमें पहले 3 word दिये गए थे लेकिन अब चार वर्ड हो गए है वो चार सब्द वर्ड नहीं सरी चार सब्द हो गए है वो चार सब्द क्या होंगे faster, cts, lts, 40s और communicator और इनका मतलब होता है cts, swift गाड़ी का नाम सुना है ना तो उसी से swift मतलब cts मतलब तेज, सबसे तेज जो होता है faster, 40s, 40s मतलब सबसे क्या, बलसाली, force से बले याद रहना, force, f का मतलब सबसे सकती-साली सबसे बलवान, उसके बाद अगर बात करें, lts का तो आपने atlas का नाम सुना है तो िटलस परवत कैसा है, उचा है तो इसी से आप क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो कि LTS का मतलब क्या होगा सबसे उचा होगा उसके बाद togetherness तो together का मतलब क्या होता है communuter होता है क्या होता है communuter का मतलब क्या होता है together मतलब हम साथ साथ है भाईचारे की भावना इन सब को क्या करता है यह प्रदर्सित करता है चलो तो अगर मैं बात करूँ कि यह जो मोटो है मोटो किसने दिया था तो आप क्या बताओगे फादर डिडाउन ने किसने फादर डिडाउन फादर डिडाउन ने फादर डिडाउन ने यह अगर आप से यह पूछ ले कि यह ओलंपिक मोटो किसन में दिया था तो 1897 संवी में किशन में 1897 संवी में इनोंने क्या दिया था यह मोटो दिया था और तीन ही चीज़ दी थी faster, higher और stronger और यह जो आफ का क्यां हुआ 2021 में तो हम इसे 2020 का ही उलम्पिक कहेंगे भले 2021 में हुआ है क्यूंकि तबी तो 2021 में क्या हो रहा है तो 2021 का ही ओलंपिक है तो 2020 में क्या हुआ तुगेदर जो है नया सब्द जोड जोड दिया गया याद रखियेगा चलो अगले क्यों पर चलते हैं बताईए बताईए अजी सिंट फाइब रिंग नहीं सही नहीं है स्लाइड में तो फाइब रिंग क्या होता है आपका सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप यूरोप की बात कर देते हो यूरोप से फिर नीचे आते हो या फिर ऊपर चड़ते हो इस प्रकासे डबलू साइड होता है तो डबलू की तरह होता है तो इस रिंग को अपने से भी तो सही कर सकते हो इसमें तो कलर ह नहीं है भाई इसका तो कलर ही अलग-अलग होना चाहिए तो यह सारी चीजे यह कोई रिंग नहीं एक तरीके से को लेकर नॉर्मली सिम्मल दिखाया गया यह तो मैं डाइग्राम सिर्फ आपको इसलिए लगवाया हूं कि आपको समझ में आ जाए कि क्या होता है बाकी इसका क तो चलिए इसकी मैं बात करूँ तो अरजुन पुरसकार समिती की जो सिपारिस है यह अखिल भारती खेल सलाकार समिती की अस्थापना कब हुई थी 1954 में हुई थी और यह अरजुन पुरसकार जो है इस अरजुन पुरसकार का स्थापना कब हुई थी तो इसका स्थापना हुआ था 1961 में किस सन में 1961 हुआ था इसमें जो है पहले 5 लाग फिर 7 लाब और अब जो है कितने लाख 15 लाग रुपय दिये जाते हैं इसके अलावा पत्र दिया जाता है, अर्जुन की काजन की प्रतिमा दी जाती है, ये सब इसमें प्राप्त होता है, सलीम दुर्रानी कौन? सलीम दुर्रानी जो थे, पहले क्रिकेटर थे पाने वाले, पहले क्रिकेटर, क्रिकेटर जिनको क्या मिला? जिनको जो है क्या मिला था आपका अर्जुन पुरसकार मिला था अब अर्जुन पुरसकार के अलावा अगर हम बात करें कुछ और पुरसकार होते हैं जिनके भी सह में आपको जानना जरूरी होता है जैसे अगर हम बात करें एक पुरसकार होता है द्रोडाचार क्या द्रोड दिया जाता है तो इसमें भी 15 लाक रुपए दिया जाता है क्या प्रसस्ति पत्र दिया जाता है इसके अलावा अगर हम बात करें तो द्रोणा चैर की एक कांस की प्रत्मा दी जाती है अब देखो अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो यह 1885 में कितने लोगों को दिया ग तो यह थे कुष्टी से सम्बंदित ते उसके अलौह भाल चन भासकर के बाद ओम प्रकास भरतवाज्थ जिससे किस सम्बंदित थे मुक्य बाजी से ओम प्रकास भरद्वाज किस से संबंदी थे मुक्य बाजी से उसके बाद O.M. नंबियार O.M. नंबियार O.M. नंबियार किस संबंदी थे एथलेटिक से तो एथलेटिक में जो मिला यही OEM 90BR जो थे PT USA के क्या थे PT USA के कोज भी यही OEM 90BR थे और इसके बाद अगर मैं बात करूँ कि इनको किस्टन में मिला तो 1985 इस्वी में मिला एथलेटिक में पहला द्रोणाचार पुरसकार खेल रत्न की अगर हम बात करें कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरसकार किस्टन में तो राजीव गांधी खेल रत्न जिसका बदला नाम अब क्या है ध्यान चंद खेल रत्न पुरसकार खेल के छेत्र में सबसे बड़ा पुरसकार कितने लाख 25 लाख रुपया 25 लाख रुपया इसमें दिया जाता है इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक पुरसकार होता है ध्यान चंद ध्यान चंद लाइफ टाइम अगर इसकी मैं बात करू तो इसकी सुरुवात कब हुई थी तो इसकी सुरुवात हुई थी आपकी 2002 में कब 2002 में क्या हुआ था इसकी सुरुवात हुई थी ठीक है ना तो याद रखिएगा अब बात करें हम इसमें भी कितना रुपया दिया जाता है तो 15 लाख याद रख छार्फी, मौलाना अब्दुल कलाम आजाज जो आपके भारत के प्रतम सिछामंत्री थे, उनकी याद में किसको दिया जाता है, विश्व विध्यालय को दिया जाता था, इसकी अस्थापना कब हो जाता थी, तो याद रखिएगा यह था माका ट्रोफी इसके बाद में ओलम्पिक आडर 1975 में यह भी पूछता है कि ओलम्पिक आडर पुरस्कार की बात करें तो 1975 में और यह जो ओलम्पिक आडर दिया जाता है ओलम्पिक के खेलों को बढ़ावा देने के लिए या यह हम कह सकते हैं कि ओ इलियाज से कौन सांग प्रभावित होता है बताइए सरी इमारस की प्रीवियस यर क्योश्चन पेपर भी सॉल्व करा दीजिये सर वादसल साहू जी बिलकुल कराएंगे देखते हैं अभी तक तो इमारस का पेपर ही नहीं हुआ है तो क्या आई यह तो पहली बार पेपर ह हो रहा है फर्स टाइम तो पेपर कहां से लाएंगे भाई वादसल साहू जी पेपर यह पहली बार हो रहा है अभी तक तो आया ही नहीं है यह याद रखिए केवियस और इंवियस का जैसा पेपर आता है उसी तरीके से आएगा तो केवियस और इंवियस का आपका जरूर कर होता है यक्रित होता है क्या होता है यक्रित होता है पीलिया को क्या कहते हैं जांडिस कहते हैं क्या कहते हैं जांडिस कहते हैं और यह जो पीलिया होती है यह पीलिया जो है यह जो पीलिया होती है यह कैसा रोग होता है तो यह तो याद रखिएगा तो यह जो 안di is हो, इसमें क्या होता है, इसमें जो है, rotavirus, क्या, rotavirus, या, rotavirus के साथ, साथ, एक और virus होता है, जिसका नाम क्या होता है, noravirus, वाइरस रोटा वाइरस या नोरा वाइरस से फैलता है ठीक फैलता है तो इसका मतलब यह कैसा रोग है वाइरस जनित रोग है अगर मैं बात करूँ इसमें क्या होता है इसमें जब आपकी आते आपका जो लीवर होता है वह प्रभावित होता है और जब लीवर प्रभावित ह जाता है तो वह क्या काम करता है वह बाइल जूस का प्रड्यूसन भारी मात्रा में करना शुरू कर देता है और जब जादा मात्रा में बाइल जूस क्या करता है वह क्या करता है बनाता है प्रड्यूस करता है तो उसके श्टोर करने की जो छमता है पित की थैली की जिसे पिता आसे की जो थैली है वह भर जाती है उसके बाद जो एक्ष्टा बसता है वह सीधे कहां जाने लगता है आपकी छोटी आत में जाने लगता है वह छोटी आत दराओ सोसित कर लिया जाता है और इसके बाद क्या होता है कि वह ब्लड में मिलने लगता है जिससे क्या होता है आपक का रूप कहा जाता है या होता है हेपेटाइटिस हेपे टाइटिस बी होता है क्योंकि हेपेटाइटिस की बात करें तो हेपेटाइटिस A होता है B होता है C होता है D होता है अलग-अलग प्रकार के हेपेटाइटिस होते हैं किसी क्या होता है कोई बलड से फैलता है कोई ऐसा होता है जो कि क्या होता है जो कि आपकी नली जो होती है वह ब्लॉक हो जाती है बाइल जूस आगे बढ़ ही नहीं पाता है जिसके कारण क्या होता है कि आपको जॉइंडिस होने का क्या होता है खत्रा होता है या जॉइंडिस बढ़ जाती है अगर आपसे यह पूछ जो मनाया गया यह जो है आपका थीम क्या थी 2023 की थीम तो 2023 की थीम अगर आपसे पूच ले कि 2023 की थीम क्या थी तो आपने क्या कहा आप क्या बताओगे कि 2023 की थीम क्या थी we are not waiting का मतलब यह है कि हम इंतिजार नहीं करेंगे हम हाइपेटेटिस को बढ़ने का इंतिजार नहीं करेंगे उसके पहले हम क्या करेंगे इसका उपचार करेंगे तो वही कह रहा है we are not waiting ठीक है ना तो याद रखिएगा अगर आपसे यह पूछा जाए कि यह जो हाइपेटेटिस जे होता है या किसके याद में मनाया जाता है तो याद रखिएगा नोबल पुरसकार विजेता थे डाक्टर बारुक बलमबर्ग क्या बालुक बलमबर्ग ठीक तो इनकी याद में इनकी क्या याद में यह कैसे थे नोबल पुरसकार विजेता थे क्या थे नोबल पुरसकार विजेता ठीक इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि आप पूरा कॉंसेप्ट क्लियर हो जाए तो आप जो है मेरे साथ जुड़ सकते हैं ठीक है ना और किसी भी जानकारी के हम बात करते हैं अगला क्योशन हमारा क्या कहता है मानों सरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है हिर्दय फेफड़ा यक्रित इन में से कोई नहीं बताइए क्या होगा चलिए संदीप चहर जी वी आर नौट वाचिंग नहीं होता वेटिंग होगा ठीक है ना वी आर नौट वेटिंग चलिए कार्थी केपी गुड मॉर्निंग चलिए बिल्कुल नीतु जी सही कर रही कि अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो आप क्लास को लाइक भी कर दिए इसके साथ ही साथ क्लास आप सेयर भी कर दें जिससे क्या होता है और कुछ नहीं होता लेकिन सिर्फ एक होसला बढ़ता है कि कुछ वो चाया नहों लेकिन लोग क्या है लोग होसला जब बढ़ता है तो और मेहनत करने की क्या होती है हमको इच्छा होती है ठीक है ना तो चलिए बताईए ये क्योशन क्या होगा तो मानो अंग होगा वाय और आंतरिक अंग में पूछे और option में skin दिया हो तो आप skin करोगे अगर आंतरिक अंग की बात करें तो सबसे बड़ा आंतरिक अंग की बात करेगा तो वह कौन होगा वह होगा यकृतिया लीवर तो यकृतिया लीवर की बात करेंगे इसका वजन कितना होता है और सतन जो है इसका वजन होता है डेड़ किलोग्राम कितना होता है और सतन वजन इसका जो होता है वह डेड़ किलोग्राम होता है यह क्या होता है यह जो होता है सबसे बड़ी ग्रंथी भी होती है क्या होती है सबसे बड़ी ग्रंथी भी होती है इस करें कि इसके अध्यन को क्या कहते हैं तो आप क्या बताओगे इसके अध्यन को तो हेप्तो लौजी क्या हेप्तो लौजी बताओगे अगर आपसे यह पूछ लें कि इसकी सेल का क्या नाम है तो हेप्ते हेप्टोसाइट हेप्टेसाइट या हेप्टोसाइट जो होती है इसके सेल का नाम है अगर हम बात करें कि यह क्या क्या करती है प्रड्यूस करती है तो यह जो है हेपेरीन हेपेरीन फाइब्रिनोजन फाइब्रिनोजन Fibrinogen के बाद अगर हम बात करें तो Prothrambine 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 के अगर बात करें तो Kolestral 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 के बाद अगर हम बात करें और क्या produce करती है तो इसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो Bile Juice Bile Juice जिसे आप क्या कहते हो पित तरस ठिक ये सारी चीजे क्या करती है या produce करती है या क्या करती है या जितने भी क्या होते हैं विसाइले पदार्थ होते हैं क्या विसाइले पदार्थ उनका और शोशन करता है मतलब एक जॉर्व करता है और सोशन करता है जो भी आप जहर पी जाते हो सराप पीते हो, इलकोहल पीते हो सब को क्या करता है या सोसित कर लेता है इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके अलावा और क्या करता है यह बिटामिन A, K, E, B ठिक A, K, E, ठिक इसके अलावा अगर हम बात करें आप लोगों की और कौन सा बिटामिन है तो बिटामिन D, B12, E, बिटामिन D, D, B12, पूछेगा ऐसा कौन सा बिटामिन है, जो लीवर और सोसित करता है बिटामिन, वह कौन सा है, और आफसन में B12 भी डाला रहेगा, और आप कहोगे सर, ऐसी बात है कि बिटामिन B12 तो क्या है, B को तो असोसित नहीं करता है, क्यूंकि B जो है, जल में घुलनसील है, तो वह कैसे असोसित कर लेगा, लेकिन याद रखना, यह B12, E का ऐसा बिटामिन है, जिसको लीवर क्या करता है, असोसित करता है, इसके सेल होती है, और एक सेल होती है, कूफर सेल, क्या कूफर सेल, तो कूफर सेल किस से सम्मंदित है, पूछता है, तो यह कूफर सेल जो होती है, यह किस से सम्मंदित होता है, आपके किस से, आपके लीवर से सम्मंदित होता है, इसके अलावा और चीजों के विशह में, अगर ह माहिनेस की तरफ होता है इसके अलावा बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा पुनुरुद्ध भेदन की सक्ति होती है पुनुरुद्ध भेदन का मतलब क्या होता है आप किताबों में पढ़े होंगे पुनुरुद्ध भेदन का मतलब यह होता है recovery करने की जो सकती होती है सबसे ज़्यादा इसी मोती इसी लिए liver जब donate किया जाता है तो liver पूरा नहीं donate किया जाता है उसका कुछ पाड काट के इतना percentage liver क्या कर दिया जाता है donate कर दिया जाता है और liver में क्या होता है cell division की प्रक्रिया बहुत तेसी तरीके से होती है पुना liver अपना आकार ले ले लेता है तो यहीं बात करता है कि सबसे ज़्यादा जो क्या होती पुनुरत बेदन की सकती होती है वह liver के अंदर ही होती है अगर हिर्दय की बात करें तो सबसे best अंग कौन सा होता है आपका हिर्दय होता है याद रखियेगा ठीक तो क्या होगा इसका मानोशरी का सबसे बड़ा अंग तो आपका इसका answer क्या हो जाएगा यक्रित हो जाएगा लीवर हो जाएगा चलो अगले question की बात करे बेरी बेरी नामक रोकिस विटामिन की कमी से होता है बताइए सरजान मुमीन सर हम होम साइंस के स्टूडेंट है लेकिन आपकी क्लास देखते हैं आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं सर थांक्यू सरजान मुमीन जी अगर आप Home Science के होके भी पढ़ते हैं तो Home Science में भी एक पार्ट आता है Human Anatomy का तो Human Anatomy and Physiology जो है वहाँ पे भी होता है तो यहाँ भी बहुत सारे से questions होते हैं जिनको आप इसी class से आप क्या कर सकते हैं जिनको आप इसी class से आप क्या कर सकते हैं बताईए जल्दी से क्या होगा अंसर बता तो दिया बरसिंग लीवर में दो चेंबर होते हैं दो लोपस होते हैं ठीक है ना चलिए बेरी बेरी नामक रुकिस विटामिन की कमी से होता है तो बेरी बेरी आप सब जानते हो बिटामिन बी की कमी से होता है किसकी बिटामिन बी की कमी से होता है एक सेकंड दीजिएगा माइक किस से लचेंज करा ले नहीं अभी बीच में class बंद होगी ठीक है तो ये जो है सेलचेंज हो गया कारतिक केपी सर class purchase करना चाहे तो क्या कर सकते है देखिए अगर मैं बात करूँ जो लोग चाहते है class से जोड़ना चाहते है class से कि मैं इसको जो है आपका जो भी topic है अच्छी तरीके से clear करना चाहते थे तो वो जो है 9628959237 पे आप क्या कर सकते हो संपर कर सकते हो whatsapp कर सकते हो आपको पूरी जानकारी अच्छी तरीके से मिल ले आएगी क्यूंकि यहाँ पे आपको handwritten notes भी मिलेगी class notes भी मिलेगी इसके अलावा बात करें तो आपको chapter भी करा जाएंगे उससे related जितने भी question है वो अभी कराएंगे तो वो सारी चीज़े आपकी कराई जाएंगी तो vitamin B की कमी से क्या होता है आपकी बेरी बेरी नामक रोग होता है अगर बेरी बेरी की मैं बात करूँ तो बेरी-बेरी आपके कितने प्रकार की होती है विटामिन किस B की कमी से तो विटामिन B1 जिसे हम क्या कहते है थाइमीन कहते है और यह जो आपके थाइमीन होती है जो विटामिन B1 है इसकी कमी से जो बेरी-बेरी होता है यह बेरी बेरी कितने प्रकार की होती है तो यह बेरी बेरी दो प्रकार की होती है एक क्या होता है एक होती है ड्राई बेरी बेरी या दूसरा क्या होता है वेट बेरी बेरी एक होता है वेट बेरी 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 और दूसरा क्या होता है dry very very तो यह जो weight very very होता है यह किसके लिए उत्तरदाई होता है तो यह जो है आपका heart जो होता है heart और circulatory system को प्रभावित करता है किसको heart और circulatory system को प्रभावित करता है और dry very very जो होता है यह dry very very किसको प्रभावित करता है तो यह dry very very जो है मांस्पेसियों में क्या करता है उर्जा को कम प्रदान करता है जिससे क्या होता है मांस्पेसियों में पच्छगात होने का खत्रा रहता है तो जो आप पढ़ते होगी बेरी-बेरी से क्या हो जाता है पच्छगात हो जाता है तो यह पचगाज क्यों होता है क्योंकि यह जो थाइमीन है यह थाइमीन का काम क्या होता है तो यह थाइमीन जो है विया ग्लुकोज को तोड़ने का काम करती है ग्लुकोज को तोड़ने में सहायता करती है और जब आपकी क्या होगा जब जिस समय आपको विटामिन B1 नहीं म पाएगा, उस समय आपके अंदर क्या होगा, उर्जा की पृर्पती ठीक तरीके से नहीं होगी, मान्स्पेशियोग, उर्जा ठीक तरीके से नहीं मिलेगी और जब किया हो जाएगा, पच्छघात होने का खत्रा बना रहता है, हमें सा यद रखना, बिटामिन एकी अगर हम ब संबंधित रोग होते हैं अगर मैं बात करूँ आप लोगों से कि यह जो रेटिनॉल है इस समय आपको एक रोग फैला हुआ है आई फ्लू तो आई फ्लू इंफेक्शन है उससे बचके रहिएगा उसमें क्या हो जा रहा है आखे लाल हो जाती है कंजविटा जो होता है आपक इस सब क्या हुता है अगर मैं बात करूँ आप से विटामिन की कमी से क्या हो जाता है आप को हो जाता है रिक्ट्स हो जाता है और आस्टो मलेशिया हो जाता है आस्टो पोरोसिस हो जाता है तो याद रखिएगा हड्डियों से सम्मंधित जो रोग होता है वो अबिटामिन D की कमी से होता है या सारी चीजे आप क्या करोगे याद करके रखोगे चलो ठबां BCG का T का किस रोग से छुटकारा पाने के लिए लगाया जाता है चेचक 6 रोग मलेरिया से डिप्थीरिया से बताइए क्या होगा बताइए पूजा साहू जी गुड मॉर्निंग चलिए बिटामिन को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिजिएगा बिटामिन कई बार पूछा जाता है और बहुत डीप पूछा जाता है तो कृपिया करके आप सब बिटामिन को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लिजिएगा इसके अलावा बात करें आप लोगों से तो जो लोग class देख रहे हैं class को share करते हैं इसके साथ ही साथ आप लोग क्या कर सकते हैं आप लोग class को like भी कर सकते हैं अगर class अच्छी लग रही हो और प्रते एक Sunday आप लोग जुणना ना भूला करें प्रते एक Sunday या सिरीज होती है तो BCG का टीका किस रोग से चुटकारा पाने के लिए लगाया जाता है चेचक, 6 रोग, malaria या diptheria तो अगर हम बात करें BCG तो BCG का जो टीका होता है या 6 रोग से किस से 6 रोग से लड़ने के लिए लगाया जाता है तो अगर BCG जो 6 रोग होता है इसे हम क्या बोलते हैं इसे या बैक्टीरिया जनित रोग है, तो इसके बैक्टीरिया को हम क्या कहते हैं, ट्यूबर कुलोशिस क्या, माइक्रो बैक्टीरियम ट्यूबर कुलोशिस क्या, माइक्रो बैक्टीरियम ट्यूबर कुलोशिस कहते हैं, तो Microbacterium tuberculosis जो होता है इससे आपका क्या होता है छे रोग हो जाता है अगर हम बात करें कि यह जो है यह टीका कब लगता है तो यह टीका जो है यह जो टीका होता है BCG का टीका क्या होता है जन्म के तुरंत बाद क्या जन्म के तुरंत बाद जो है क्या लगता है BCG का टीका भी लगता है याद रखिएगा अब बात करें हम चेचक का तो चेचक कैसा रोग है तो यह वाइरस जनित रोग है वाइरस जनित रोग है और चेचक की अगर हम बात करें तो यह चेचक को हम क्या कहते हैं बड़ी माता कहते हैं क्या कहते हैं बड़ी माता कहते हैं और बड़ी माता में क्या होगा बैरियोला क्या बैरियोला नामक क्या होता है वाइरस उससे होता है याद रखिएगा इसके अलावा बड़ी माता के अलावा एक आपका क्या होता है चिकन पॉक्स क्या होता है चिकन पॉक्स तो चिकन जो है वह क्या होता है वह हैन माने मुर्गी और चिकन माने क्या होता है बच्चा होता है न चूजा तो वो छोटा होता है तो इससे याद रख लेना कि चिकन पॉक्स मतलब छोटी माता क्या छोटी माता तो यह बैरियोला और वो क्या होगा वैरी सोला क्या वैरी सोला तो यह जो वाइरस होगा उसे हम क्या कहते हैं बैरी सोला नामक वा जोवा जनित रोग है और इसका जो प्रोटो जोवा होता है वह किससे फैलता है तो याद रखिएगा मादा एंफिलीजा मच्छर से और जो प्रोटो जोवा है उसका नाम क्या होता है तो आप क्या बताओगे प्लाजमो डियम क्या प्लाजमो डियम प्लाजमो डियम नामक क्य होता है प्रोटो जोवा होता है और यह जो है किससे फैलता है वाहग कौन है तो इसकी वाहग जो है मादा एंफिलीजा एंफिलीजा क्या होती है मच्छर होती है तो मादा एंफिलीजा जो मच्छर होती है उसके काटेने से क्या होता है मलेरिया हो जाती है malaria में क्या होता है malaria में तिल्ली बढ़ जाती है RBC की मात्रा कम हो जाती है ठीक है ना याद रखिएगा चलिए ठीक है ना इसके अलावा अगर हम बात करें कि इसमें जो क्या होता है मादा इनफलीजा मच्चर होता है इसमें होता है spherozoid क्या होता है इस मादा इनफलीजा मच्चर में क्या होता है spherozoid होता है और यही spherozoid जब कि इसमें पहुंचता है मनुष्य में पहुंचता है मतलब इसके लार में जो मादा इनफलीजा मच्चर है इसके मुक पे इसके डंग पे इसके लार में क्या होता है इसके रुज़ु होता है और वह कहां पहुंचता है यूमन के अंदर पहुंचता है तो अपने आपको active form में कर लेता है और तुरंद ही क्या करता है वह अपने को विक्सित करने लगता है इसके अरावा अगर बात करे कुनेन नामक दवा सिनकोन की छाल से प्राप्त होता है क्या कुनेन नामक दवा जो कि किसके सिनकोना के छाल सिनकोना एक पेंड होता है उस सिनकोना के पेंड की क्या होती है छाल होती है उस छाल से प्राप्त किया जाता है अब बात करते हैं हम डिप्थीरिया की तो यह जो बात करें कि इसकी कौन सी बैक्टीरिया होती है तो कुरोनी बैक्टीरियम डिप्थीरिया क्या कुरोनी कुरोनी डिप्थीरियम डिप्थीरियम क्या होता है कुरोनी डिप्थीरियम बैक्टीरिया ठीक तो याद रखिएगा यह इसकी बैक्टीरिया होती है और यह क्या काम कर अगर मैं बात करूँ कि इसका T का लगटा है तो याद रखिय का T का कोन सा होता है तो याद रखियेगा DPT का T का टी का होता है leur फ्यूट्रेसिस और टीूबर कुलेोसिस याद रखियेगा टेटनेस तीन चीजे होती है यह डिप्थीरिया और पर्डूसिस का मतलविया होता है काली खासी जी से तुम बोलते हो कुकुर खासी बोलते हो उसमें और T4 होता है टिटिनिस तो याद रखिएगा DPT का टीका लगता है और DPT का टीके की अगर मैं बात करूँ कि यह कब लगता है तो यह 6 महिने में 10 महिने में 14 सारी 6 सपता 10 सपता और 14 सपता में से कभी भी लग सकता है तो 15 से 18 महिने के 20 और 3 जो टीका इसका लगता है 5 वर्स में लगता है तो याद जारो आपसन को explain किये रहोगे तो उससे पता नहीं अब देखो इससे तुम डिप्थीरिया के वीविसाय में आएगा तो आप तुम जान सकते हो मलेरिया के वीविसाय में कितने भी क्योश्चन बना लो तुमको सारी चीजे पता हो गई इसके अलाब मतलब इसको पढ़ने का मतलब है लेकिन याद रखो तुमने एक क्योश्चन नहीं कम से कम बीस क्योश्चन तुमने तयार किया यह ऐसे concept तयार होगा और इस तरीके से आप पढ़ोगे तब आपकी सफलता क्या करेगी कदम चुमेगी इस तरीके से नहीं एभी सीटी एर ए इस तरीके की पढ़ाई नहीं मजा देती इस तरीके की पढ़ाई तम मजा देगी आप बंद करो कमरा और अकेले बैठो अकेले बैठो यहाँ पे नहीं आप अकेले बैठो और पेपर लो और जिस तरीके से आप फिर लगातार दो घंटे का जो आपका पेपर है वह दो में आप लगातार continuous सिर्फ और सिर्फ सारी चीजे बंद करके और अपने question को लगाओ और लिखो देखो कितने सही होते हैं फिर मज़ा आता है लेकिन अगर यहां पढ़ना है तो सारी चीजों को आपको जानना जरूरी है ठीक है ना तो याद रखिए चलिए ने तु पौर जी नाइस कलास थांक्यू चलिए राइट सर्जी भरस सिंग बिल्कुल चलिए क्या होगा मधुमेय रोग किसकी कमी से होता है तो मधुमेह की अगर हम बात करें तो मधुमेह जो होता है वो इंसुलीन की कमी से होने वाला रोग है किसकी कमी से? इंसुलीन की कमी से होने वाला रोग है अगर मैं बात करूँ यह है इंसुलीन जो है अगनासे से निकलने वाला क्या होता है? हार्मोन्स होता है अगनासे में चार प्रकार की कुछ काएं पाये जाती है एक होता है अलफा, दूसरा होता है बीटा, तीसरा होता है आपका क्या डेल्टा और चोथा क्या होता है पीपी सेल या इसे ही क्या बोलते हो एपसेल बोलते हो तो अगर मैं बात करूँ कि अलपा से क्या निकलता है ग्लूकोगॉन निकलता है क्या निकलता है ग्लूकोगॉन निकलता है और बीटा की अगर मैं बात करूँ तो बीटा से क्या निकलता है इंसुलीन निकलता है इंसुलीन निकलता है इसके अलावा अगर डेल्टा की मैं बात करूँ तो सुमेटोस्टोटीन निकलता है सुमेटो हस्टेटो टीन निकलता है अगर मैं बात करूँ आप से पीपी की तो ALT याद रखना पीपी से क्या निकलता है एंजाइम निकलता है तुम क्या कर रहे हो बाई, किसके लिए तयारी कर रहे हो, किसके लिए previous error solve कर रहे हो, LT के लिए, A-LT, A मतलब क्या होता है, M-I-Lase, क्या होता है, M-I-Lase, जो किसका पाचन करता है, Carbohydrate का पाचन करता है, L का मतलब होता है, Lipase, जो किसका पाचन करता है, Vasa का पाचन करता है, ट्रीपार होता है ट्रिपसीन क्या ट्रिपसीन और ट्रिपसीन से आप क्या करते हो ट्रिपसीन की अगर मैं बात करूँ तो ट्रिपसीन से आप क्या करते हो तो ट्रिपसीन से आप प्रोटीन का पाचन करवाते हो अब यह ग्लूकागॉन जो होता है यह जो है ग्लूकागॉन आपका क्या होता है, एंसुलीन को किस में convert करता है, यह जो आपका क्या है, यह glukogon में convert, आप देखो, अब इनका सुनो, अब यह जो एंसुलीन होता है, यह सरकरा की मात्रा जो होती है, जो glucose की मात्रा है, glucose को किस में convert कर देता है, यह glucose को convert कर देता है, आपका किस में glukogon में, किसमें कर्मर करता है ग्लाइकोजन में ग्लाइकोजन में और यह ग्लाइकोजन कहां चली जाती है लीवर और मानस्पेसियों में इस्टोर हो जाती है मतलब सरकरा की मात्रा को क्या कर रहा है या कम कर रहा है बलड में से और जब आपके बलड में सरकरा की मात्रा कम होती है तो सरकरा की मात्रा को बढ़ाने के लिए यही ग्लाइकोजन क्या करेगा यही ग्लाइकोजन जो है यह इस्टोर जो क्या है सरी यह ग्लूकोगान जो है यह क्या काम करेगी यह जो ग्लाइकोजन है इसको पुना ग्लुकोज में कनवर्ट कर देगी किसमें पुना ग्लुकोज में कनवर्ट कर देगी और देखो अब ग्लुकोज का ग्लाइकोजन में कनवर्ट होना क्या कहलाता है ग्लाइकोजेनोसिस कहलाता है क्या ग्लाइकोजेनोसिस कहलाता है और Glucogon द्वारा Glucogen का Glucose में कनमर्ट होना क्या कहलाता है Glucolisis कहलाता है यह प्रक्रिया आप जरूर याद करना सुमेटोस्टोटीन क्या काम करता है तो सुमेटोस्टोटीन जो होता है यह आपके सरीर में मतलब यह Glucogon और Insulin की जो मात्रा होती है इनको बनाये रखने में इसके अलामा अगर हम बात करें कि और यह क्या काम करता है तो इसके अलामा जो उर्जा होती है तो उर्जा को बनाये रखना उर्जा का संड़क्षन में यह क्या करती है यह उप्योग की जाते है मतलब मेन इसका काम होता है इन दोनों हार्मोंसों का बैलेंस रखना चलो अगले question की बात करता है group A रक्त वाले व्यक्ति को किस group का रक्त दिया जा सकता है B group A तथा O group A B group B O group बताओ क्या होगा बताइए सभी लोग सूरिया वर्मा नाइस सर्जित थांक्यू जैयादो वेरी नाइस क्लास सर्थांक्यू अच्छलिए answer दीजिए पताइए क्या होगा अगले question की बात करते है question number 10 तो अगर हम बात करें इसमें तो question number 10 का ये होगा A और O group दोनों प्रकार के group हम क्या कर सकते हैं हम प्रदान कर सकते हैं याद रखिएगा blood group की खोच किस ने की थी टो आप क्या बताओगे किस ने किया था तो याद रखिएगा काल लेंड इस्टीनर ने किया था काल लेंड इस्टीनर ने ब्लड ग्रूब की खोच की थी इसके अलाबा अगर हम बात करें कि जो इसमें कि कौन सा ऐसा रक्त है जो सर्व ग्राही है सर्व ग्राही और इसके अलावा बात आता है सर्व दाता सर्व दाता सर्व ग्राही का मतलब होता है A, B और सर्व दाता का मतलब होता है O क्या O O को वैसे तो हम कहते हैं सुन ग्रूप समू लेकिन इसे मान लेना कि O इसलिए हम इसे पढ़ते हैं अब देखो इसमें अगर A B की मैं बात करूँ तो इसमें क्या नहीं होता इसमें जो है आपका O में O में क्या नहीं होता Antigen नहीं होता क्या? Antigen नहीं होता अब जब Antigen नहीं होता मतलब क्या नहीं होता कोई भी बाहरी पदार थाएगा कोई भी बाहरी सविष्टेंस आएगा तो वह क्या नहीं करेगा वह उसको पहचान ही नहीं पाएगा और जब पहचान नहीं पाएगा तो जायस सी बात है कि वह किसी के भी पास जा सकता है और कहीं भी जा सकता है उसके लिए कोई जो है कोई पहचानने वाला इसके पास तब को ही नहीं है तो यह किसी में भी जाके गुज जाएगा कोई नहीं पहचान पाएगा सब सोचेंगे मेरे घर का सदस्य है ठीक याद रखिएगा अगर A.B. की बात करें तो A.B. में क्या नहीं पाया जाता 198-1-2 यह नहीं होती जब टू-2 नहीं नहीं होगी तो इसके क्लास क्लॉट नहीं बनेगा आप लोगों की pin हो जाती है अभी comment में pin हो जाएगी ठीक है ना तो अभी pin करा दिया जाएगा और pin भी होती है तो आप लोग जो है वहाँ से जुड़ जाएगा ठीक चलिए Antision और Antibody को एक को प्रतिरच्छक बोलते हैं और एक को पता नहीं करते हैं क्योंकि देखिए क्या है कि Antision Hindi आप जो इनाटॉमी पढ़ते हो तो इनाटॉमी में हिंदी पढ़ना मलब सबसे बड़ा काम होता है तो थोड़ा बहुत तो आपको इस तरीके से ही मैनेज करना पड़ेगा कोशलेंद्र प्रतावर्मा पूछे तो आप क्या बताओगे कि HIV का फुल फार्म क्या होता है HIV का फुल फार्म होता है Human Acquired Immuno सरी Human Immuno Deficiency Virus ठीक क्या होता है Human क्या होता है याद रखना HIV का क्या होगा फुल फार्म तो क्या बताओगे Human Immuno Deficiency सेंड्रोम सरी वाइरस होता है और AIDS का acquired immunodeficiency syndrome होता है ठीक दोनों का आप क्या रख याद रखोगे दोनों का आप full form याद रखोगे अगर मैं बात करूँ AIDS के लिए जो test होता है वह कौन सा test होता है तो आप याद रखिएगा ELISA test होता है ELISA के अलावा अगर हम बात करें तो BESTON BLASHT होता है इसके अलावा अगर हम बात करें कि या जो AIDS है या HIV जो है या किस लिंफोसाइड को क्या होता है इसमें तो याद रखना रोग प्रतिरोधक शमता कम हो जाती है कम होती है या धीरे-धीरे धीरे-धीरे नश्ट हो जाती है तो याद रखिएगा और यह किस लिंफोसाइड को T lymphocyte को किस पर T lymphocyte को नश्ट कर देती है क्या कर देती है नश्ट कर देती है ठीक इसके अलावा बात करें कि 8 से दिवस कम मनाया जाता है तो 8 से दिवस जो है किस 1 दिसंबर को क्या 1 दिसंबर को क्या मनाया जाता है 8 से दिवस मनाया जाता है और इसका सिंबल कैसे होता है इस तरीके से एक रीबन होता है यही क्या होता है एट्स का पचान होता है एट्स जो है फैलता किस्से है अगर मैं फैलने की बात करूँ तो एट्स जो होता है संक्रमित व्यक्ति से रक्तभान करने से मतलब उसका रक्त लेने से संक्रमित व्यक्त के साथ या संक्रमित ब्यक्ति का जो क्या होता है जो इंजेक्शन लगता है जो सुईयां लगती है उसको संक्रमित क्या AIDS से ही होता है याद रखिएगा तो ये सारे क्या होते हैं इतने इसके AIDS के क्या होता है लच्छा मलब की कैसे फैलता है किसी भी ब्रक्ति से हाथ मिलाने में साथ में बैट के खाने से या अन किसी कारण बस AIDS नहीं होता है तो याद रखिएगा चलिए अगले question की बात करते ह है रबर सब्द कि स्खेल से संबंदित है ब्रिश से क्रिकेट से सत्रन से बैड मेंटन से बताए किस से संबंदित है बताओ यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी सेंड्रोम होता है भाई याद रखिएगा एड्स का मतलब हूमन इम्यूनो डिफिशियंसी क्या हां सेंड्रोम है चाईवी का भी फुल फार्म याद रखना और चाईवी का ही पूस्ता है या एड्स का नहीं पूस्ता है अब देखो अगर मैं बात करूँ आप लोगों से रबर की तो रबर जो होता है वह ब्रिज खेल से सम्मंदित होता है किस खेल से सम्मंदित होता है और यह ब्रिज जो है ब्रिज खेल कहां प्रारंब हुआ तो अगर इसकी मैं बात करूँ तो सर्विया में सीरिया में स्वारी कहां सीरिया में तो सीरिया में यह क्या हुआ प्रारंब हुआ था याद रखियेगा अगर ब् से संबंदित है ट्रिक ट्रिक ट्रम्प इसके अलामा अगर बात करो तो स्लैम यह जितने भी वर्ड है यह आपके ब्रिज से संबंदित हैं क्रिकेट की बात करें तो यह जो रबर वर्ड है ना तो वैसे तो रबर की हम बात करें तो कहीं कहीं दिखाता है कि रबर जो है क्रिक है तो आयोग ने ब्रीज को ही संबस्त है लेकिन कहिं कहिं हैं कुलदीप यादो को चाइना मैं तो चाइना मैं चाइना मैं की बाद में अगर अगर उसके अलावा बात करें तो क्या होता है पंपिंग क्रीज क्या पंपिंग क्रीज के बाद अगर मैं बात करूं तो और क्या होता है बीमर क्या होता है फ्री हिट या फ्री हिट तो कई सारे गेमों में होता है तो बीमर के अलावा अगर बात करें तो रबर जो यह सब्द दिया है अब सतरंज की बात कर लें कि सतरंज से सम्बंदित कौन कौन सा सब्द होता है तो एक होता है गैमबिट G-A-M-B-I-T गैमबिट गैमबिट के बाद अगर हम बात करें कि और क्या होता है रॉक, विसब क्या रॉक विसब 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 के बाद में चेक अइंड मेट चेक अइंड मेट ठीक तो चेक अइंड मेट इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस्टेल मेट Stillmate Stillmate के बाद अगर हम बात करूँ तो और क्या होगा? Night Night के बाद yellow क्या होगा? Yellow ये सब जितने वर्ड हैं ये आपके सतरन से सम्बंदित हैं Badminton की बात करें कि Badminton से सम्बंदित क्या है? तो Double Drop और इससे भी related जान लो ऐसे वर्डो से related question जरूर पूछता है Double Drop Dunk उसके बाद में अगर हम बात करें तो Fault Faint Flick Flick पूछता है Flick अब इनका मतलब भी जानना हो तो आप class देखेंगे तब आपको पता चलेगा क्यूंकि इतने छोटे में अभी इसके विषय में भी बताने लगेंगे तो आप एक ही चीज कहोगे सर जल्दी करो इसलिए इसके विषय में भी अगर इन सब के विषय में कि ये क्या होते हैं कैसे होते हैं तो आप जो है इसकी वीडियो देख सकते हैं इस class से जुड़ सकते हैं 23 एक्यू पंचर क्या है? एक्यू पंचर क्या का रहा है? टूब के पंचर की मरम्मद विधी, सिचाई की विधी प्रागयति, हासिक पसू विधी, चीन की किस्ता विधी बताओ क्या होगा? मैंने बताया तो भाई कि क्रिकेट में भी तो यूज होता है लेकिन उस सालायोग ने क्या माना था केवल ब्रिज माना था लेकिन एक्चुली में देखा जाये तो यह दोनों से संबंदी थे क्रिकेट से भी संबंदी थे उस से भी संबंदी थे मैंने आपको बताया था, ठीक, चलिए, एक्यूपंचर, एक्यूपंचर क्या होता है, एक्यूपंचर आप देखेंगे तो सुईयों के माध्यम से, सुईयों के माध्यम से आपकी चिकिस्सा की जाती है, मतलब इलाज किया जाता है, रोगों का निदान किया जाता है, तो गाते हैं और एक्यूपंचर कहां की है चीन की चिकिशा बिधी है क्या है चीन की चिकिशा बिधी होती है ठीक है ना तो याद रखिये गाष चलें अगले anytime पर यह क्या प्राचीन चिकिसा बिधी है पुडबाल खेल में मैडान की लंवाई कितनी होती है फुटबाल खेल के विसाय में मैंने बहूत सारी चीजे बताई है तो बताओ फुटबाल खेल के अगर आपने देखा होगा तीन चार पांच पेपर हो गए तो आपने एक चीद ध्यान दिया होगा कि आपका जो कुछ गेम ऐसे हैं जो कि हर बार पूछे गए हैं हर बार पूछे गए हैं तो इन गेमों को आपको याद करके रखना पड़ेगा ठीक है ना तो याद रखिएगा ठीक तो ऐसे गेम जैसे फुटबाल हुआ बाली बाल हुआ अहां की हुआ इन सब से देखेंगे कि तो आप तो हर जितनी बार आप लोगों ने पेपर किया उन्हें हर ज्यामों में भर भर के क्योस्चन पूछा गया है ठीक हैना और फुटबाल को तो मैंने आपको बताया भी है आपको यूटूप पे मने खुलाज भी पढ़ाया और अच्छे से हर एक नियम को बताया है ठीक है न通 फुटवाल खेल में मैदान की जो लंबाई होती है वह कितनी होती है 90 से 120 होती है तो यहाँ 90 है तो जायस सी बात है यही answer हो जाएगा 90 से क्या 90 से 120 जो होगी यही इसका क्या हो जाएगा इसकी जो है लंबाई होगी चौडाई की अगर हम बात करूँ कि इसकी मुड़ाई होती है इसके अलावा अगर हम बात करें जो सबसे ज़्यादा पूछता है लाइन की मुटाई लाइन की मुटाई तो सब में आप सुने होंगे कि कितने होता है साड़े स्वारी आपने सुना होगा कि 5 cm होता है कितना होता है सारे जितने भी गेम होते है ज्यादा तर में कितना होता है 5 cm होता है लेकिन अगर इसकी मैं बात करूँ तिसमें कितना होता है साड़े 12 cm होता है साड़े 12 cm मतलब 5 inch होता है क्या होता है पांच इंच मोटा क्या होता है लाइन की जो होती है वह चोडाई होती है अगर आपसे यह पूछ ले कि सेंटर में जो रेडियस होता है या जो आपका क्या होता है जो आपका अर्धवरित एक होता है मतलब गोल आपका जो छेतर होता है उस पे या पिनाल्टी चेतर पे तो याद रखिएगा उन दोनों का रेडियस जो होता है ना समान होता है कितना 10 याड का होता है गोल चेतर की अगर हम बात करें कि इसमें गोल चेतर कितना होता है तो गोल चेतर की जब भी आप बात करोगे तो गोल छेतर कितना होगा तो आप क्या बता होगे 20 into 6 क्या 20 into 6 और यार्ड और मैंने इसको आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाया था आपको रटने की जरूरत नहीं है कोई भी गेम पढ़ना है तो गेम को समझेंगे, रूल को समझेंगे, regulation को समझेंगे, चीजों को समझ लेंगे, तो रटना पर नहीं पढ़ेगा जो आप measurement रटते हो अगर ground की marking 6 जाओगे तो आपको रटना नहीं पढ़ेगा अगर इसकी मैं बात करूँ गोल छेतर की तो मैंने बताया था सबसे पहले आपको क्या बनाना है, गोल पोश्ट बनाना है और गोल पोश्ट से 6 मीटर इधर और 6 मीटर आपको इधर आना है और 6 मीटर अंदर की, स्वरी 6 याड अंदर की ओर जाना है तो 6 और 6 ये हो जाएगा 12 हो जाता है और 8 याड जो होता है यहां से लेके यहां तक मतलब 24 फिट और 8 याड क्या होता है जो पोल की चौणाई होती है वह होती है क्या पोल की चौणाई होती है वह होती है तो 6-6-12-8-20 होता है और 6 फिट क्या होता है 6 याड चौणा होता है तो यही होता है 20 into 6 याड होता है गोल एरिया गोल एरिया के अब हम बात करें पेनाल्टी छेत्र की कि पेनाल्टी छेत्र कितना होता है स्वारी पेनाल्टी छेत्र कितना होता है तो पेनाल्टी छेत्र आप क्या बताओगे 44 into 18 होता है क्या होता 44 into 18 होता है तो अब इसको कैसे करोगे 44 into 18 यहीं पे पोल के इस साइड से 18 याड इधर ले जाओगे पोल के यहीं से 18 याड यहां ले जाओगे और 18 याड अंदर की ओर ले जाओगे और इसे मिला दोगे तो जब 18 इधर 18 इधर 18 18 कितना हो गया तो आप क्या करोगे 36 हो गया और 36 और 8 6 14 मतलब 44 तो कितना हो गया 44 इंटू 18 क्या हो गया आपका penalty area हो गया ठीक अगर मैं बात करूँ कि penalty spot कितनी दूरी पर होता है तो penalty spot कितनी दूरी पर होगा तो penalty spot होता है आपकी 12 यार्ड पर या 11 मेटर पर तो 12 यार्ड पर क्या होता है आपका penalty होता है penalty arc spot का radius कितना होता है यह जो penalty arc इस पे होता है वही 10 yard होगा याद रखिएगा ठीक है ना इसके अलामा अगर हम बात करें इसमें कि आपका जो corner होता है कितना होता है तो 0.914 होता है अब corner क्या होता है यह जो इस corner पे इस तरीके से चारों तरब बना होता है इसके radius की बात करेंगे तो 0.914 क्या होता है आपका meter होता है या एक yard होता है याद रखिएगा अगल goal post की बात करें तो goal post की उचाई कितनी होगी उचाई की अगर हम बात करें तो उचाई कितना होता है 8 feet होती है और चोड़ाई की बात करें तो कितना होता है 8 yard होता है और 8 yard मतलब 1 yard मतलब 3 feet तो 8-3 बराबर 24 feet होता है याद रखिएगा यह सारे measurement मैंने आपको बताया है और अब भी बता दिया पुरी class मैंने इसकी पढ़ाई है और YouTube पे पढ़ी हुई आप वहाँ भी देख सकते हो और पढ़ने के लिए आप क्या कर सकते हो हमसे ज्वाइन भी हो सकते हो ठीक है ना तो याद रखिएगा वाटर पोलो खेल के छेतर की लंबाई चोड़ाई कितनी होती है 40 x 30, 30 x 20, 20 x 30, 50 x 30 मता यह क्या होगा वाटर पोलो की बात कर रहा है बताईए वाटर पोलो की बात कर रहा है बताईए अजय सिंग जी बैच विया स्टार्ट है अगर आप लोग कहेंगे अगर ऐसी बात है बैच क्या है कि स्टार्ट कर दिया गया है आप उससे जुड़ सकते हैं उसमें आपको सारी जो भी क्लासेज होंगे वह भी मिलेगी लाइब क्लासेज मिलेगी आपको पीडियम मिलेगा आपको हैंड रिटेन नोट्स मिलेगी आपको handwritten notes के साथ साथ जो class में पढ़ाया जाता है वो board matter भी आपको हुबहु ऐसे ही मिलेगा इसके अलामा बात करें तो आपको जैसे exam से पहले dust test मिलेंगे इसके अलामा आपको जो भी chapter complete होगा उससे related जो भी question होते हैं topic wise practice भी करा दी जाती है ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर provide होंगी और जितनी भी चीज़ें हैं और बाकी जैदा जानकारी के लिए अब 9628959237 पर आप क्या कर सकते हो संपर कर सकते हैं चलिए तो अगर मैं बात करूं कि water polo जो है water polo खेल के मैदान की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है 30 into 20 गज होती है ठीक है न और इसमें पानी की गहराई कितनी होती है पानी की गहराई कितनी होती है तो पानी की गहराई की अगर हम बात करेंगे तो 1.80 meter क्या होती है पानी की गहराई होती है पानी का तापमान कितना होता है तापमान तो तापमान जो है उतने होगा जितना आपके swimming pool का होता है कहने का मतलब 25 से लेके 26 degree centigrade होता है इसके अलामा अगर मैं बात करूँ आपसे कि जो गोल होता है गोल की चौड़ाई आपसे इसमें बहुत पूछता है इसमें गोल की चौड़ाई इतनी बार पूछा गया है तो इसे आप याद रखना कितना होता है? 3 meter होता है क्या होता है? 3 meter होता है इसके अलामा एक चीज़ और पूछता है गोल जो है पानी से कितना उपर रहता है तो पानी से उपर जो गोल होता है वह 90 cm होता है पानी से उपर यह भी के ओशन कई बार पूँछा गया है तो याद रखिएगा 90 cm मीटर क्या होता है पानी से उपर होता है इसमें खिलाडी कितने होते हैं तो आप क्या बताओगे, इसमें कितने खिलाडी होते हैं, इसमें 7 खिलाडी होते हैं, इसके अलावा बात करें, अगर इसका बाल का वजन कितना होता है, बाल का वजन, तो बाल का वजन कितना बताओगे, 400 से लेके 450 ग्राम तक होता है, कितना होता है, 400 से लेके 450 ग्राम तक का होता है मैच की यहोधी अगर आपसे पूछ ले कि मैच का समय कितना होता है मैच का समय कितना होता है तो आप क्या बताओगे पांच-पांच मिनट के कितने पांच-पांच मिनट के आपके कितने क्वाटर होते हैं चार क्वाटर होते हैं कितने चार ओलम्पिक में पुरसो को 1900 में सामिल किया गया तथा महिलाओं की बात आएगी तो 2000 में महिलाओं को सामिल किया गया किस सन में सामिल किया गया 2000 में महिलाओं को सामिल किया गया 1900 में किसको सामिल किया गया पुरसो को सामिल किया गया चलो अगले क्योशन की बात करते हैं एंजाई में माइलेज कारे करता है प्रोटीन पर लिपिड्स पर नुकली कमलो पर कार्वोहाइड्रेट्स पर बताईए क्या होगा सभी लोग बताईए बताईए क्या होगा अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो आप क्या कर सकते हैं क्लास को सेर कर सकते हैं इससे भी अच्छी तरीके से पढ़ने के लिए एकडम कॉंसेट क्लियर करने के लिए आप क्या कर सकते हो आप बहश को जॉइन कर सकते हो इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि आप अगर ये चाहते हो कि मैं तैयारी मेरी पूरी हो गई है मुझे क्या करना है मुझे केवल प्रैक्टिस करना है इसी तरीके से तो डेली प्रैक्टिस करने के लिए भी आप ब्रह्मास्त बैश को जोईन कर सकते हो जहां पे आपको क्या कर जाता है topic wise पूरा एकदम बिस्तित तरीके से बिस्तित रूप से वहाँ पे जो भी आये हुए question है उनको जो आने की संभावना है उनको तद जो आ चुके है उनको कराया जाता है ठीक है ना तो बताइए क्या होगा सब्सक्राइए क्या होगा question का एंसर मताइए enzyme emylase तो enzime की बात करेंगे हम यहाद रखिए यह थोड़ी देर पहले बता है bluetooth की बात करेंगे तो तो अगर दूद में उपस्थित कैसीन नामक प्रोटीन के पाचन की बात आगी तो वहाँ परेनिन काम करता है, इसके अलावा अगर हम बात करें, तो तेपसीन भी क्या करता है, प्रोटीन का पाचन करता है। लिपीड की बात करें तो लिपीड जो होता है वह लिपीड का पाचन कौन करता है तो लिपीड का पाचन की अगर मैं बात करूं तो लाइपेद जो होता है लाइपेद जो होता है वह लिपीड का पाचन करता है लिपीड का मतलब यह होता है वसा का पाचन क्या वसा का पाचन अगर प्रोटीन का पाचन की बात आ जाएगी तो प्रोटीन कहां पस्ता है तो प्रोटीन आपके आमासे में पढ़ता है कार्वो हाइडरेट मुख में इसका आधा से जादा पाचन हो जाता है उसके बाद में लिपिट की बात आ है तो लिपिट कहां पस्ती है लिपिट जो ह आपके छोटी आप में पच्छती है वहाँ पे इसका पाचन होता है इसके अलावा बात करें कि यह जो आपके बड़ी-बड़ी वसा की बूंदे होती है जिसका पाइसी करन होता है वह कौन करता है तो जो आपको मैंने अभी पढ़ाया था थोड़ी देट पहले पित्तरस वह क्या काम करता है वही आपका जो बीली-डूबीन वह यही काम करता है आपके ठीक है ना याद रखिएगा चलो अगले क्योशन की हम बात करते हैं अगला क्योशन हमारा क्या करता है रेमन मैक्सेस पूरसकार कि इस देश द्वारा जीया जाता है प्राजियल एमेरिका रेमन मैक्सेस पुरसकार अगर मैं बात करू रेमन मैक्सेस पुरसकार तो A.C.A. का सबसे बड़ा पुरसकार है क्या A.C.A. का सबसे बड़ा पुरसकार होता है तो A.C.A. का सबसे बड़ा पुरसकार जो होता है वो यही होता है रमन मैक्सेस पुरसकार ही होता है या कहां फिलिपीन्स देश में प्रदान मिलता है कहां पे फिलिपीन्स देश द्वारा प्रदान किया जाता है इस पुरसकार का नाम जो होता है फिलिपीन्स के राश्पती थे रमन मैक्सेस उनकी क्या फिलिपीन्स के क्या थे राष्ट पती राष्ट पती थे उन्हीं के नाम पर क्या दिया जाता है यह रमन मैक्सेस अवार्ड दिया जाता है याद रखियेगा ठीक है ना यह जो है रमन मैक्सेस जो होता है रमन मैक्सेस फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है यह प उनिस पच्चता से पत्रकारिता करने के भी छेत्र में दिया जाता है अठारा नंबर क्या कहता है भारत ने उलम्पिक खेलों की सक्तिगत असपरदाओं में पहली बार पदक कब जीता था लंदन उलम्पिक उनिस नौड़ालिस ओलेंसिक उलम्पिक उनिस सो बावन अमेरिका उलम्पिक उनिस सो बासड मेलबर्न उलम्पिक उनिस सो चप्पन बताओं क्या होगा आप जो है टेलिग्राम चैनल जिन लोगों को टेलिग्राम चैनल जॉइन करना है वो लिंक जो है पिन है आप उस चैनल को जॉइन कर सकते हैं जी लोग जो लोग अभी पूछ रहे थे टेलिग्राम चैनल के लिए तो वो लोग क्या है अभी पिन हुआ है आप उसको जॉइ की हम बात कर लेते हैं भारत के ओलंपिक खेलों में सक्तियत पर्धा करने का मुला कराटा जूडो इन सब में इसकी बात कर रहा है तो सक्तियत पर्धा में कुस्ती में किसमें कुस्ती के छेत्र में 1952 होलंशिको ओलंपिक में कौन केड़ी जाधव केड़ी जाधव को क्या मिला था कांस पदक कांस पदक फ्री इस्टाइल कुस्ती में फ्री इस्टाइल कुस्ती में कुस्ती में 52 किलो ग्राम में किसमें 52 किलो ग्राम लाइट वेट या हम यह कर सकते हैं 52 किलो ग्राम फ्लाइवेट में मिला था केड़ी जाधव का पूरा नाम अगर पूछा जाए तो क्या वगता होगे केशवा दादा साहब जाधो क्या केशवा केशवा दादा साहब जाधो ठिक तो केशवा दादा साहब जाधो इनको कहा जाता है अगर मैं बात करूँ कि इनको और इनका उपनाम क्या है तो पाकेट डाइनमो क्या कहा जाता है केडी जाधो को क्या कहा जाता है Pocket Dainamo Pocket Dainamo Dainamo के नाम से इनी शे को जाना जाता है इनका जन्म कहा हुआ था तो याद रखिएगा महाराश्ट में कहां से संभन्द रखते थे महाराश्ट से या संभनद रखते थे इनको अरजुन पुरस्कार मरडोपरांत मिला था याद रखिएगा ठिका जो मृत्तव था एक्सीडेंट हुआ था ticket जी को देखिया घ्रेbok Live धि दूर्धसा खिलाडीओं की दूर्धसा वालन्की वाया कुम मात्र 25 4 रूप चन्तोना रूप में मिला था कहां से लोग खिलाडी बनेगे कहां से लोग खिलाडी खेल की और बढ़ें इनकी पत्नी जी को देखिये हमारे देश की दूरदसा खिलाडियों की दूरदसा बचाय इनकी पत्नी को इनकी वाइव को मात्रो मात्र 25 जार रूपए सांतोना के रूप में मिला था कहां से लोग खिलाडी बनेगे ठीक है ना तो ये सब इनके विशाय में था चलो सहयुक्त राश्ट संग का प्रतम अधिवेशन कब हुआ 24 सक्टूबर 1945 10 जनवरी 1946 25 सक्टूबर 1925 उप्रोक्त में से कोई नहीं बताईए रवी जय जय प्रकास मुकेश कार्तिक माया विने पूजा विने चरिए सभी लोग बताईए क्या होगा संयुक्त राश्ट संग योगिंदर बताई यह क्या होगा सीमा चलिए मधुजी भरत सिंग नेहा सोरिया हितेंद्र कुमार नीता यादवबाय रितु विनीत कुमार ममता वर्मा सालिनी ब्रजेश चौधरी चलिए सभी लोगों को बहुत बहुत तहे दिल से देस्पती राज सालिनी आप सभी का तहे दिल से सुक्रिया कि आप लोग हर संडे अपना अमुल्य समय देते हैं इसके लिए और आप जो है निरंतर इस पर ततपर हैं तो आगर सफलता एक दिन में नहीं मिलती लेकिन एक दिन जरूर मिलती है अगर आपको किसी दिवाल पे छेंड करना है तो आप 10 हंताओडी 10 जगह मारोगे तो वहां छेंड नहीं होगा लेकिन अगर एक ही जगह पे 10 हंताओडी मारोगे तो वह छेंड जरूर हो जाएगा तो वही का आपको करना है ठीक है ना तो एक कहा था उड़ी लो और एक ही जगह पे बराबर प्रहार करते रहो याद रखिये ठीक है ना चलो तो सहयुक्तराष्ट संग का जो अर्वेशन हुआ था वो दस जनवरी 1904 में हुआ था किस सन्में हुआ था दस जनवरी 1946 में कहा हुआ था London के Westminster भवन में हुआ था ये खैर आप से पूछेगा नहीं लेकिन उस समय ठीक उस समय आया था इसलिए इस वज़ा से इसमें जादा हम नहीं चर्चा करेंगे चलो चेचक के टीके की कोज किसके द्वारा की थी जाउन साल्क द्वारा एड़ورड जेनर ने रावर्ड इसपीज ने जार मौरसल ने ये क्योशन इंपॉर्टेंट है और आप इस क्योशन को करिए बगो चेचक को और हम क्या कहते हैं तो चेचक को हम कहते हैं बैरी ओला क्या कहते हैं बैरी तो याद रखिएगा जो चीचक है बताइए लोग खाना बना रहे हैं फिर भी पढ़ रहे हैं यही जुनून यही चज़बा चाहिए यही जुनून और इसी लगन और मेहनत के साथ अगर आप पढ़ते रहेंगे तो आपको सफलता निश्चित है उपर वाला भी देखता है कि कौन महनत कर रहा है कौन नहीं महनत कर रहा है अगर आप महनत कर रहे हो तो होगा जरूर याद रखिएगा ये आप सब ठीक है ना तो अगर मैं बात करूँ चेचक चेचक की टीके की तो चेचक का जो टीका था Edward Jenner ने क्या किया था Edward Jenner ने 1974 में किस सर में 1974 इस वी में क्या किया था इस TK का निर्मार किया था या अविस्कार किया था याद रखियेगा ठिक अब देखो अगर आपसे यह पूछ ले कि इसके चेचक के उन्नमूलन की घोसडा कब की गई मतलब चेचक पूरी तरीके से समाप्त डबलूई अचो के द्वारा कब किया गया तो याद रखिएगा 1980 में किस सन में 1980 में क्या हुआ था आपका उन्नमूलन की घोसडा की गई मतलब चेचक से पूर रूपेण हम यह कहा गया कि आप क्या हो गया आजाद हो गया दे ठिक तो याद रखिए अगले क्योशन की बात करते हैं भारत में पाला अंतराश्टी फिल महसब का वावजूद किया गया वर्स 1961, 1952, 1954, 1962 जो यल्टी का आपका पेपर है विनयादो जी उपर वाले देखते हैं या नहीं देखते हैं अगर आप अपने कर्म करोगे कर्म में अगर सच्चाई है तो आप निस्फल नहीं होगे ये हमेशा याद रखो कर्म आपका सच्चा होना चाहिए आदमी कहता है न कर्मडे वाधिकारस्ते मा फलेस कदाचन गीता के ये इसलोख है और इसका मतलब भगवान कृष्ण ने ये नहीं कहा है कि कर्मडे वाधिकारस्ते मा फलेस कदाचन कि कर्म करो फल की चिंता ना करो उन्हों ने ये कहा कि अगर आप इमानदारी के साथ महनत के साथ लगन के साथ अगर अपने कर्म करोगे अपने कर्मों में अगर आपके सच्चाई होगी तो सफलता एक ने एक दिन चरूर मिलेगी और आपको सोचने की जरूरत है ही नहीं अगर आपकी पूरी अच्छी तरीके से तैयारी होगी तो आपको खुदी नई टेंसन होगा कि क्या हो जाएगा अपकी बार अंदर से खुदी एक आवाज निकल के आने लगेगी आप लोगों की ठीक है ना तो याद रखिएगा चलो तो भारती फिल्म की बात करेंगे तो 1952 में कि सन में 1952 में इसके विसे में ज्यादा चर्चा नहीं करें क्योंकि अब ऐसे क्योशन नहीं आगे कि राष्टमंडल खेल जो है जिसे कामन विल्थ गेम कहा जाता है वह किस सन में सुरू हुआ इसकी बात कर रहा है तो चलिए एक बार इसके विसे में भी हम चर्चा करेंगे राष्टमंडल खेल की बात कर रहा है 1934, 1938, 1940 बताओ क्या होगा 22 का बहुत बढ़िया वर्च 1930 में क्या हुआ राष्टमंडली खेलों का आयोजन हुआ पहले राष्टमंडल खेलों में कितने देशों ने भाग लिया था पहले राष्टमंडल खेल में 11 देश ने भाग लिया था और 69 असपरधाएं थी क्या थी असपर्धा कितनी थी 69 असपर्धा थी इसके अलावा अगर बात करें तो राष्ट मंडल खेल को और किस नामों से जादना जाता है तो राष्ट मंडल खेल को हम क्या कहते हैं ब्रिटिस अंपायर गेम कहते हैं क्या फ्रेंडली गेम भी कहा जाता है याद रखिएगा अगर मैं इसकी बात करूँ कि इसमें भारत ने कब भाग लिया 1934 में क्या किया भारत ने पहली बार भाग लिया भारत ने पहली बार भाग लिया ठीक क्या किया भारत ने पहली बार इसमें क्या किया था भाग लिया था कहोता है इसमें क्यूंस बेटन रिले की अगर हम बात करें तो क्यूंस बेटन रिले का आयोजन जो है राष्ट खेल मंडल में राष्ट मंडल के प्रारंब होने से पहले पहले वहां का साहता है वहां का filming पहलस केसा जो यहां Bab institutions में इसका आयोजन किया जाता है किया बकिंगं घम पैलेस पैलेस में क्या होता है इसका आयोजन किया जाता है किसका क्विंक्स बिटेन रिले का ठीक है न याद रखिएगा ठीक चलो अब बात करें अगर हम कि अगर आपका कि प्रतम जो कामन वेल्थ गेम में गोल्ड जीतने वाली प्र गेम में गोल्ड जीतने वाली पहली महिला कृपिया करके कमेंट करके बता दें कमेंट करके बताएं कि क्या टेलीग्राम चैनल जिन लोगों को जॉइन करना है वह अभी पिन हुआ है आप इस से जाके चैनल को जॉइन कर सकते हैं आपको वहाँ पे इसकी पूरी PDF मिल जाएगी सारी चीज़ें वहाँ पे बहुत सारी PDF पढ़ी हैं आपको सब मिल जाएगा ठीक बताओ तो क्या होगा कौन है बताए कौन है तो क्या बताओगे क्रिश्णा पुनिया कौन क्रिश्णा पुनिया डिसकस्त्रो क्रिश्णा पुनिया डिस्कस ठोसे याद रखिएगा चलो अगले क्योशन की बात करते हैं boxing में एक round की अवधी कितनी होती है एक minute, दो minute, तीन minute, चार minute बताओ boxing की बात कर रहा है boxing में एक minute की अवधी क्या हो boxing में जो आपका round होता है वह कितने मिनट का होता है एक राउंड कितने मिनट का होता है बताईए आप सब तब तक हम क्या कर लेते हैं पानी पी लेते हैं गला मेरा सुख गया है आप लोग भी पानी पी लें टेलिग्राम चैनल को आप सब जॉइन कर सकते हैं लिंक आ रही है आप सब वहाँ से जाके टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर लें चलिए अगर मुक्यबाजी की मैं बात करूँ तो यह जो बॉक्सिंग होता है यह बॉक्सिंग जो है तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं क्या तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं पुरुसों के लिए महिलाओं की अगर मैं बात करूँ तो दो मिनट के चार राउंड होते हैं क्या महिला दो मिनट के चार राउंड ठिक पुरुस तीन मिनट के तीन राउंड ठिक याद रखिएगा अबर बात करें किसमें जो है बिस्राम कितने मिनट का मिलता है तो एक मिनट का बिस्राम एक मिनट का क्या मिलता है बिस्राम मिलता है याद रखिएगा अब अगर बाक्सिंग के भी सेमें और बाते करें तो बाक्सिंग जो होती है बॉक्सर को क्या कहते है बॉक्सिंग के खिलाडी को बॉक्सिंग के खिलाडी को क्या कहते है तो बॉक्सिंग के खिलाडी को हम क्या कहते है तो याद रखिये या क्योश्यम पूस्ता है पुगलिष्ट पोगलिष्ट कहा जाता है याद रखियेगा ठीक है ना इसके अलावा अगर हम बात करें कि यह जो आपका बॉक्सिंग है यह बॉक्सिंग में इसे ओलंपिक में कब सामिल किया गया तो ओलंपिक की बात अक्सर पूछ लेता है बॉक्सिंग में तो 1904 में पुरुसों को सामिल किया गया और 2012 में महिलाओं को सामिल किया गया किसमें ओलंपिक के अंदर इसमें अगर पूछ ले आप से कि प्रथम अरजुन पुरसकार विजेता बॉक्सिंग के छेतर में कौन है प्रथम अरजुन पुरसकार विजेता बॉक्सिंग के छेतर में यहां आगे याद रखना क्या लिखा जाएगा बॉक्सिंग के छेद में एल बड़ी डिसूजा एल बड़ी डिसूजा ठीक तो एल बड़ी डिसूजा को क्या मिला प्रतम अर्जुन पुरसकार मिला प्रतम द्रोणा चार पुरसकार किसे मिला थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था पीछे जाके देखिये कि प्रथम द्रोडा चार्य पुरसकार अब कमेंट करके आप बता दो हम आपका कमेंट देख रहे हैं ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था भालचन भासकर ठीक है ना थोड़ी देर पहले बताया था ना देखो मैंने एंसर ही मेरे मुझे निकल गया कि कौन है बाल जंधासकर नहीं या ओ एम नम्दियार और इसके साथ एक नाम और बताया था बरद्वाज साहब कौन बरद्वाज साहब जिसनका नाम क्या था ओम प्रकास बरद्वाज तो बताये क्या होगा किसी ने एंसर दिया किसी ने भी नहीं दूए तो याद रखिएगा ओम प्रकास भरद्वाज तो ओम प्रकास भरद्वाज को दिया गया है चली तो इसका एंस अगर मैं बात कर रहा है तो जायस सी बात है अब 2002 की बात कर रहा है तो 2002 का यह पेपर है तो 2001 का पेपर है तो 2001 का पेपर है तो महिलाओं को तो 2012 में सामिल किया गया है तो जायस सी बात है उस समय का एंसर क्या रहा होगा तीन मिनिट रहा होगा तो उस समय के एंसर के हिसाब से क क्या रहा होगा इसका answer तीन मिनेट रहा होगा लेकिन अब प्रजेंट में आएगा तो हम दो मिनेट और तीन मिनेट दोनों करेंगे लेकिन याद रखना जब पूरुस और महिला दोनों का time दिया होता है तो हम पूरुसों का time note करते हैं या किसी क्योंशन की बात करते हैं एक स्वस्त व्यक्ति का सामान रक्तदाब होता है 80 से 60 एमम 100 से 140 एमम 120 से 80 एमम 100 से 50 एमम बताइए बताइए क्या होगा भाई कुछ आएंगे चले जाएंगे उनको नहीं देखना है आप लगातार जुड़े रहें इस क्लास को आपको benefit कम मिलेगा जब आप इजाम में बैठोगे तब इतने क्योश्यन में करा दिया हूँ और इतना क्योश्यन एक दम explain करा के किया करा दिया हूँ कि अगर आप daily के class में मेरे जुड़ते होंगे daily class लेते होंगे तो अगर आप अपने आपको देखेंगे तो खुरी आपके अंदर improvement समझ में आएगा इसलिए अपने आपको improvement करना है अपने आपको आगे बढ़ाना है तो आपको class से जोड़ना पड़ेगा और class छोड़ के जाना नहीं है class आपको daily जब भी class चलती है शुरू से last तक देखिए वो चाहिए एक गंटे की हो दो गंटे की हो तीन गंटे की हो चार गंटे की लेकिन आप लोगों को मज़ा नहीं आया मैं नाज थोड़ी ने रहा हूं 120 answer number C क्या होता है 120 से 80 अब इसलिए आपके दो चीजे होती है एक होता है सिस्टोलिक सिस्टोलिक और दूसरा क्या होता है डास्टोलिक अगर मैं सिस्टोलिक की बात करूं तो सिस्टोलिक दबाओ क्या होता है दबाओ तो सिस्टोलिक दबाओ याद रखिएगा धमनियों पर पढ़ने वाला मतलब यह मालो कि जब बाए आलिंद से किसे बाए आलिंद के बाद जब ब्लड कहा जाता है बाए निले में और बाए निले के बाद ब्लड कहा फ्लो होता है एरोटा में तो बाए निले के द्वारा ब्लड जब पंप किया जाता है तो उस ब्लड के पंप होने पर जो दबाओ धमनियों पर लगता है उसे हम क्या कहते हैं क्या सिस्टोलिक प्रेसर मतलब हम यह कह सकते हैं कि जो आपका निले है निले के संकुचित होने पर जो दबाओ धमनियों पर लगता है उसे हम सिस्टोलिक प्रेसर कहते हैं डाइस्टोलिक की बात करें तो हिर्दय के क्या होने पर प्रकुंचित होने पर फैलने पर अपनी पूर्व वस्ता में आने पर जो दबाव आपके ध्मनियों पर लगता है वह क्या होगा वह होगा डाइस्टोलिक प्रेसर क्या होता है डाइस्टोलिक प्रेसर होता है तो जायस सी बात है अब देखो एक गुबारा लो गुबारें पानी भरो तो जब पानी भरने के बाद जब तुम दबाओगे तो जायस सी बात है प्रेसर कब जादा होगा जब उसमें तुम दबाओगे तब क्यों? क्योंको उसका आयतन कम होगा और आयतन कम होगा तो प्रेसर क्या होगा? जादा होगा और जैसे ही तुम छोड़ोगे वह बाहर की और अपनी पूर वस्ता में आएगा आयतन बढ़ेगा दाब क्या होगा? कम होगा तो याद रखिए अहिं खिरेगा दाब ज्यादा कXT होंकिश्टोलिक प्रेसर में क्या होगा दाब क्या होगा मतलब हम यह कह सकते हैं इसमें से 120 जो है वह क्या है सस्टोलिक प्रेसर है डास्टोलिक प्रेसर क्या है 80 है इसके अलाओ जिनको नहीं याद होता concept नहीं clear है एक चीज याद रखना इसको कहते हैं क्या S कहते हैं इसको क्या कहेंगे D कहेंगे अगर alphabet देखोगे तो alphabet का अगर number लिखोगे तो S का number जादा आएगा D का कम आएगा तो जिसका number जादा आएगा उसका यहाँ पे भी number जादा होगा जिसका नंबर यहां कम आएगा यहां पे भी क्या होगा कम होगा कभी दिमाग जादाल मत लगाओ जितना है उतना ही खर्च करते रहो ठीक है ना चलो अगले के ओश्चन पे चलते हैं चलिए फिश्कल एज़केशन को आपने एक नई दिशा दी है बहुत बहुत थैंक्स थैंक्यू विनयादो जी चलिए अच्छा अच्छा अजयतिवारी थैंक्यू धन्यवाद आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों को ये लगता है मेरी महनत आपको समझ में आती है बस आप लोगों का बस हो जाए जल्दी से आप लोग क्या गर यह मिठाई लेके जल्दी से आईए मेरे साथ यहाँ मुझे मिठाई खिलाई यह बस और किसी चीज का इंतिजार नहीं रहता है ठीक है ना चलिए कार्तिक KP nice class thank you जी सांती देवी nice class thank you सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं उन सभी का हिदे की गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग अपना important समय निकाल के daily आप हमको 3-4 इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जो महतोपूर चीज़ होती है और अगर आप अपने जिन्दगी के कुछलम है जो 4-5 गंटे मुझे दे रहे हैं वो मैं बहुत ही सोभाग के साली हूँ कि आप मुझे अपना time दे रहे हैं नहीं तो इस दुनिया में पैसा मिल जाता इंसान को सब कुछ मिल जाता लेकिन समय नहीं होता समय आज के समय बहुत महत पूर है ठिक तो याद रखिएगा तो इसलिए आप सभी का क्या है हिदय की गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद नेहा परमार जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सीमा सिंग जी नाइस क्लास आपको भी बहुत धन्यवाद चलिए प्रकास पादुकोर किस खेल से सम्मंदित है प्रकास पादुकोर की बात आ रही है किस केल से सम्मंदित है हांकी, टेनिस, पुर्बाल, बैडमिंटन देखो मैं प्रकास पादुकोंड को आपको मैं दिखाता हूँ प्रकास पादुकोंड जी कौन है ये देखिए ये आपके कौन है ये प्रकास पादुकोंड है और प्रकास पादुकोंड की बेटी का नाम क्या है दीपका पादुकोंड कौन है दीपका पादुकोंड है तो य आपको जो फोटो दिख रही है ना इसमें ये है प्रकास पादुकोर जी और ये कौन है ये उनकी बेटी है दीपका पादुकोर तो दीपका पादुकोर के जो पिता जी है वही है प्रकास पादुकोर जी जो है या किसके बहुत बढ़ियां प्लेयर थे तो ये जो है बैडमि बैडमिंटन में इनके पास बहुत सारी उपाधियां हैं बैडमिंटन में अगर हम बात करें तो आल इंग्लेंड चैंपियंसिप जीतने वाले जीतने वाले पहले भारती है पहले भारती हैं इसके अलावा अगर हम बात करें इन्होंने 1980 में बिश्वकप में बैडमिंटन के बिश्वकप में क्या जीता था गोल्ड जीता था क्या जीता था गोल्ड जीता था इसके अलावा अगर बात करें कि ने अरजुन पुरस्कार किस सन में दिया गया तो 1972 में 1972 इस्वी में इनको क्या मिला अरजुन पुरसकार या किस राज जिके हैं तो याद रखना करनाटक राज जिके हैं कहां के हैं या तो यह अगर मैं बात करूँ आपसे तो करनाटक राज जिके हैं ठीक है ना तो याद रखिएगा और इसके साथ ही साथ बात करें तो यह जो हैं यह नहीं भाईया यह नहीं इन पे नजर मट डालो इन पे नजर मट डालो ठीक है ना इन पे नजर मट डालो ठीक है ना इन पे नजर डालो जो महान है ठीक तो अगर इनकी बात करें तो यह लगातार लगातार नव साल तक नव स राष्टिय चैंपियन रहे चैंपियन रहे तो यह सारी क्या है इनकी उपाधियां है इनकी उपलब्धियां है याद रखिएगा ठीक चलिए तो अब हम चलते हैं आगे की और किस नंबर पर थे हम चलो ठीक तो किस से संबन्दित है बैडमिंटन से संबन्दित है चले 29 नंबर यह 25 नंबर क्योशन यहां आगया क्या चलिए इसको हम उपर कर देते हैं थोड़ा 25 26 चलो 26 की बात करते हैं मानों सरीर में कुल कितनी मानस्पेशिया होती है 450, 545, 586, 649 बताओ क्या होगा सरील्टी और यूपी टीजीटी में करेंट आती है यूपी टीजीटी में करेंट जो भी आता है स्पोर्ट से रिलेटर वो भी थोड़ा बहुत आता है जैसे अगर मैं बात करूँ कि अगर यूपी में कोई घटना घटी है जैसे खेल आपका क्या हुआ है जैसे अब की बार इन्वस्टी गेम कहां हुआ है युप्ता प्रदेश में हुआ है तो युप्ता प्रदेश के किन किन सारों में हुआ है कौन उसका मोटो था क्या था तो वो आपका इनवस्टी गेम से क्योशन पूछा जा सकता है उत्तर प्रदेश में खेलों के छेत्र में कौन कौन से पुरसकार दिये जाते हैं उनके भी से में बात पूछ ली जाती है इसके अलावा बात करें कि क्या-क्या घटनाय घटी है इनसे भी से में इसके अलावा ज़्यादा यहां नहीं पूछाए जैसे विबलडन कहां हुआ फीफा हुआ है या पूछा जाएगा इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो क्या हुआ है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो क्या हुआ है आपका ओलंपिक हुआ है तो इन सबसे क्योशन बनाएगा ओलंपिक से बनाएगा आपका यह दो आप देखेंगे जिस साल यह जो मलब ओलम्पिक होता है एसियन गम होता है कामल वेल्ट होता है राष्टमंडर मलब जो भी गेम होते हैं उनसे क्योशन जरूर बनाता है और इसके अलाव भारत ने क्या-क्या उपादियां नहीं नहीं जीती है उनके भी से में आपको पढ़ना जरूरी है तो उनको आप पढ़ सकते हैं ठीक है ना? चलिए क्या होगा? मानों सरीर में कितनी मानस्पेसिया आती है तो 649 मानस्पेसिया होती है कितनी मानस्पेसिया होती है तो 649 मानस्पेसियां आपके पूरे सरीर में होती है अगर मैं बात करूँ आप लोगों से कि यह जो आपका मानस्पेसियां है यह मानस्पेसियां है मानस्पेसियों के अध्यन को क्या कहते हैं तो आप क्या बताओगे मायो लॉजी क्या मायो लौजी कहाज जाता है याद रखिएगा myo सब्द कहीं भी आए तो आप समझ जाईएगा myo स्पेसियों से संबंदित बात कर रहा है अगर मैं बात करूँ आप लोग से कि इसकी कोशिका का नाम क्या है कोशिका को क्या कहते है तो इसकी जो कोशिका होती है उसे बोलते हैं मायोसाइट मायोसाइट और यही जो मायोसाइट होता है इसी को ही क्या कहते हैं आपकी मांस्पेसी का फाइबर बोलते हैं मसल फाइबर बोलते हैं क्या बोलते हैं मसल फाइबर बोलते हैं जिसे मायो फाइबरिल कहा जाता है मायो फाइब्रिल कहा जाता है याद रखिएगा तो मसल फाइबर जो होती है इसकी सेल होती है यह याद रखिएगा इसके अलावा अगर हम बात करें पूरे सरीर का पूरे सरीर का मानस्पेसिय जो होता है 40-45% भार होता है इसमें दो चीजे होती है पहला नमबर होता है प्रोटीन और दूसरा नमबर क्या होता है जल तो अगर मैं बात करू तो इसमें दो चीजे होती है एक होता है प्रोटीन और दूसरा क्या होता है जल होता है प्रोटीन की मात्रा की बात करें तो यह 25% तक पाई जाती है जल की मात्रा की अगर हम बात करें तो 75% तक पाई जाती है मानस्पेसियों के प्रकार की अगर हम बात करें तो यह 3 प्रकार की मानस्पेसियां पाई जाती है वह तीन प्रकार की मानस्पेसिया जो होती है वह कौन कौन सी होती है वह होती है एक होती है एच्छिक एच्छिक मानस्पेसि एच्छिक की अगर मैं बात करूँ तो जो यह आपकी एच्छिक है जो आपकी एच्छिक मानस्पेसि है इसे ही हम क्या कहते है इसके अलावा इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम रेखिये मानस्पेसिय भी कहते हैं, याद रखियेगा, इसके अलावा अगर बात करें तो दूसरा होता है अनैच्छिक मानस्पेसी, इसे हम क्या कहते हैं, इसे क्या कहते हैं और रेखित मानसपेसी तीसरे की अगर हम बात करें तो तीसरे की अगर हम बात करें तो यह तीसरा जो होता है इसको हम कहते हैं आपका हिर्दयक मानसपेसी हिर्दयक मानसपेसी यह कहते हैं याद रखियेगा अगर मैं बात करूँ यह जो एच्छिक मांस्पेसी है या हमारे सरीर में 40% पाई जाती है एच्छिक मांस्पेसियों का जो भार होता है वो 40% तक होता है या सरीर के भार का 2 बटा 5 भाग होता है किसका एच्छिक मांस्पेसियों का होता है ठीक है ना तो याद रखिएगा अगर मैं बात करूँ आपसे कि मांस्पेशियों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या होती है तो मांस्पेशियों की मांस्पेशियों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कौन होती है तो सारको मेयर होती है कौन होती है याद रखना सारको मेयर होती है सारको क्या होता है सारको मेयर होता है इसके अलावा अगर हम बात करें आप लोगों से तो इसमें कंट्रेक्टाइल यूनिट कौन होती है तो कंट्रेक्टाइल यूनिट की अगर हम बात करेंगे तो यह कंट्रेक्टाइल यूनिट भी कौन होगी सारको मेयर होगी क्या होगी सारको मेयर होती है याद रखियेगा इसके अलावा अगर हम बात करें कि इसमें मसल तंतू जो पाया जाते हैं मसल फाइबर जो पाया जाते हैं वह कितने प्रकार के पाया जाते हैं तो यह दो प्रकार के मसल फाइबर पाया जाते हैं एक पाया जाता है लाल मसल फाइबर लाल मसल फाइबर और दूसरा पाया जाता है सफेद मसल फाइबर जिसे वाइट मसल फा संकुचित नहीं होता या दीरे-दीरे संकुचित होता है और इसके परत करो टी परत की परते होती है इसमें सही होती है कौन-कौन सी होती है AP-mysium, perimysium, endomysium AP-mysium सबसे बाहरी परत, perimysium, beach की और endomysium क्या होता है वह सबसे आंतरिक परत होती है यह तीन परता है इसके अलावा इसमें jet line होता है dark band होता है, light band होता है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसमें तो इसमें होता है, आपका क्या फेसिया होता है फेसकल होता है, यह बहुत सारी चीजे होती है तो इसके भी से मैं अगर बताएंगे तो बहुत ज़्यादा time हो जाएगा और हर एक चीज को मैंने बताया हुआ है अच्छी तरीके से समझाया हुआ है यह पूरा मसल चैप्टर ही बहुत तच्छी तरीके से आपको पढ़ाया हुआ है मैंने ठीक है ना, तो चलिए 27 नमर, राश्की क्रीडा संस्थान पटियाला की अस्थापना हुई वर्स 1960 में, 1971 में, 1968 में, 1969 में बताएंगे क्या होगा ठीक है ना बकाइदा खोल के बकाइदा डाइग्राम के साथ एक एक डाइग्राम को बना के अपने हाथों से बना के समझाता चिक तो इसी लिए जिन लोगों को बैच से जुनना हो, वो 9628 959237 पे संपर्क कर सकते हैं तेकि बहुत लोग पूछ रहे हैं कि सर बैच कैसे ले, बैच कैसे ले तो उन लोगों को मैं बता दूँ यह जो बैच है आप 9628 959237 पे आप संपर्क कर सकते हो या वाटसप काल कर सकते हो आपको सारी जानकारी वहाँ पे दे दी जाएगी एक दम अच्छी तरीके से इसमें ठीक है ना तो जो लोग यह मारस की तयारी करना चाहा रहे है TGT का भी समय है वो तयारी करना चाहते है या NVS की जो बैकंसी आएगी उसके लिए या आपका कहा हरियाणा PGT है यंपी में है क्रीडा अधिकारी की इन सब की तयारी करना चाहते है वो किसी भी अधर इस्टेट की तयारी करना चाहते है तो वो इससे जोड़ सकते है चली अगले क्योशन की हम बात करते है राश्टी है क्रीडा संस्थान 19611 इसवी में कहां हुआ पटियाला में पटियाला में हुआ था तो यह जो पटियाला में वर्स 19611 में हुआ किस्टन में हुआ आपका 19611 इसवी में हुआ था तो अगर मैं बात करूँ कि यह कौन सी इनक्वाइरी कमेटी के सिपारिस पर हुई थी तो आप क्या करोगे एढाक इनक्वाइरी कमेटी क्या इसकी अस्थापना जो हुई थी इढाक इनक्वाइरी कमेटी के सुझाओ पर कमेटी के सुझाओ पर क्या हुआ था आपका जो पठियाला था जिसे नेता सुभास चंद बोस बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया 1937 में इसका नाम बदला गया 1937 में नाम बदल कर नाम बदल कर नेता जी सुभास क्या किया गया नेता जी सुभास संद आप क्या करेंगे नाम मतलब नेता जी सुभास राष्टी खेल संस्थान नेता जी सुभास राष्टी खेल संस्थान राष्टी खेल संस्थान संस्थान रखा गया ठीक याद रखिएगा तो 1937 में ही क्या हुआ यह आपका बात हुई अगर मैं बात करूँ कि यह कहां पे या किसकी मदद से हुआ तो स्री के इल स्री माली द्वारा किसके द्वारा स्री के इल स्री माली द्वारा अस्थापित मतलब की अस्थापित या इनके सहयोग से क्या किया गया अस्थापित किया गया था कहां पे मोदी बाग पहलेस में कहां पे मोदी बाग पहलेस पटियाला में कहां मोदी बाग पहलेस में तो पटियाला के महाराजा थे, उन्होंने अपनी जमीन क्या की थी, इसके लिए दान कर दी थी, आज के लोग दान ही नहीं करेंगे, कहेंगे भईया तुम देदो, हम तुम्हारा ही रख लें, ठीक है न, तो ये कंडिसन है, चलो अगले क्योश्यन पे, निम्न मेंसे मनोरंज के साधन है, बाद भी बाद, लोगनित, खेल, ये सभी, पताए क्या होगा, क्या होगा, बिल्कुल राजकुमारी अम्रिता कौर को 1969 में जो एड हॉक इनकारी कमेटी आई थी, उसी में क्या गर दिया है, उसी समय क्या हुआ था, वो अबंध हो गई थी, ठीक है न, चलो, बताओ, क्या होगा, निम्न में से मनोरंजन के साधन क्या है, तो मनोरंजन के साधन ये सभी हैं, अगर मैं बात करूँ, कि आपका मनोरंजन केंद्री बोर्ड की अस्थापना कब हुई, तो भारतिय मनोरंजन, मनोरंजन, केंद्री बोर्ड की अस्थापना, बताओ ज चल्दी से कमेंट करके कि इसकी अस्थापना कब हुई थी? बताओ कब हुई थी? चल्दी से कमेंट करके बताओ कब हुई क्या बताओगे तो 1950 इसवी में किसन में 1950 इसवी में हुई थी अगर मैं बात करूँ कि मनुरंजन सिधांत मनुरंजन सिधांत किसस ने दिया तो मनुरंजन सिधांत की बात आएगी तो आप क्या बताओगे G.W. Patrick क्या? G.W. Patrick ट्रिक जी डबलू पैट्रिक ने क्या दिया था? मनुरंजन से धांद दिया था, याद रखिएगा, चलो निमलिखित में से किस से उर्जा प्राप्त नहीं होती, कार्भो हाइडरेट, प्रोटीन, विटामिन और वसा, बताओ निम्लिकित में से किससे उर्जा प्राप्त नहीं होता तो अगर इसकी मैं बात करूँ तो क्या होगा बिटामिन बिटामिन से उर्जा नहीं प्राप्त होता अब याद रखिएगा अगर मैं बात करूँ पोसक तक्तो की तो पोसक तक्त जो होते हैं या कितने प्रकार के अगर मैं बात करूँ तो इनको तीन रूपों में विवक्त किया गया है पहले की अगर हम बात करें तो पहला जो रूप होता है इनको इनकी हम ये कहें इनके यूज के अनुसार पे अगर मैं बात करूँ तो इनको पहला जो प्रकार होता है, इनको ब्यक्त किया जाता है, माइक्रो और मैक्रो, माइक्रो और मैक्रो के रूप में, मैक्रो की अगर बात करें, तो इसकी अगर मैं बात करूँ, तो क्या होगा, प्रोटीन, वसा, कार्बो हाइड्रेट, हाइड्रेट, माइक्रो, विटामिन और मिनेरल्स दूसरे की अगर मैं बात करूँ तो दूसरा है विसिष्टता के आधार पर विसिष्टता के आधार पर विसिष्टता के आधार पर अगर मैं बात करूँ तो विसिष्टता के आधार पर आपका होता है प्रोटीन वसा कार्बो हाइडरेट बिटामेन खनीज और जल एक, दो, तीन, चार, पांच है मतलब 6 प्रकार फिर क्या होता है उपियोग के अनुसार उपियोग के अनुसार अगर बात करें या सरीर की नीड या उपियोग के अनुसार तब अगर मैं बात करूँ तो यह तीन प्रकार से पहला नमबर बात करेंगे तो उर्जा वाली उर्जा प्रदान करने वाले तो उर्जा प्रदान करने वाले कार्बो हाइडरेट और प्रोटीन क्या C और P लिख दे रहा हूँ इससे समझ जाना कार्बो हाइडरेट और प्रोटीन ठीक दूसरे की नमबर के अगर मैं बात करूँ तो दूसरा आपको क्या होता है कार्बो हाइडरेट उर्जा के बाद में ब्रद्धी जो ब्रद्धी का रख है तो ब्रद्धी के लिए कौन होता है यह C और P नहीं यहाँ पे वसा होगा मतलब फैट होगा C और F क्योंकि उर्जा की बात आएगी तो कार्बो हाइडरेट और वसा ब्रद्धी की बात आएगी तो प्रोटीन और फिर अगर बात करें रोगों से सुरच्छा रोगों से सुरच्छा की बात आएगी तो क्या हो जाएगा बिटामिन हो जाएगा ठिक क्या बिटिमिन हो जाएगा तो यह इतने प्रकार से आपको बाटते हो तो वही पूछ रहा है उर्जा प्राप्त करने वाला कौन से है कौन नहीं होता तो नहीं की बात कर रहा है इसलिए बिटामिन होगा अगर इनकी बात करें तो इन सबसे उर्जा मिलती है ठीक है ना तो अगर मैं बात करूँ कार्बोहाइडरेट से कितनी उर्जा 4.1 KCL उर्जा मिलती है प्रोटीन से कितना मिलता है 4.1 KCL उर्जा मिलती है वसा से कितना मिलता है 9.1 KCL उर्जा मिलती है vitamin आपकी दो प्रकार की होती है जल में गुलंसील और वसा में गुलंसील तो यह बहुत सारी चीजें होती है इतनी छोटी सी class में सारी चीजें के explain नहीं किया जा सकता फिर भी जितना हो सकता है उतना explain कर देता हूँ कि आप जो है अगर इस class को ले रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको चीजें मिल जाए वह कौन सा ACI खेल है जिसमें PT उसा 4 सौन पदक जीत कर उड़न पड़ी कहलाई 1982, 1994, 1986 इन में से कोई नहीं बताओ क्या होगा इस question का answer वह कौन सा detail नीतु पवार जी detail से पढ़ना है तो detail से नीतु जी पढ़ना है तो इसके लिए आप 9628959237 पे आप संपर कर सकते हो वहाँ पे सारी चीजे आप लोगों को बता दी जाएंगी वहाँ पे काफी अच्छी तरीके से class आपकी चलती है आपको सारी classes काफी बेहतरीन तरीके से आपको मिल जाएंगी और जो लोग पढ़े हैं वो लोग तो देखे होंगे ठीक चलिए तो अगर मैं बात करूँ वह कौन सा ACI खेल है जिसमें आपका क्या है कि PT उसा नहीं कितने पदक जीते थे चार सौण पदक जीते Тो अगर मैं इसकी बात करूँगा तो क्या होगा अगर मैं इसकी बात करेंगे तो इसका अनसर हो जाएगा कि PT उसा नहीं किस स्थे में 1986 1986 का जो ECI खेल था क्या जो 1986 का ACI खेल था वह दस्वा ACI खेल था क्यों सा था दस्वा ACI खेल था ACI खेल था और इस दस्वे ACI खेल में किसने आपकी जो PT उसा जी हैं इन्होंने क्या किया था इन्होंने कितने gold medal जीते थे 4 gold medal जीते थे और यह कहां पे हुआ था तो यह हुआ था Seoul में किसमें किसमें इन्होंने जीता था 4 gold medal तो अगर मैं बात करूँ तो 200 meter 400 meter 400 meter बाधा 4 into 400 relay इन्होंने क्या जीता था गोल्ड जीता था याद रखिएगा अगर मैं P.T.U.S.A. की बात करूँ तो P.T.U.S.A. किस राज जैसे संबंद रखती हैं तो याद रखना केरल राज जैसे रखती हैं केरल के केरल राज के एक छोटा सा गाउ है जिसका नाम क्या है पाउली है क्या है पाउली इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है पाउली एक्स एक्सप्रेस कहा जाता है इसके अलावा इन्हें क्या कहा जाता है गोल्डेन गर्ल कहा जाता है गोल्डेन गर्ल कहा जाता है इसके अलावा इन्हें क्या कहा जाता है उरन परी कहा जाता है इसके अलावा इन्हें एठलेटिक्स की रानी भी कहा जाता है याद रखियेगा इसके अलावा अगर हम बात करें कि PTO सा जो है या जो है वरतमान में वरतमान में क्या है आई ओ ए इंडियन ओलंपिक एसोसियेशन की क्या है महिला अध्यच्छ प्रथम महिला अध्यच्छ यही है इसके अलामा अगर मैं बात करूँ तो ओलंपिक के फाइनल में ओलंपिक के फाइनल में फाइनल में पहुचने वाली पहली महिला पहली भारतिय महिला भारतिय महिला कौन है यही है यह जो ओलम्पिक था यह जो ओलम्पिक था जो कौन सा था 1980 का किसमें 1980 मासको ओलम्पिक में सरी यह जो ओलम्पिक था यह 1900 का नहीं था 1980 का नहीं था याद रखेगा 1980 में तो इन्होंने पहली बार भाग लिया था उलम्पिक में पहली बार जब भाग लिया था इन्होंने कब 1980 में इनके कोच कौन थे? OM-9BR OM-9BR जो थे इनके कोच थे और लास तक वही कोच रहे भी ठीक है ना इन्होंने क्या किया? फाइनल में जब पहुँची तो इनका क्या था? 1 by 100 1984 क्या था? 1980 में नहीं 1980 में पहली बार और दूसरी बार जब 1984 का उलम्पिक हुआ कब 1984 1984 का कहां हुआ था? लास एंजिलस में हुआ था लास एंजिलस में हुआ था और लास एंजिलस में जो हुआ था आप 1984 का ओलम्पिक उसमें इनको क्या जो सेकेंड होता है सेकेंड के सवे हिस्से से यह किस अस्थान पर रह गई थी सवे हिस्से से यह जो है 400 मेटर में चौथे अस्थान पर रह गई थी किस अस्थान पर चौथे अस्थान पर रह गई थी मतलब कि इन्होंने क्या कहा था वहाँ पे एक अचार चलता है केरल का उन्होंने यही कहा था कि मैं उबला हुआ आलू और क्या नहीं खा पाई मांस नहीं खाती थी और वो मैं नहीं खा पाई और मुझे क्या हुआ मैं वही अचार खाके गए जिसे ओड़कम क्या कहते थे उसको मैंने खाया था और हो सकता है वही हो मेरे लिए कि जो क्या हुआ जो कि नहीं हम का पापा है अस्थान नहीं पापा है लेकिन इन्होंने फिर भी बहुत उपादियां हासिल की लगाता चार गोल्ड मिडल इसके बाद अगर मैं बात करूँ 1985 जकारता में पाँच गोल्ड मिडल इन्होंने प्राप्ट किया 1985 जकारता जकारता का जो एसी अनगेम था है इसमें इन्होंने कितने पांच गोल्ड जीते क्या पांच गोल्ड मिडल इन्होंने जीता लगाता है ठीक है ना तो इस तरीके से ये बहुत ही फेमस खिलाड़ी है और इनके विसे में मैं इतने जाजा चीदे क्यों बताया क्योंकि NBS का एकजाम हुआ KBS का एकजाम हुआ मतलब जहाँ जहाँ एकजाम हुआ है वहाँ वहाँ इनके विसे में क्या पूछा गया है क्यों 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 बनाया गया है क्योंकि ये जो हैं भारत की पहली महिला अध्यच हैं क्या पहली महिला अध्यच हैं आईयो की तो पहली महिला अध्यच होने की वजह से इनके विसे मे क्या है अब यह नहीं पूछेगा कि भारत की पहली महिला अध्यचाईयों की कौन है यह पूछेगा कि अब इनसे related आपको बाकी चीजे पता है कि नहीं इस तरीके से वह question घुमा के आपके सामने रखेगा और यह question हर में पूछा गया है कि यह जो थी यह जो है किस किस alors्पिक में या किस गेम में पहले किसी में पूछा है कि किस oldest में यह जकेंड के सव्य हिस्से सरुग गई किसीमें यह पूछा गया कि कौन से गेम में सव्य हिस्स से रह गई यह सारी चीजे तो आप याद रखिएगा इनKE भी सेमें यह अभी क्योश्चन बन सकता है अब की बार कि चार सोन पदक किसमें जीता था इन्होंने पहली बार तो याद रखिएगा चलो विख्याद फुटबाल खिलाई डियागी डियागो महरा डोना संबंदित हैं ब्राजील से अर्जेंटीना से न्यूजिलेंड से कोर्स संबंदित जानकारी लेना वह 9628-959237 पर आप संपर्क कर सकते हैं आपको सारी जानकारी एकदम डिटेल विश्त्र तूप से आपको मिल जाएगी ठीक है ना एक अदम विश्त्र तूप से सारी चीज़ें मिले जिनको भी कोर्स से जोड़ना है जिनको भी क्या करना ह डेली मेरे साथ जोड़ना है वो लोग वहां से आप जाके सारी जानकारी आप ले सकते हैं आपको सारी चीज़ें के भी से में बता दिया जाएगा ठीक है ना याद रखिएगा तो चलिए इसका एंसर क्या होगा बताईए अगले क्योश्चन का एंसर क्या होगा मेरा डोना के भी से में पूछा है तो फुटवाल खिलाडी जो मेरा डोना है ये कहां डियागी मेरा डोना तो ये कहां के खिलाडी है अर्जेंटीना के कहां के अर्जेंटीना के ठीक क्या कहते हैं अर्जेंटीना के ये विच्चाद खिलाडी थे ठीक चलो अगले क्योश्चन की बात करते हैं अगला क्योश्चन क्या है ट्रैकोमा रोक किस अंग से सम्मंदित है दाथ से नाक से आख से कां से मुकेष सक्सेना गोरा आफ्टर-णोन भीया ट्लास देखते देखते पूरा काम कर लीЕН robot है अच्ची बात है देखें यह होना चाहिए से पूर मजिन न ने काया कि क्लास देखते देखते वह पूरा अपना काम भी कर ली क्लास भी देख लिए माल अगो काम चल रहा था अगर जिन लोगों के पास टाइम है तो वो तो बकायदा बैट के नोट सोर्स बना लें, जिनके पास मालों जो ग्रिहणी है, सबसे ज़्यादा जो समस्याएं होती है, वो महिलाओं को होती है, क्योंकि उनको घर को भी समालना है, घर का काम भी करना पड़ता है, सारी चीजे हैं और अब मैं बता दू, महिलाओं के लिए फिस्कल एजकेशन में बहतरीन मौका है, एमारस के लिए एमारस के लिए इतना बढ़िया मौका है, इतनी जादा पोष्ट कहां आई है अकेले महिलाओं के लिए इतनी पोष्ट कहां आई है, अकेवल महिलाओं के लिए इसलिए महिलाओं को जो भी महिलाएं हैं, जो भी लड़कियां हैं वो अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के, किस से निकाले, किस तरीके से निकाले उनकी सुविधा के लिए आप थोड़ा घर वाले भी क्या करना सपोर्ट करें और वो नोकरी ले सकती है तो अगर आप भी अगर आपके अंदर जुनून है तो आप नोकरी ले सकते हो लेकिन अगर आप कोई लगता है सिर्फ आप बहाने मारोगे कि मुझे खाली नहीं मिलता यह नहीं होता वो नहीं होता मेरी परिस्थितिया नहीं सही है दूसरे को कोई सने से अच्छा है अपने आपके अंदर अपनी गलतियों को तरासलो आप सेलेक्शन ले लोगे याद रखिए ठिक देखो नीतु जी भी ने कल लिया टिक चलिए तो ट्रेकोमा रोग किस अंग से सम्बंधित है तो आप सब जानते हो ज़े ट्रेकोमा होता है वो आँख से सम्बंधित रोग होता है आँख से सम्बंधित क्या होता है इसके अलावा अगर हम बात करें तो रताउंधी होता है color blindness होता है यह जितने भी रोग होता है वो सब किस से संबन्दित है आँख से संबन्दित रोग होता है अगर आँख की बात करें कि आँख के अध्धन को क्या कहा जाता है तो optology कहा जाता है क्या कहा जाता है अगर इसके cell की बात करें तो optocyte कहा जाता है कायर्णिया को ध्यान किया जाता है जो काला वाला भाग दिखता है उसको क्या कहते हैं उसको आईरिस कहा जाता है यह सारी चीज़ें आग से संबंदे चीज़ें होती है चलो सारीरिक सिख्षा की सिख्षा में महत्तु की सुरुवात कब से मानी जाती है सत्रावी सताब्दी तो सारी इरिक सिख्षा में सिख्षा की सुरुवात की जब भी बात आएगी तो काब होगा तो याद रखिएगा 18 मी नहीं 19 सताब्दी में रूसों ने क्या किया था सारी इरिक सिख्षा को और मानसिक और सारी इरिक सिख्षा के दो भागों में बाता एक मतलब सिख्षा को दो भागों में बाता एक बाता मानसिक और दूसरा बाता सारी इरिक और सारीरी कौमानसी ग्रूप में बाटके प्रकित की अनुसार उनको क्या कर दिया दो भागों में बाटा और उनसे क्या किया उनसे जो है आपका क्या किया सिख्या में एक नया क्या जाली जान डाल दिया था तो यह है याद रखिएगा चलो हांकी के जादूगर मेजर ध्यान चंद की आत्म कता कौन सी है गोल्ड है गोल्डल है गोल्डन है रोल है बताओ क्या होगा बताओ क्या होगा चल बताओ तो अगर क्या बात करेंगे हम गोल्ड गोल किसकी आत्म कता है मेजर ध्यान चंद की आत्म कता है दरेस आफ माई लाइफ दरेस आफ माई लाइफ किसका है मिलका सिंग मिलका सिंग का कौन दरेस आफ माई लाइफ ठीक अगर मैं बात करूँ आफसे अनब्रेकेबल अनब्रेकेबल जो है किसका है एमसी मैरी कौन एमसी मैरी कौन ठीक उसके अलावा अगर मैं बात करूँ प्लेइंग इट्स माई वे प्लेइंग इट्स माई वे सचिन सचिन ठीक इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आप लोगों से कि यह सौट एट हिश्टी माई अब्जर्व जर्नी किसका अभिनो बिंद्रा का किसने किसका है अभिनो बिंद्रा का है ठीक प्लेइंग टू विन सानिया नेहवाल प्लेइंग टू विन सानिया नेहवाल क्या सानिया नेहवाल ठीक उसके बाद अगर मैं बात करूँ सर्व टू विन सर्व टू विन नवाग जोकोविक जोकोविक याद रखियेगा इसके अलावा अगर बात करें हम कि straight from the heart cricket my style ये किसकी है कपिल देव की वाइड एंगल पूसता है कि वाइड एंगल किसकी बूक है वाइड एंगल किसकी है अनिल कुम्बले की अनिल कुम्बले की जो बूक है वाइड माई एंगल है ठिक याद रखियेगा देश्ट आफ माई लाइफ देश्ट आफ माई लाइफ किसकी है यो राज सिंग की ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए क्या होना चाहिए ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए बहु मैंने बता दी अब इसके विसे में ज़्यादा नहीं डिफाइन करेंगे क्योंकि हांकी के विसे में मैंने इसके पीछे सारी चीजों को explain कर दिया था अब इसको answer तो आप जल्दी ही दे सकते हो ठीक है ना तो चलो तो हांकी की बात जब आएगी तो हांकी में क्या बताओगे हांकी के विच कितनी होती है अच्छा हांकी के विसे में नहीं बताए थे क्या फुटबाल के विसे में बताए थे ना चलो चलो हांकी के विसे में बता देते हैं आप लोगों को हांकी के विसे में बता देते हैं नहीं तो आप भी कहोगे कि अवो एक्शुलिं फुटबाल मेरे ध्यान में था तो चलो हांकी के भीसे में भी बता देते हैं कि हांकी में क्या क्या चीजें होती हैं देखो अगर हांकी के भीसे में बात करें हम तो हांकी में सबसे पहले किसकी बात करेंगे हम ग्राउंड की मै कि लंबाई और चोड़ाई जो होती है वह कितनी होती है 100 याड होती है 100 याड के बाद में अगर हम बात करें कि चोड़ाई कितनी होती है 60 याड होती है 91.04 क्या कर सकते हैं चार जीरो इंटू 60 को हम क्या कर सकते है 55 कर सकते हैं तो यहीं क्या हो गयाएगा 55 मीटर ठीक यह तो लंबाई और चोड़ाई हो गई अब इसके बाद में अगर बात करें कि इसमें लाइन की चोड़ाई कितनी होगी लाइन की चोड़ाई साड़े साथ सेंटीमीटर साड़े साथ सेंटीमीटर अब साड़े साथ सेंटी मतलब क्या होता है तीन इंच ठीक अगर मैं बात करूँ आप लोगों से की सूटिंग लाइन कितनी होती है 16 याड की क्या होती है 16 yard की shooting line होती है आपकी अगर मैं बात करूँ आप लोगों से penalty spot कितनी दूरी पे होता है तो penalty spot कितनी दूरी पे आप बताओगे 7 yard की penalty yard कितनी दूरी पे 7 yard की रेखा जो होती है 7 yard की दूरी पे क्या होता है आपका penalty spot होता है या हम यह कह सकते है पेनाल्टी स्पोर्ट का जो ब्यास होता है वह कितना होता है ऐसे बिंदी होता है तो 6 इंच का ब्यास होता है 6 इंच क्या होता है उस पेनाल्टी का ब्यास होता है हाकी का वजन कितना होता है हाकी के वजन की बात करें तो 377 या 373 373 ग्राम होती है कितनी होती है हांगी का इश्टिक का वजन की अगर हम बात करें तो 12-26 वही 377 या 373 ऐसे ही है कुछ तो याद रखिएगा क्या होता है 373 ही हो क्योंकि 377 किसने एंसर दिया है 737 ग्राम किसने एंसर दिया है 737 ग्राम निहार रंजन ने बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तो याद रखिएगा हांगी का वजन 737 ग्राम होता है और यह जो हांगी होती है या हांगी क्या होती है दो सेंटीमीटर का एक शल्ला होता है उस छले से क्या होनी चाहिए दो इतना बढ़ा गोला चल्ला होगा उस छल्ले से पास हो जानी चाहिए अगर उससे पास नहीं होगा तो हांकी क्या हो मानी जाएगी हांकी अवैद मानी जाएगी और उसे हम खेल में नहीं लेते है या याद रखिएगा ठीक है न चलिए इसके अलावा अगर हम बात करें आप लोगों से किसमें जो अब किसकी बात करेगा अब आ रहा है आपका गोल पोश्ट की बात ठीक है ना तो अब गोल पोश्ट की बात अगर आ रही है तो हम गोल पोश्ट के भी से में बता देते हैं ब्लैक बोर्ड की उचाई पूछता है तो वह कितना होता है 18 इंच और यह क्योश्यन अक्सर पूछ लेता है उसमें क्या होता है ब्लैक कलर का आप देखेंगे ब्लैक बोर्ड लगा होता है उसी की आप से पूछेगा उचाई कितनी होती है तो 18 इंची उचा होता है ब्लैक ब क्या होगा? क्या होगा? स्क्वैर स्केल कहाँ खेला गया? तो क्या बताओगे? स्क्वैर स्केल की सुरुवार इंग्लेंड में हुई थी 1617 में कहाँ? इंग्लेंड में? कहाँ पे? 1617 किस में? 1617 इस्वी में हुई थी 1907 में इसकी प्रतम प्रतियोगिता हुई थी 1907 में प्रतम प्रतियोगिता क्या हुआ था? 1907 में इसकी क्या हुई? इसकी जो है प्रतम प्रतियोगिता हुई थी तो स्क्वेस के बिसे में ज़्यादा आपके चैप्टर में है भी नहीं और यहां से क्योश्चन भी नहीं पूछा जाता रेबी या हाइड्रोफोविया रोग होता है वायरस से जिवाडू से कवक से क्रीमी से बताओ क्या होगा स्क्वेस खेल सर्थ बताइए अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो आप क्या बताओगे अगर मैं इसकी बात करूँ कि रेबी या हाइड्रोफोविया रोग क्या होता है हाइड्रो मतलब होता है पानी और फोविया का मतलब क्या होता है डर तो पानी से जो डर लगता है उसे ही हम क्या कहते हैं रेवीज कहते हैं तो पानी से डर लगता है या रेवीज जो होता है या कैसा होता है रोग या पूछा है ठीक बताओ कुत्ते के काटने से ही केवल रेवीज नहीं होता कुट्ता हो बंदर हो कोई भी वह जानवर जिसमें केनाइन प्राप्त होता है क्या केनाइन दात होते हैं उन सबके काटने से क्या होगा उन सबके काटने से आपका रेवीज नामक रोग होता है केवल और केवल आपके कुट्ता काटने से ही आप मत सोचिएगा कि केवल कुट् आपको रेबीज हो जाएगा तो याद रखिएगा और यह कैसा है वाइरस जनित रोग है याद रखिएगा इसमें पानी से डर लगने लगता है आपको ठिक चलो सहयुक्त राश्च संग के सदस्य देशों की संख्या कितनी है 180, 190, 190, 192 बताओ बताओ सहयुक्त राश्च संग के सदस्यों की संख्या के विश्यम है एक्सोतिरानवे लेकिन यहाँ अफ्सण में दिया ही नहीं है तो इसका आयोगने अंसर पक्का है कि खैरिज ही कर दिया होगा ठीक है ना सैयुक्त राष्ट संग के अस्थापना कब हुई थी 24 अक्टूबर 1945 सैयुक्त राष्ट संग की अस्थापना अस्थापना की बात पूछेगा आपसे तो क्या बताओगे 24 अक्टूबर 1945 इसमें क्या हुआ था आपकी जो सैयुक्त राष्ट संग है इसकी अस्थापना हुई थी तो याद रखिएगा चलिए इसके भी से में आपसे ज्यादा नहीं पूछेगा चलो यह सब लटी में आपके क्योस्चन पूछे जा सकते हैं आपके उमारIST में पूछे जा सकते हैं अंबियस में पूछे जा सकते हैं और TGT में नहीं पुछा है क्यूंकि TGT में सिर्फ हो सिर्फ अब ये आपका के वलोग के और स्पोर्ट से ही क्योस्टन पूछा जाता है और ये मदब की जो आपका टॉपिक में दिया है जो आपके सलेबस में दिया है वह ठीक अब बढ़ गई ही है अब 123 का टी ना अब बढ़ गई है अब 133 राश्टों की संख्या की बात करेंगे होगा साइड अभी कुछ राश्ट कही रहे है मांग ही कर रहे हैं कि मुझे क्या किया जाय है वो अपना अलग ही मांग कर रहा है कि मुझे अलग से राष्ट बनाने का क्या किया जाए हमको जो है राष्ट का दर्जा दिया जाए ठीक है न तो बताइए क्या होगा योनो महासभा की पहली प्रथम अध्यच कौन थी भारती है बनाया गया था किस्षन में 1903 में बनाया गया था चलो अगले क्योशन की बात करते हैं कनाडा का राष्टी खेल क्या है फुटबाल आई सांकी जूडो कोई नहीं बताओ क्या होगा बताइए अगर मैं कनाडा की बात करूँ तो कनाडा का जो क्या होगा आई सांकी क्या होगा आई सांकी जो है यह कनाडा का क्या है राष्टी है खेल है ठीक अगर फुटबाल की बात करें तो यह बिस्व का क्या है बिस्व का सबसे प्रसिद्ध खेल है क्या है सबसे प्रसिद्ध खेल है और जो आपका क्या है जो आपका जैसे की जो डवलप्ड कंड़ी है उनसे में ज्यादा तर फुटबाल ही क्या वाना जाता है राष्टी खेल के रूप में लिया गया है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आप से पूछता है कि diagonal of setting किसमें चलती है फुटबाल में चलती है आप से अभी पूछा जाता है किसमें जो है इसमें timekeeper नहीं होता इसके अलामा अगर मैं बात करूँ इसमें एक चीज और पूछता है कि आपका ये जो football है इसमें जो है क्या नहीं होता time out नहीं होता है यह सब कीज़े अगर judo की बात करें तो जापान side क्या होता है जापान का जो राष्टी खेल है वह क्या है judo ही तो है 41 नंबर स्वेथलिंग कब की स्खेल से सम्मन्दित है विस बैडमिंटन विस टेबल टेनिस ACI बैडमिंटन और विस टेबल टेनिस देखिए पिछली बात जो मैंने पिछले Sunday को पिपर कराया था उसमें टेबल टेनिस का आपका क्या आया था आपकी जो भी प्रतियोगिताएं थी वहां आई थी और मैंने टेबल टेनिस से जितनी भी प्रतियोगिताएं थी मैंने वह सारी प्रतियोगिताएं आपको बता दी थी टेबल टेनिस से रिलेटेड जितनी प्रतियोगिताएं थी उन सारी प्रतियोगिताओं को बता दिया था अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो चीज या दखना अब आपको विस्टो टेबल टेनिस तो याद है आप जल्दी से एंसर लगा दोगे नहीं, उसमें थोड़ा सा ध्यान देना यहाँ पे महिला है और यहाँ पे पूरूस है तो थोड़ा सा इस पे फोकस करना तो इसके भी से में पिछले बारे संडे में हमने क्या किया था? आपको सारी चीजें बता दी थी तो अगर मैं बताओं आपसे कि जो आपका स्वेथलिंग कप है क्या बात कर रहा है? स्वेथलिंग कप वहाँ किस से सम्मंदित है तो स्वेथलिंग कप जो है वहाँ विस्टेबल टेनिस किस से? पूरूस से तो एंसर नमबर डी होगा और विस्टेबल टेनिस महिला की बात करे कि विस्टेबल टेनिस महिला की कौन सी प्रक्तियोगता होती है तो कार्विलाउन होती है क्या होती है कार्विलाउन कार्विलाउन महिला क्या कह रही है महिला कह रही है कि भाईया क्या करो कार लाओ मतलब बीबी क्या कह रही है कार्विलाउन मतलब कार लाओगे तब तुम कहां चलोगे तब तुम मेरे साथ चलोगे पुरुस को क्या कहा रही मैं तुम्हारे साथ कब चलूँगी विदाई के बाद जब तुम कार लाओगे तब तो कारली कारली बान ठिक तो कारली बान किस से संबन्दित है विस्ट टेबल टेनिस महिला विस्ट फूरुस से कौन स्वेथलिंग कब ठिक चलो अगले क्योशन की बात करते हैं 42 नंबर क्या कर रहा है मानों में क्रोमोसोम की संख्या होती है 22 जोड़े 23 जोड़े 24 जोड़े 46 जोड़े बताओ क्या होगा बताइए क्या होगा बताइए तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो क्या होगा 23 जोड़ा क्या होता है तेमानों क्रोमोसोमों की संख्या कितनी होती है 23 जोड़े में 22 जोड़ा जो होता है वह क्या होता है वह होता है आटोसोम क्या होता है आटोसोम जिसे हम क्या कहते हैं काईक गुण सूत्र बोलते हैं और एक जोड़ा क्या होता है ओलोसूम एक जोड़ा जो होता है उसे हम क्या कहते हैं ओलोसूम कहते हैं जिसे हम लैंगिक गुनसूत्र कहते हैं क्या करते हैं लैंगिक गुनसूत्र कहते हैं या जो एक जोड़ा लैंगिक गुनसूत्र होता है या क्या होता है पुरुस और महिलाओं में अलग-अलग होता है पुरुसों में यह जो गुरुसूत्र होता है यह होता है X और Y और महिलाओं में जो गुरुसूत्र होता है वह होता है X और X और जब कभी भी X पुरुस का X और महिला का X यह दोनों आपस में मिलते हैं तो किसका निर्मार करते हैं तो निर्मार करते हैं xy जब xx मिलेंगे तो लड़की का मतलब पुत्री रत्न की प्राप्ती होता है जो status लगा देते हैं आज हमें पुत्री रत्न की प्राप्ती हुई तो यह जो पुत्री रत्न की प्राप्ती हो रही है तो वो यही है इसके अलावा अगर हम बात करें आप लोगों से कि जो पुत्र रत्न होता है यह जो पुत्र रत्न होता है जिसे बहुत ही नकारा रत्न माना जाता है तो यह नकारा रत्न जो है जब पूरुस का वाई और महिला का यक्स गुण सूत्र म अब तो लोग कहें भले, लेकिन इतना ज्यादा नहीं पीछे हैं, पहले क्या होता था, जब महिला को लड़कियां ही लड़कियां होती थी, तो उनको ज्यादा मलब कश्ट दिया जाता था, और उसका श्रेक किसको दिया जाता था, महिलाओं को दिया जाता था जब कि बेचारी महिला का किसी भी प्रकार से उसमें कोई सहयोग नहीं उसके पास तो दो गुर्ण सूत्र है ही वो भी कौन से हैं वह अब अभी केवल एकस एकस है उसका तो चाहे इधर से कान पकड़ो जाएगा एक ही चीज और इसके अलामा अगर बात करें जो क्या होता था जो दिक्कत होती थी वो पुरसों के गुर्ण सूत्र की वज़ा से होती थी लेगिन लोग नहीं समझते थे इसके अलामा यह जो काईक गुर्ण सूत्र होता है इसी काईक गुर्ण सूत्र के अंदर जब चंजज़ आते हैं तो आपको क्या होता है, इसकी जम संख्या बढ़ती है, या संख्या घटती है, तो आनुवांसिक रोग होता है, जितने भी आनुवांसिक रोग होते हैं, वह इन ही के कारण होता है, इनकी संख्या या तो बढ़ जाती है, या तो घट जाती है, याद रखिएगा, चलो अगल क्योस्चन पर चलते हैं अगला क्योस्चन क्या कह रहा है 208 से दिवस कम मनाया जाता है 208 से दिवस कम मनाया जाता है बताओ तो अगर 208 से दिवस की बात करें तो एक दिसंबर को क्या मनाया जाता है एक दिसंबर को 208 से दिवस मनाया जाता है याद रखिएगा इसके अलावा अगर आप से यह पूछ ले कि कैंसर दिवस कम मनाया जाता है तो विस्टों कैंसर दिवस कब पता होगे कि कम मनाया जाता है तो चार फरवरी को कौन चार फरवरी को क्या मनाया जाता है विस्टों कैंसर दिवस मनाया जाता है इसके अलावा मलेरिया दिवस कम मनाया जाता है तो मलेरिया दिवस 25 अप्रेल को मलेरिया दिवस किस दिन 25 अप्रेल को इसके अलाव मलेरिया के बाद अगर मैं बात करूँ तो मलेरिया के बाद क्या विश्व स्वास्थ दिवस साथ अप्रेल को क्या मनाया जाता है विश्व स्वास्थ दिवस मनाया जाता है रेड क्राश डे आठ मई रेड क्राश डे आठ मई ठीक रेड क्राश डे के बाद में अगर मैं बात करूँ योग दिवस कम मनाया जाता है और अपकी योग दिवस का थीम क्या था मैंने आपको सारी चीजे सामवाली क्लास में बताया है तो योग दिवस 21 जून 21 जून इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो पोलियो दिवस क्या पोलियो दिवस पोलियो दिवस 24 अक्टूबर तो ये कुछ दिवस्ते हैं इनको भी आपको क्या करना पड़ेगा याद रखना पड़ेगा चलो अगले क्योश्चन की और चलते हैं बेस्ट श्ट्रोक किस सम्मंधित है फुर्बाल तेरा की क्रिकेट बैडविंटन बताओ बेस्ट श्ट्रोक की बात कर रहा है कि बेस्ट श्ट्रोक किस से सम्मंधित है बताई हेपेटाइटिस जे तो पीछे बता दिया 28 जुलाई को हेपेटाइटिस जे तो पीछे बताया 28 जुलाई को मनाया जाता है वो तो मैंने बता ही दिया अब की बार थीम क्या है वो भी मैंने बता दिया चलो तो अगर मैं best stroke की बात करूँ तो यह best stroke जो है या तैराकी से सम्मंदित होता है या क्या है या तैराकी की सैली होती है क्या होती है सैली होती है तैराकी की जो सैली होती है वह चार प्रकार की होती है कहीं कहीं आपको 6 प्रकार को भी देखने को मिल जाता है कुछ किताबों में आपको क्या मिल जाता है छे प्रकार भी मिल जाता है तो कौन कौन सा होता है अगर मैं बात करूँ तो यह चार प्रकार होता है best stroke breast stroke back stroke back stroke freestyle butterfly सेल टेकनिक सेल टेकनिक सेल टेकनिक यह सब क्या है यह अच्छा प्रकार यह चापका में लेकिन मुख्यता अगर मैं बात करूं तो मुख्यता है आपकी जो चार प्रकार यही है कौन सी best stroke backstroke freestyle और butterfly यही आपकी अगर इसमें प्रतियोगिता की बात करें किसमें प्रतियोगिताएं किस दिनी होती है प्रतियोगिता तो हम ओलम्पिक की बात करेंगे ओलम्पिक में पूरुस और महिला दोनों के लिए कितनी प्रतियोगिताएं होती है दोनों के लिए तो याद रखिएगा प्रतियोगिता क इसका गठन कब हुआ था फीना का गठन कब हुआ 1908 में क्या हो गया था फीना का गठन हुआ इसका मुख्याले कहां है स्विड्जल लाइन में है अगर मैं बात करूँ आप से की स्वीमिंग फेडरेशन आफ इंडिया SFI Swimming Federation of India का गठन 1947 में दे साजाद हुआ आजादी के एक साल बाद मुख्याले कहां है आहमदाबाद में ठीक ओलम्पिक में इसको कभ सामिल किया गया तो सुरू से ही सामिल किया गया था लेकि महिलाओं को Walampic में कभ सामिल किया गया इसमें महिला को Walampic में कभ सामिल किया गया तो आफ सब जानते हो कभ जब International Association Athletic Federation के अस्थापना हुई मतलब 1912 17 किस्छन में 1912 17 में इसकी अस्थापना हुई थी अगर swimming full के आकार की बात करें तो 50 x 25 50 x 25 क्या होती है swimming pool होती है कितने lane होते है 8 lane होते है ठीक कहीं कहीं आपको 10 lane पहले 10 lane होता था लेकिन अब 8 ही lane हो गया है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि lane की चौडाई कितनी होती है तो lane की चौडाई कितना बताओगे चौडाई अगर मैं पूछ लो तो चौडाई कितना बताओगे 2.5 मीटर क्या होती है इसकी lane जो होती है उस lane की चौडाई होती है इसके अलावा अगर आप लोगों से मैं पूछू कि इसमें प्रथम अर्जुन पुरसकार विजेता कौन है तो आप क्या बताओगे जेम बजरंगी प्रसाद है ठीक बजरंगी प्रसाद जी है और रोणाचार निहार अमीन है ठीक याद रखिएगा ये सारी चीज़े पानी का तापमान कितना होता है 25-28 centigrade तक क्या होता है पानी का तापमान होता है ये सारी चीज़े है हैपेटाइडिस B वायर्यस निमलिखित में से किस रोग है प्रशनाल्टी की बात कर रहा है प्रशनाल्टी को प्रभावित करने वाले तत्तों की बात कर रहा है प्रशनाल्टी कैसे प्रभावित होती है इसकी बात कर रहा है ठीक है ना तब तक आप लोग करते रहे हम थोड़ा सा पानी लेकर आ जाए ठीक चलिए बताए ये क्या होगा तो व्यक्तित को प्रभावित करने वाले जो कारक है वो अब वनसान उक्रम और वातावरण कैसे होगा आदमी कहा जाता है कि जैसा बेटा जैसा बाप वैसा बेटा कहने का मतलब ये जरूरी नहीं है लेकिन ज्यादातर क्या होता है ज्यादातर घट्नाओं में यह चीज हो जाती है कुछ ऐसे प्रशनालिटी की कुछ जो वनसानुकरम से ही आती है। कुछ attracted के ऐसीृ छीजे हैं जो वनसानुकरम से चली आती है। पीढ़ी तरपीढी क्या होती है। चली आती है तो वह बैक्टित उसके बाद वातावरण की बात करें तो वातावरण का भी बहुत प्रemiधाव पड़ता है अगर आपको अच्छी संगत में रखा जाएगा तो आपके ब्याक्टित में आपके प्रशनाल्टी में क्या होगा अच्छे गुणाएंगे लेकिन आपको बुरी प्रशनाल्टी में रखा मलब बुरे लोगों के साथ रखा है लोग अंदर कुमार जी अरे खाया नहीं खा लेंगे कोई दिक्कत नहीं वह आप लोग पढ़ते रही है बस ठीक है ना चलिए आ सकते हैं जैसे आप है अप लोग है dois लोग अलाहबाद क्यों आते हैं इस लिए आते हैं प्रियाग राज जिसका नाम हो चुका है तो वह दो प्रियाग राज में लोग क्यों आते हैं जनते दिल्ली क्यों जाते हैं मुकर्जिन surprises बहुत्त होती है तो व्यक्तित तो यही होता है तो व्यक्तित तो क्या होता है व्यक्तित की अगर हम बात करें तो जो आपके अनुभव के द्वारा ट्रेनिंग के द्वारा आपके बेवहार का जो परिवर्तन है जिसको आप लर्निंग कहते हो वही क्या है व्यक्तित तो होता है और व्यक्त किससे द्वारा फैलता है यहां लिखो किसके द्वारा फैलता है जिमाड कुबग विशाणू आज जन्तू बताओ मलेरी डेंगू बताओ डेंगू की बात कर रहा है अजय सूपर क्लासर जी थांक्यो जय जी चलिए महसर ने खाना खा लिया अरे नहीं भी या महसर जी ऐसा नहीं है अलावान मोग चुपाने के लिए जाते हैं पता नहीं भी या इसा क्या है चलिए बात करते हैं हम डेंगू की तो डेंगू जो होता है एडीज इजिप्ट नामग मच्छर के काटने से होता है किसके एडीज इजिप्ट नामग मच्छर के काटने से होता है इसे क्या कहा जाता है हडी तोड बुखार हडी तोड बुखार कहा जाता है इसमें क्या होता है प्लेट लेट्स की मात्रा तेजी से कम होती है जब डेंगू हो जाता है तो जो भी जॉइंड्स है पोर्स है उनमें क्या होने लगता है दर्द होने लगता है बहुत ज्यादा इसके अलावा फीवर भी आता है इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो प्लेट्लेट्स की मात्रा डाउन होती है और जब प्लेट्लेट्स की प्लेटलेट्स सबसे ज़्यादा मात्रा में आपके बॉड़ी में पाया जाता है तो यहीं प्लेटलेट्स की जब मात्रा कम हो जाती है तो क्या होता है कि आपका ब्लड की फ्लो की जो मात्रा होती है speed होती है वो काफी तेजी से हो जाती है जिसकी वज़ा से क्या हो जाता है internally bleeding चालू हो जाती है और internally bleeding जब चालू हो जाती है तो इंसान की क्या होती है डेट हो जाती है तो डेंगु ज्वर की अगर मैं बात करूँ कि डेंगु जो जो है वह किससे फैलता है तो याद रखिएगा जो क्या होता है आपका सेली मोना टाइफी क्या होता है डेंगु जो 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 पहलता है जो वायरस होता है किससे जो वायरस होता है विशाणू होता है उससे फैलता है तो याद रखिएगा ठिक क्या होगा C हो ठीक है ना तो याद रखिएगा चलो अगले क्योश्चन की अब हम बात करते हैं अगला क्योश्चन क्या कह रहा है टाइफाइड नामक जीवाणू से होता है टाइफाइड किस जीवाणू से होता है बैसिल से होता है वेब्रियो से होता है सैलिमोना से होता है कोरीना से होता ह बताइए मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया है बताइए टाइफाइड नाम जिवाडू से होता है अब देखेंगे आप एक चीज अनुभो किये होंगे कि आपने PGT का पेपर किया आपने TGT का यह दूसरा सेट चालू है आप यह जरूर देखे होंगे यह जो डिजीज वाला चैप्टर है ना रोग वाला चैप्टर यह आपके लिए कितना इंपोर्टेंट है यहां से 5-6 हर जितना भी आपने सेट किया है हर सेट में 5-6 क्योश्चन आये हैं और एक भी सेस्ता आपने देखा होगा जो एड्स है एड्स जो है PGT में अभी हर पेपर में पूछा जा रहा है अभी तक पिछले पेपर में भी पूछा गया इस पेपर में भी पूछा जा रहा है तो एड्स भी बहुत क्या है बहुत ही इंपोर्टेंट है तो एड्स के भी सेमें आप पढ़ेंगे तो डिजीज आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है यह पेपर क्यूंकि अभी टाइम है अभी आप पढ़ सकते हो अपने से भी पढ़ सकते हो कोई भी कोचिंग सेलेक्शन नहीं दिलाता मैं एक चीद बता दू कोचिंग सेलेक्शन नहीं दिलाता सेलेक्शन आप अपने से लेते हो मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा सही गाइ चलिए अब अगर मैं बात करो तो टाइफई जो होता है वह क्या होता है सैलीमोना चैनिमोनील्या टाइफी होता है उसी से च्या होता है टाइफाइड नामक रोग होता है क्या होता है टाइफाइड नामक रोग होता है टाइफाइड जो होता है या किस से होता है दूसित जल दूसित जल से दूसित जल के अलावा अगर मैं बात करूँ तो दूसित खाने से दूसित खाने से आपका क्या होता है जो टाइफाइड होता है यह रोग होता है वेब्रियो कोलराई से क्या होता है कालरा नामक रोग हो जाता है क्या होता है कालरा नामक रोग हो जाता है कोरीना की बात करें तो पोलियो के लिए मैंने आपको पीछे बताया ही था को होता है अब बताओ बैसिल में सर्वा दिख सकती सालिमान स्पेशिया कहां होती है पाउ में जांगों में जबड़े में बाहों में कहां होती है कहां होती है कि दिश्टर मत आनना का लगा है कि सर्पीजी के पेपर कब ओगा भी या अपको इसका डेट नहीं पता है भी या इसका लेट अभी कुछ भी नहीं आया है लेकिन अगर सितंबर में होने के संस्थ स्यांस हैं कि सितंबर उतंबर तक आपका पेपर हो जाएगा लेकिं तैयारी आप अपनी करते रहे हैeeee तो उनको होनी चाहिए, जिनोंने फाम ही नहीं डाला है, जिनको मोका ही नहीं मिला है. तुमें क्या टेंसन, अगर आज paper देखो, जैसे की betting list clear हुई. 2016 की betting list clear हुई, 2021 की betting list अभी clear हुई. तो जिन लोगों ने paper दे दिया, अब होगा तो होगा. तैयारी करते रहो अपनी तैयारी कभी complete नहीं होती जब तक आप selection नह पा जाओ तो अपनी तैयारी में लगे रहो बस सरवास सक्तिसालि मानस्पेशी कौन से होती है तो जबडे की मानस्पेशी होती है जिसे हम क्या कहते है जिसे हम बोलते है μαςेटर क्या कहते हैं मसेटर बोलते हैं अब इसको कैसे याद रखोगे मजबूत व्यक्ति क्या करता है किसी भी चीज को पकड़ के मसल देता है तो मसल से याद रखना मसेटर तो जबड़े की जो मसल होती है या सबसे ज्यादा मजबूत होती है बाहों में जो मसल होती है कौन सी होती क्या होती है बाइसेप और ट्राइसेप और जांगों की बात करें तो सबसे लंबी मसल सबसे लंबी मसल कौन सी सार्टोरियस जिसे हम क्या कहते हैं टेलर मसल कहते हैं यहीं पर पाई जाती है पाओ में क्या होती है आप क्या होती है पाओ जो पैर है पैर की बात करें तो पैर में आप बताओ क्या होती है तो गैस्ट्रिक मसल कहां पाई जाती है आपके पैर में ही जो पिंडली होती है उसे कहते हैं गैस्ट्रिक मसल इसके अलावा पैर के तलवे के पास होती है यहाँ पे उसको हम क्या कहते हैं बता सकते हैं किरपया करके कमेंड करके हमें बताएं कि जो एड़ी में एंकल में पाई जाने वाली मसल है उसे हम क्या कहते हैं उसकी चोट भी होती है जिसके भी से में मैंने बताया है तो बताओ क्या होगा, चलो अगले क्योश्चन पे चलते हैं, अगला क्योश्चन क्या कह रहा है, वह कारत जो व्यक्ति को कार करने के लिए उससा बढ़ाता या घटाता है उससे कहते हैं, अधिगत, स्वाधारण, प्रेनडा, इन में से कोई नहीं, बताइए क्या होगा, और हम सब इस समय कहां पहुँच चुके हैं हम लोग half century पे पहुच चुके हैं तो चलिए बताइए solius बहुत बढ़ी है किसने बताए योगंदर जी ने नीतु पवार हितेंदर स्वामी चलिए कलकेनियम हड़ी होती है मुकेज़ी कलकेनियम नहीं solius होती है solius मांसपेसी बोलते हैं उसको कलकेनियम हड़ी होती है अच्छा कलकेनियस हाँ कलकेनियस होती है कलकेनियम की बात करेंगे तो कलकेनियम हड़ी होती है और कलकेनियस जो होती है वो मसल होती है ठीक याद रखिए तो वहाँ पे क्या सोलियस कलकेनियस ये सारी क्या होती है आपकी मसलफ आई जाती है तो वह कारक जो व्यक्ति को कार करने के लिए उससा बढ़ाता या घटाता है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम प्रेरणा कहते हैं तो जो प्रेरणा होती है या कितने प्रकार की होती है दो प्रकार की होती है क्या होती है और एक शिध्यान दि होंगे motivation से 2-3 ग्योश्चन आप जरूर देखे होंगे PGT में भी देखे होंगे 3SET में जो तीन बार हुआ आप इसके पिछले वाले संडे में जो paper हुआ 1999 99 वहाँ भी प्रेणडा से क्योशन था और यहाँ भी प्रेणडा से क्योशन है तो आपका मनो विज्ञान में प्रेणडा और दूसरा टापिक आपका होता है अधिगम ठिक तो अधिगम में जो होता है वह दो चीजे आप जरूर पहली जिएगा काफी अच्छी तरीके से सकारात्मक प्रेणडा यह जो सकारात्मक प्रेणडा होता है इसे हम क्या बोलते हैं धनात्मक बोलते हैं क्या धनात्मक प्रेणडा भी बोलते हैं और इसे का बोलते हैं हम इसे हम नकारात्मक प्रेणडा को इसे धनात्मक और इसे हम क्या कहते हैं रिनात्मक प्रेणडा भ नहीं कि एक उर्पया दे रहे हैं फोटो खिचवा ले रहे हैं पता चला एक केला दे रहे हैं दस लोग कुछ नहीं बीना निश्वार्त भाव से आप कोई कारे करते हैं वह क्या होती है सकारात्मत प्रेड़ा होती है मतलब अंदर से आपको किसी कारे को करने के लिए जो प्रोप्सान मिलता है उसे हम क्या कहते है सकारात्मत प्रेड़ा क्या होती है नकारात्मत प्रेड़ा वह प्रेड़ा होती है जो आप डर से जैसे जिन लोगों की साधी हो गई होगी उनके त हरसे कि मास्टर बहुत मारेगा बहुत खडूस मास्टर है तो उसकी डर से जो आप सब पढ़ाई करते थे वह क्या है वह नकारात्मक है क्योंकि वह जादा दिन तक नहीं चलेगी वह एक समय के बाद रुक जाएगी या आपको जब पांच उर्पया दिया जाता था कहा जाता मास्टर साहब का समाज में जहां बैटेंगं आईए इस मास्टर साहब है तो मास्टर साहब का जो अब यह नकारात्मक प्रेड़ा के नंतरगत आती है ठीक याद रखिएगा चलो अगले क्योस्टन की हम बात करते हैं भारत का सर्वादिक प्राचीन फुटबाल क्लब कौन सा है इस्पोर्टिंग इस्ट बंगाल डलहोजी मोहन बगान बताओ क्या होगा मतलब हर बार आंतरिक और ब्याह में बताता था अब कि बार सकारात्मक और नकारात्मक बता दिया तो दिमाग से हौल हो गया यही होता है चारू चीजे पता हो नीचे उसे आंतरिक प्रेड़ा और बाहर प्रेड़ा भी कहते हैं उसे सकारात्मक उसे नकारात्मक भी कहते हैं तो याद रखिएगा कोहीं भी पूछ सकता है आंतरिक प्रेड़ा जो होती है वो सकारात्मक होती है जो वाय प्रेड़ा होती है उसे नकारात्मक कहते है याद रखिएगा क्योशन किसी भी तरह से घुमागे पूछ सकता है भाई सकारात्मक और नकारात्मक तो आपको आंतरि क्लब जो की 1880 स्वी में बना था तो यहीं होगा ठीक है ना 1888 में डलाओ जी नहीं बना था योगंदर जी दूरंड कप बना था याद रखिए गा 1888 दूरंड कप ठीक याद रखिए अगरे क्योष्टि की इसाब के हिसाब से क्योष्ट था करेंड का क्योष्टर रहा होगा कि किसको सताब्दी का सीमेट अंतर राजटी क्रिकेट खिलाडी घोसित किया गया बताओ योगेंदर जी स्वारी की बाप नहीं है आप लोग तुरंद स्वारी करने लगते हो स्वारी बलब स्वारी अब मतलब हर जगा स्वारी ठीक है गलतिया इंसान से होती है मुझसे नहीं होती है क्या मुझसे भी गलति होती है उससे क्या होता है न कि आपको पता चलता है मैंने सही दिया या गलत दिया ठिक ये चीजे होती है चलो अगर मैं बात करूँ कि इसका तो इसका एंसर क्या होगा इसका एंसर होगा आप लोगों का क्या होगा पता ये जल्दी से तो क्या होगा कपिल देव को दिया गया था किस व्षार भरबर कुछ भी नहीं चूड़ा है तो इसका एंसर तो मुझे आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग सही ही देंगे हाँ इस question का answer तो आप लोगों से उम्मीद है कि आप सब हमें क्या देंगे सही ही देंगे ठिक तो बिलकुल 400 meter बाधा दोड़ क्या था से यह विशेश रूफ से सम्मन्धित थी चलो प्रोटीन अंतिम रूफ से तूटता है अमीनोल पेप्टोंस ग्लिसरॉल पेप्टाइट्स बताओ क्या होगा क्या होगा बताइए अब अगर इसकी मैं बात करूँ तो प्रोटीन किसमें तूटता है अमीनो अमल में किसमें तूटता है अमीनो अमल में तूटता है ग्रिसराल में कौन तूटता है वसा क्या तूटता है वसा कार्बो हाइड्रेट किसमें तूटता है कार्बो हाइड्रेट का जो क्या होता है अंतिम उत्पाद होता है अंतिम पेन लेते जाते भाई यह सही से चलना है चिपक रहा है इसमें अंतिम उत्पाद जो है अंतिम उत्पाद क्या होता था तो अगर कार्बोहाइडरेट कानती मुतपाद पूछे तो क्या बताओगे ग्लूकोज जो छोटे छोटे कण होते हैं वो सारे मिलके किसका निर्माण करते हैं प्रोटीन का निर्माण करते हैं ग्रिसलाल या वसीय अमल इसका जो अंतिम प्रोड़क्ट होता है वसा का वो क्या होता है वसा का अंतिम प्रोड़क्ट ग्रिसलाल या वसीय अमल होता है कार्बो हाइड्रेट का अंतिम प्रोड़क्ट क्या होता है ग्लुकोज होता है पच्पन नमर क्या कह रहा है व्यक्तिक व्यक्तिकत भेद की बात कर रहा है कि व्यक्तिकत भेद जो होता है वह किसके कारण होता है वनसानुक्रम वातावण प्रभाव वातावण प्रभाव वनसानुक्रम प्रभाव सामुदाइक प्रभाव किसके कारण होता है बताई किसके कारण होता है किसके कारण होता है तो व्यक्तिकत मैंने बताया है जब वनसा नुकरम और वातावर्ण चीजे दो चीजा जाए तो आप उसी को एंसर करेंगे हमेशा याद रखिए वनसा नुकरम और वातावर्ण दो चीजे ऐसी चीज है हैरेडिटी और आपका इन्मार्मेंट हेरेडिटी और इन्वार्वेंट जो है आपके व्यक्तित्व में आपकी सफलता में इन सब में बहुत बड़ा योगदान होता है आप इसलिए कहा जाता है ऐसा माहौल बनाओ ऐसा वातर वरण में रहो जिरहां सकारात्मक सोच वाले हो यह न कहें कि आपका नहीं होगा यह कहें कि आपका जरूर होगा आज नहीं होगा तो कल होगा लेकिन हर मुश्किल का हल होगा वो चाहे आज हो चाहे कल हो लेकिन हर मुश्किल का क्या होगा हल जरूर निकलेगा और यही बात क्या है वंसान उक्रम और वातर वरण चलो बृद्धी को प्रभावित करने वाला कारक कौन है? बृद्धी को प्रभावित करने वाला कौन सा कारक है? आनुवान सिक्ता, आहार, व्यायाम, उपरोक्ट में से सभी. बताओ क्या होगा? क्या होगा व्यक्तिगंदेद किसके कारण होते हैं वनसानुक्रम, वातावड प्रभाव, बताईए ब्रिद्धी की बात कर रहा है न, ब्रिद्धी को प्रभावित करने वाले कारक आर्वानसिक्ता, आहार, व्यायाम, उप्रोक सभी तो क्या बताओगे इसका एंसर, तो उप्रोक, अरे भाई, सी कौन एंसर दे रहा है इसका उप्रोक तो सभी, क्योंकि व्रिद्धी की अगर हम बात करें, तो व्रिद्धी के लिए आपका कौन उत्तरदाई होता है, प्रोटीन उत्तरदाई होता है, बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा उसके भोजन में जो आवस्चक्ता होती है वो प्रोटीन की होती है याद रखिएगा तो आनवानसिक्ता की जरूर आनवानसिक्ता जो है आहार जो है व्यायाम जो है यह तीनों चीजे किसके लिए उत्तरदाई होती है किसी भी व्यक्ति की वृद्धी के ल होता है बताइए देखो अगर मैं बात करूँ तो प्लेग जो है यह किससे होता है चुहे से और यह जो चुहा होता है चुहे में एक चीज होता है पिस्सू चुहे में क्या पिस्सू पिस्सू तो यह इनी पिस्सूओं से जिसे हम क्या कर सकते है यह यरसीनिया प्रिस्टियस क्या यरसीनिया प्रिस्टियस यरसीनिया प्रि आपको प्लेग होता है प्लेग क्या था प्लेग एक आपका क्या था एक प्रकार का महामारी था जैसे कि कोरोना एक महामारी थी कोरोना क्या थी एक महामारी थी पैंडमिक थी उसी प्रकार से कभी प्लेग भी क्या हुआ करती थी महामारी के रूप में जाना जाता था क्या जा से फैलता था और तो यह संक्रामक भी मारी थी, और कैसे संक्रमण था, प्रत्यच्य संक्रमर से फइलता था था मतलब कि यह also今日は छून चूत की विमारी सथी फूरा प्लेग से पूरा गाउं का गाउं सपह हो जा रहा था ये कंडिशन थी जैसे कुरोना की स्थिती थी चल निमलिकित में से कौन सा खिलाई मैसूर एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है यूराज सिंग जहीर खान आसीस नहरा स्रीनात बताओ बताइए क्या होगा निमलिकित में से कौन खिलाडी मैसूर एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है तो याद रखिएगा स्रीनात स्रीनात को हम क्या कहते हैं मैसूर एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता था ये क्या थे एक पर तेज गेंबास थे तो याद रखिएगा तो इन्हों ने कफ सन्यास लिया था 2003 में इन्हों ने क्या ले लिया था सन्यास ले लिया था अब देखो 2003 में सन्यास ले रहे हैं ठीक और उसके पहले तक ये खेल रहे थे तो मलब 2002 तक इसलिए पूछा गया था ठीक है ना, याद रखिएगा, एक क्योशन और पूस्ता है, हरियाणा हरिकेन, हरियाणा हरिकेन, हरिकेन किसको कहा जाता है, तो याद रखना कपिल देव, किसको कपिल देव को क्या कहा जाता है, हरियाणा हरिकेन कहा जाता है, ठीक है ना, इसके अलावा अगर आप लोगों स मंभई बुंबर कहा जाता है हीमा दास को क्या कहा जाता है हीमा दास डी इंग एक्सप्रेस इसके अलामा पीटी उसा को पाउली ये सारी चीजे आपको बता ही दिया उसके बाद में मेजर ध्यान चन को क्या कहा जाता है हाकी का जादूगर मेजर ध्यान चन क्या हाकी का जादूगर हाकी का जादूगर इसके एलाव ब्लैक पर्ल बैक पर्ल किसे कहा जाता है तो ब्लैक पर्ल की अगर बात करें हम काले हीरे की अगर हम बात करें तो Black Pearl किसे कहा जाता था तो याद रखिएगा Pele को Pele को क्या कहा जाता था Black Pearl कहा जाता था Super Mom किसे कहा जाता है Super Mom किसे कहा जाता है तो Super Mom की बात आएगी तो किसे बताओगे M.C. Merry Com को К South कहा जाता है शूपर मॉम कहा जाता है ठीक है ना यह सारी चीजें विश्वनात आनंद को क्या कहा जाता है टाइगर आफ मद्रास कहा जाता है क्या विश्वनात आनंद क्या टाइगर आफ मद्रास कहा जाता है इसके अलावा अगर मैं बात करूं आप लोगों से कि गांगुल गांगुली को क्या कहा जाता था तो गांगुली को कहा जाता था टाइगर ओफ बंगाल कहा जाता था इसके अलामा अगर मैं बात करूँ आप लोगों से राहुल द्रमीड को क्या कहा जाता था दवाल मिश्टर रैबेल जैमी ठीक याद रखियेगा अनिल कुम्बले को क्या क कहा जाता था जम्बो कहा जाता था तो यह कुछ ऐसे नाम है जिनको आपको याद रखना पड़ेगा ठीक चलिए ठीक है ना याद रखिए गार चले आगे चले किसी को कोई दिक्कत कोई परसानी तो नहीं है चलिए किसके रोगी को डायलेसिस पर रखा जाता है किसके रोगी को डायलेसिस पर रखा जाता है हिर्दय लीवर ब्रिक कदमा बताओ बिल्कुल नमाग डोकोविक को डिजॉक कहा जाता है बहुत सारे लोगों को अलग अलग काम नाम से जाना जा रहा है ठीक है ना तो याद रखिएगा क्या होगा ब्रिक्या किड़नी ये क्या होता है क्रित्यम रूप से रक्त को छानना या क्या करना सुद्ध करना तो जो रक्त को सुद्ध करता है वह कौन है किड़नी और इसकी किड़नी की क्रियात्मक और संदशनात्मक इकाई क्या होती है क्रियात्मक और संदशनात्मक इकाई जो होती है वह क्या होती है तो अब क्या बताओगे व्रिक की जो क्रियात्मक और संदचनात्मक इकाई होती है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं नेफरोन कहते हैं याद रखिएगा अगर मैं बात करूँ व्रिक के अध्यन को क्या कहते हैं व्रिक के अध्यन को क्या कहते हैं तो आप क्या बताओगे इसे कहाते है nephrology किया nephrology कहा जाता है अगर मैं बात करूं यह जो बरिक होता है यह कृन होता है दोनों साइड में एक-एक होती है आगे की तरह किड़नी नहीं होता किड़नी यहाँ पीछे की साइड होता है लेकिन लोग कहें रहे मेरी किड़नी खराब हो गई बोलेंगे किड़नी खराब हो गई और यहां कहेंगे जहां पर ली अगनासा है आपका जहां पर आपका लीवर है उन सब जो गहों पर दिखागे कहते हैं मेरी किड़नी किड़नी हलका सा पीछे साइड में होता है दो लोपस में होते हैं एक इस साइड सेम के आकार के बीच के आकार का होता है यह सारी चीज़े तो समझ रहा है तो यह होता है ब्रिक के विसे में चलो अगले क्योश्चन की मैं बात करूँ अगला क्योश्चन क्या कहता है किसको देना है उसको देगा है चलिए पामिल हार्स किसके क्या बात कर रहा है पामिल हार्स की बात कर रहा है कि पामिल हार्स किस खेल से संबन्दित है तो आप क्या बता होगे पामिल हार्स किस खेल से संबन्दित है देखिए अब इतनी देर आप रुपके भागना शुरू कर दिये साट पहुच के आज का question भी कम होगा क्योंकि पता इस समय कम question आए थे तो Komel pixel किस से संबदी था Gymnastik से संबदी थे किस स्ब्रेशन से संबदी थे तो आप क्या बता होगे Gymnastik से संब्रेशन Сंबनी थे अगर Gymnastik की बात करें कि इसकी अस्थापना इसकी जो federation है FIG Federation International Gymnastics की अस्थापना कब हुई थी तो 1800, 81 स्वी में FIG की अस्थापना हुई थी इसका मुख्याले कहा है तो दोहा में है कहा है? दोहा कतर में इसका क्या है? इसका मुख्याले है अगर मैं बात करूँ, Gymnastic Federation of India की अस्थापना कब हुई थी? 1951 में हुई थी, जिस समय बाली बाल फेडरेशन की अस्थापना हुई थी, इसका मुख्याले कहा है? मुख्याले इसका है नई दिल्ली, कहा है? नई, दिल्ली में इसका क्या है? इसका मुख्याले है, अगर मैं ब अलंपिक में कब सामिल किया गया? तो पूरुसो को तो सुरू में ही सामिल किया गया था, लेकिन महिलाओं की अगर हम बात करें, तो महिलाओं को अलंपिक में कब सामिल किया गया? जब हांकी की प्रतम प्रतियोगता, जिसमें भारत ने भाग लिया, मतलब 1928 जब भारत ने भाँग लिया था ठीक है ना याद रखिएगा इसमें पुरसो के लिए अलग होता है और महिलाओ के लिए अलग होते हैं तो अगर मैं पौमिल हार्स की बात करूंगा तो इसकी लंबाई कितनी होती है 160, लंबाई कितनी होती है लंबाई होती है इसकी 160 cm और चौड़ाई कितनी होती है 35 cm क्या होती है इसकी चौड़ाई होती है इनके बीच, इसकी उचाई कितनी होती है 115 उचाई कितनी होती है 115 cm क्या होती है इसकी उचाई होती है यह है पॉमलहार ठीक पुर्सों में अलग होता है और महिलाओं में पुर्सों के जो आपका क्या होते है फ्लोर होता है पॉमल हार्स होता है रोमन रिंग होता है पैरल बार होता है वल्टिंग टेबल होता है horizontal bar होता है महिलाओं में क्या अदा fall होता है uneven bar होता है इसके अलाव balance beam होता है इसके अलाव क्या होता है bolting horse होता है और इसको कैसे याद करना है इसकी भी trick मैंने आपको बताई थी कि महिलाओं के event क्या है पुरसो के event क्या है इसकी trick भी मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से बताया था इसके अलावा अगर बात करें कि ये जो question है जिमनाश्टिक वाला पूरुसों में कौन सा यूज होता है महिलाओं किस एमारस में KBS में NBS में इससे question जरूर पूछता है याद रखिएगा चलो अगले question पे बिस्वका सबसे पुराना खेल समाचार पत्र कौन सा है खेल समाचार पत्र कौन सा है गैजेट डेलो इस्पोर्ट लाइड ऑन लाइड विजडन लाइफ इस अगे बताओ क्या होगा बताओ क्या होगा क्या होगा विश्व का सबसे पुराना खेल समाचार पत्र क्या होगा बताईए बताईए क्या होगा तो अगर इसकी मैं बात करूं तो विश्व का जो सबसे पुराना आपका क्या है जो सबसे पुराना खेल समाचार पत्र है यह आपका कौन सा होगा तो अगर इसकी मैं बात करूँगा तो गजट डेली स्पोर्ट होगा क्या होगा गजट डेली स्पोर्ट होगा यह जो था बिस की प्रथम जो है खेल समाचात्र था यह जो है गुलाबी कागज पर छपता था किस पर गुलाबी कागज पर गुलाबी याँखे वाला गाना है ना गुलाबी याँखे जो तेरी देखी तो यहाँ पर क्या होगा गुलाबी जो क्या था जो पेज था उसको देखा मतलब गुलाबी कागज पर कागज पर ला रोसिया या ला रोजिया ठिक ला रोसिया के नाम से जाना जाता है तो याद रखिएगा ठिक चलो विजजन प्रत्रिका की बात करें तो विजजन के भी से में मैंने बताया था बताओ विजजन प्रत्रिका को हम क्या कहती हैं और इसकी सुरुवात कब हुई थी विजजन प्रत्रिका की चलो बासर नमबर सिच्छा मरोविज्यान क्या समझने में सहायक है स्वयम को समझने में बालक को समझने में सिच्छड विदियो के चेयन में संपूर सैच्छिक प्रक्रिया में बताओ क्या होगा अगर इसकी मैं बात करूँ सिक्षा मनोविज्ञान क्या समझने में सहायक है स्वयम को समझने में, बालक को समझने में, सिक्षण विदियो को चेयर में, संपूर सैक्षिक प्रक्रिया में तो अगर मैं बात परूँ सिक्षा मनोविज्ञान को समझने में जो सहायक होता है मतलब संपूर सेक्षिक प्रक्रिया को समझने के लिए क्या किसकी जरूरत होती है आपके सिक्षा मनोविज्ञान की जरूरत होती है सीखी गई क्रिया का अन्य सामान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना कहलाता है अधिगम अस्थानात्र परिपक्वता इन में से कोई नहीं बताओ क्या होगा क्या होगा सीखी गई क्रिया का अन्य सामान परिस्थितियों में उप्योग किया जाना क्या कहलाता है देखो, अगर मैं अधिगम में की बात करूँ, अधिगम में क्या होता है अधिगम में आपके बेवहार में जो अस्थाई रूप से परिवर्तन होता है किसके द्वारा? प्रसिक्षन के द्वारा? वातावरन के द्वारा? या बेवहार में जो परिवर्तन हो रहा है अनुभो के द्वारा किसके द्वारा प्रसिक्षण के द्वारा मतलब ट्रेनिंग के द्वारा अनुभो के द्वारा इन सब के द्वारा जो आपके अधिगम्य में क्या हो रहा है परिवर्तन मतलब कि जो आपके बिवहार में परिवर्तन हो रहा है उसको हम क्या कहते हैं अध प्रस्थितियों में उपयोग किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं अधिगम अस्थानांत्रण कहते हैं, अधिगम अस्थानांत्रण क्या होता है, सकारात्मक होता है, जिसे हम धनात्मक कहते हैं, ठिक, नकारात्मक होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, रिडात्मक कहते हैं, ठिक, सुन्य होता है, सुन्य अस्थानात्रण क्या होता है, पहले सीखी गई क्रिया क्या है? सहायक है, तो उसे हम क्या कहते हैं? सकारात्मक या धनात्मकस्थानात्र, नकारात्मक या धनात्मकस्थानात्र क्या? जब पहले पहले सीखी गई क्रिया क्या हो बाधा बनती है क्या बाधा बने तो उसे हम क्या कहते हैं रिनात्मक सुनने क्या होता है जब दोनों अलग-अलग हों क्या हो अलग-अलग हो न तो सहाइता करे न ही बाधा बने ठिक उसे हम क्या कहते हैं रिनात्मक ठिक उसे सुनने परिपक्ता की बात करे तो परिपक्ता वह होता है मनुष्य के अंदर जो समझने सोचने की सक्ति होती है मतलब जब व्यक्ति क्या होता है अमूर्थ से अमूर्थ की ओर बढ़ने लगता है तो मूर्थ से अमूर्थ चिंतन की जो अवस्ता होती है वही क्या होती है परिपक्वता होती है तिक याद रखिएगा निम्लिकित में से कौन सारो बैक्टिरिया द्वारा उत्पर्ण होता है मीजल्स निमोनिया छोटी चीचक पी लिया बताओ क्या होगा क्या होगा बताए क्या होगा निम्लिकित में से कौन सारो बैक्टिरिया द्वारा उत्पर्ण होता है मीजल्स निमोनिया छोटी चीचक पी लिया बताओ क्या बताओगे आप लोग 64 नमबर तो क्या होगा निमोनिया क्या होगा निमोनिया निम्लिकित में से कौन सारो बैक्टिरिया द्वारा होता है आपकी निमोनिया होती है बाकी मिजल्स, छोड़ी चेचे, कोपी लिया यह सब क्या है यह सब वाइरस जनी तो रोग होती है अब यह निमोनिया में क्या होता है निमोनिया में आपके लंग्स जो होता है वह infected होता है सास लेने में दिक्कत होने लगती है ये सारे चीज किस में होता है आपके निमोनिया में होता है निमोनिया ज्यादा तर बच्चों में ही देखने को मिलता है ठीक है ना तो याद रखिएगा चलो अगले क्योशन के हम बात करते हैं अगला क्योशन हमारा क्या कह रहा है कच्छा वातावरण में सीखने का कौन सा मह तो पूर नियम है, रेकने का नियम, आवंचित विस्राम, परिपक्कोता हस्त लेखन, क्या होगा? विल्कुल साली मोना Taiphy साली मोना Taiphy द्वारा योग equipsy टाइफ़ाइड होता है सरी सरी हाँ अनिमोनिया ही होता है साली मोना Taiphy हाँ ठीक ठीक है योगेंदर जी आप सही है सैलिमोना टाइफी होता है बताओ भाई सबी लोग एंसर दो तो मैंने क्या कच्छा बाता आपने सीखने का जो महत्वपूर वो होता है क्या होता है हस्त लेखन विदी क्या होता है हस्त लेखन विदी जो होता है या कच्छा बातावण में सीखने का सबसे महत्वपूर होता है बच्चे को सीखने के लिए पूछता जाता है बच्चे के लिए क्या होता है तो बच्चे के लिए अगर मैं बात करूँ कच्छा वातावण को छोड़के तो अनुकरण विधी क्या? अनुकरण विधी होती है ठीक अगर मैं बात करूँ आप लोगों से कि जो व्यायाम होता है या सारीरिक सिख्षा में सबसे व्यायाम या सारीरिक सिख्षा सारीरिक सिख्षा में जो सबसे सिख्षण विधी है, सबसे अच्छा कौन सा है, तो वह कौन सी होती है, प्रदर्शन विधी, जैसा जैसा आप प्रदर्शन करोगे, उसको देख के बच्चा उसी तरह के से करेगा, यह सब चीज़े आप से पूछता है, चलो, निम्लिकित में एक चीज़ हमें सा य बड़ा होता है फुट्वाल बैड मिंटर क्रिकेट और पोलो बताओ किसका सबसे बड़ा होता है देखो यह पोलो जो होता है यह क्या होता है सबसे बड़ा होता है तो इसका एंसर क्या होगा पोलो और यह पोलो जो होता है इसमें चार घुरसवार होते हैं क्या होते हैं गुरसवार होते हैं और यह जो चार घुरसवार होते हैं वह 270 मीटर इंटू 180 मीटर क्या क्या होता है मैydان होता है और वह बाल एक होती है उसको क्या करते हैं घोड़े पे बैट के क्या करते हैं मारते हुए ले जाते हैं अगर पूछेगा एक क्योश्चन पूछा जाता है कौन सा ऐसा सासक था जो की पोलो खेलते हुए जिसकी मौत हुई थी तो याद रखना कुतुब बुद्धिन एबक क्या कुतुब बुद्धिन एबक की जो मौत हुई थी वह पोलो खेलते हुए हुए हो गई थी कैसे पोलो खेलते हुए ही हो गई थी तो यह पूस्ता है वह कौन सा मुस्लिस सासक है जिसका पोलो खेलते हुए मौत हुई थी तो वो यही है चलो साथ नमबर नौजाज सिसुक को BCG का टीका कब लगाया जाता है BCG जन्म से एक वर्स के भीतर जन्म के अर्टालिस दिन के भीतर जन्म के साथ दिन की भीतर जन्म के च्छ मा के भीतर चलो क्या होगा नौजासिसू को BCG Bacillus Calumet Glurine क्या Bacillus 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 के बाद अगर बात करें तो Bacillus Calumet Glurine Calumet Glurine ठीक यह इसका फुल फॉर्म होता है और यह जो होता है साथ दिन के भीतर क्या साथ दिन के अंदर लगना चाहिए क्या साथ दिन के अंदर लगना चाहिए यह किसके लिए होता है BCG का टीका तो BCG का टीका जो होता है वह तपेदिक के लिए जिसे हम क्या बोलते हैं छै रोग बोलते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं टीबी के लिए उत्तरदाई होता है आपको 2030 तक इंडिया जो है टीबी मुक्त होने का क्या है एक लच्छ को लेकर अग्रसर हो रहा है बढ़ रहा है ठीक ठीक है ना नहीं जन्म के तुरंद बाग BCG नहीं लगता BCG जो होता है साथ दिन में ठीक चलो निम्लिकित में से कौन सारीरिक सिक्षा की प्रमुख सिक्षन विदिया है मिरेर विदी, प्रोजेक्ट विदी, प्रदर्सने मनकुरन, उपियुक सभी बताओ निम्लिकित में से कौन सारीरिक सिक्षा की प्रमुख सिक्षन विदिया है तो आप सब जानते हो कि जो प्रदर्सने में अनुकरन विदी होता है या सारीरिक सिक्षा की सबसे क्या होती है अनुकरन विदी होती है लेकिन अगर प्रोजेक्ट विदी और मिरेर विदी की बात करें तो प्रोजेक्ट विदी और मिरेर विदी जो होती है यह project विधी कि अगर बात करें तो यह project विधी वह होता है जैसे किसी वी चीज का क्या करते हो तुम एक समिती बनाओगे एक कुछ लोग रहोगे कुछ अपने से क्रिया कलापव को करोगे तो वही क्या हो practical जैसे आप करते हो तो वह होता है आपका project विधी इसके अलावा अगर mirror विधी की बात करोगे तो mirror विधी यह होता है आप जैसे मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ same वही उल्टा आपका क्या करना वही उल्टा प्रदर्शन करना ही क्या कलाता है मलब same चीज opposite में ठिक तो वो क्या कालाता है मिरर विधी तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो सारीरिक सिक्षा में जो महत्पूर होता है वह होगा प्रदर्शन विधी लेकिन इसमें जो लोगों ने मान रखा है अगर जो मानने की बात करें हम कि आयोग ने उसमें क्या मान रखा था तो आयोग उपियुक्त सभी को मान रखा है लेकिन मैं बता दूं कि सारीरिक सिख्षा के संदर्व में जब भी बात आएगी तो प्रदर्शन और अनुकरण विधी से अच्छी कोई विधी नहीं होती और यहां क्या करा है प्रमुख सिख्षन विधियां है यह क्या करा है यह प्रमुख सिख्षन विधी है तो मिरेर विधी प्रोजेक्ट विधी प्रदर्शन मलब सभी क्या है सिख्षन विधी है ठीक है ना तो यह तीनों जो क्या होती है प्रदर्शन विधी होती है याद रखेगा मलब मिरेर विधी से भी हम सिखाते हैं प्रोजेक्ट विधी से भी सिखाते सबसे सीखने की जो उत्तम विधी होती है वह प्रदर्शन विधी होती है क्या होती है सीखने की सीखने की सबसे उत्तम विधी अगर पूछता सबसे उत्तम विधी अगर पूछता क्या कि सबसे उत्तम विधी अगर पूछता तब प्रदर्शन और अनुकरन विधी होता है ठी क्योंशन क्या पूछ र अभ इसकि प्रदर्शन में कि प्रदरस्न विधी तो आपığını की चीज है कि प्रदर्शन विधी विदी उस उसमें चलती है सीखने की सबसे उत्तम विधी लेकिन वहां जब देखोगे कि कौन कौन सी प्रमुक विधियां तो इन सब तीनों होती है मिरर विधी के माध्यम से भी सिखाते हैं उसके बाद में हम क्या करते हैं अब जो पढ़ाना है जब भी आप पढ़ाते हो तो वह हमेश ऐसे ही आप पढ़ाते हो तो शिखाने में भी आप क्या करते हो मिरर विधी करते हूं प्रदर्सन अंकुरन लेकरते हुं अगर आधूनिक ओलंपिक का पिता अगर आपसे पूछे तो पियरे डी कुर्बर्टीन को क्या कहा जाता है आधूनिक ओलंपिक का पिता कहा जाता है किसको पियरे डी कुर्बर्टीन को तो पियरे डी कुर्बर्टीन को क्या कहा जाता है आधूनिक ओलंपिक का पिता कहा जात क्या एक जनवरी 1863 में इनका जन्म हुआ अगर आप से पूछ ले कि इनकी मृत्तु कब हुई तो इनकी मृत्तु जो हुई थी 2 सितंबर 1937 2 सितंबर 1937 में क्या हो गई थी इनकी मृत्तु हो गई थी याद रखियेगा इसके अलामा अगर बात करें कि पियरे डिकुर्बरडीन जो थे यह जो है इन्होंने कब मतलब कि इसका जो पियरे आधूनिक ओलंपिक था इस आधूनिक ओलंपिक को कब प्रारंब किया तो आप क्या बताओगे 1896 में कब 1896 में क्या हुआ या प्रारंब हुआ अगर मैं बात करूं 23 जोन 1894 को क्या 1894 को क्या हुआ था इसकी अस्थापना हुई थी इसलिए 23 जोन को क्या मनाया जाता है ओलंपिक दिवस क्या ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है क्या ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है ठीक तो याद रखिएगा IOC का गठन 1894 तेईस जून को इसका मुख्याले पूछ लेता है कि मुख्याले कहां है तो आप सब जानते हो स्विडिजर लैंड ठीक याद रखिएगा चलो अगले की ओशन पर हम चलते हैं अगला की ओशन क्या कह रहा है फुडवाल मैच में खिलाडी को चेतावनी हो दिखाया जाने वाला काड किस रंग का होता है लाल पीला हरा और सफेड क्या होता है बताओ क्या होगा तो क्या होगा पीला बिल्कुल सही यहाँ पे क्या होता है पीला काड होता है चेतावनी के लिए सिंगल पीला काड दिखाया जाता है और जब इसे क्या होता है बाहर किया जाता है तो दो पीला काड एक साथ एक ही हाथ में लेके एक साथ दिखाया जाता है एक ऐसाथ दिया जाता है तो उससे क्या होता है निलंबन हो जाता है मतलब उसको निकाल दिया जाता है चलो 71 नमबर क्या करा भारती मूल के विजय सिंग जो गोल्फ के एक बड़ी एक बड़ी चैंपियंशिप को जीत कर प्रसिद्ध हुए कहा के रहने वाले हैं सुरिनामा के फीजी के विजयतनाम के मारिसस के बताओ क्या होगा कहा के हैं बताइए तो अगर इसकी मैं बात करूँ तो यह जो है फीजी से हैं फीजी के कहा के हैं तो यह अगर मैं बात करूँ तो यह जो है फीजी के हैं और फीजी के थे इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है दविग फीजीन कहा जाता है दविक फिजियन कहा जाता है चलो 72 नमर क्योशन गौईटर जिसे आप क्या बोलते हो घेंगा घेंगा नामक रोक किसकी कमी से होता है कैलसियम फासपोरस आयोडी निकोटीन अमल बताओ त्याग बेटा सर तू कहां से है हम भाई अलाहाबास से हैं सम्मान जो है अच्छी बात है अगर आप तू ही कहते हैं तो यह आपकी अच्छी बाते हैं बिल्कुल आप सम्मान किसी से जबर जस्ती छीन के नहीं ली जाती ठीक है ना भाईया त्याग त्याग जी क्या नाम है अगर आप कहते हो तू कहते हो तो अच्छी बात है ये आपको दिखा रहा है ये आपको दिखा रहा है कि आपको चिस्रेडी के महान बेखती है कोई दिक्कत नहीं आप तू कहिए आप कहिए मत कहिए कुछ मत कहिए कोई दिक्कत नहीं ठीक है ना कोई दिक्कत नहीं है आप जो कहना है आप तू कहो जो मन में आए वो कहो मेरे भाई ठीक है ना यह समाज है यह दुनिया है कितनों को खुश करेंगे हम और कितने को हम समझाएंगे ठीक है ना तो ये इसमें कोई आपती नहीं आप तू कहो तुम कहो जो मन में आए वो कहो लेकिन हमेशा याद रखना जब आप बात करते हो न तो आपके बात करने से आपके परवरिष का पता चलता है लोग आपको क्रिट साइज नहीं करेंगे आपको अंगलिया नहीं उठाते हैं आपके माबाप पर अंगलिया उठाते हैं कि संसकार क्या है आपके परिवार के बागी कोई दिक्कत नहीं आप तू है तूम हो आपकी हो सकता है मदर लांग्वेज हो ये तू की बात है कोई अच्छी बात नहीं अच्छी बात है ठिक अरे छोड़िये आप लोग पढ़िये बस कोई बात नहीं बई या ट्यागी जी अच्छी बात है कोई दिक्कत नहीं तु तुम हरियाणा साइड में बोला जाता है वो अपने पिता जी से भी बात करते हैं हरियाणा साइड तु नहीं समस्ता तैने ना जाने तो वो कोई दिक्कत नहीं है अच्छी बात है आप कोई बा नहीं। इस सिर्फ आपको मैं यह चाहता हूं, आपका सेलेक्शन हो, बागी संवाल लेना देना चीजे कुछ भी नहीं। ठीक। ग्वाइटर नामक रोग किसकी कमी से होता है। तो ग्वाइटर नामक रोग ऐओडीन की कमी से होता है। जिसे हम क्या कहते हैं? घेंगा कहते हैं और यह आपके कहां होता है? आपके गर्दन में जो स्वरियंत्र होती है, जो vocal cavity होती है, उसके पीछे क्या होता है? एक सनरचना होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? यहाँ पे thyroid gland होती है. थाइराइड ग्लेंड होती है यही थाइराइड ग्लेंड आपकी होती है यही थाइराइड ग्लेंड जो होती है यही थाइराइड ग्लेंड में क्या जाती है सूजन आ जाती है क्या जाती है सूजन आ जाती है उसी को हम क्या कहते है गेंगा या ग्वाइटर नामक रोग कहते हैं याद रखिए गात चलो अगले क्योशन की बात करते हैं मानों सरीर में लाल रक्तकड की मात्रा सरीर के रुद्राणों का कितना प्रसत होता 80% 88% 90% 99% मता यह क्या होगा साधना वर्मा नमस्ते सर नमस्कार तुम क्या विदेश में रहते हो जो सही से नहीं बोल पाते हैं सर इस तरह से लोग आई जाते हैं सर जी अरै आप पड़ो onto कोई तो को दिक्कत नहीं कोई दिक्कत नहीं है पड़ते रहो बस पड़ते रहो बस अरे ज़त किसी से तुम डांट पड़के नहीं कुछ लोगों की language ही होती है ह मैं तो परसान नहीं हो आप लोग बरस ठीक है चलो देखो अगर रक्त की बात करें अब को चर्चा करूंगा दीरे दीरे आगे बढ़ता चलूंगा तो इनको समझना देखो रक्त की अगर मैं बात करूं तो रक्त में दो चीजें होती है एक होता है प्लाजमा क्या होता है प्लाजमा जो की कितना होता है 55% दूसरा क्या होत है तो यह रक्त कणिकाय कितनी होंगी 45% क्या होंगी 45% और यह जो रक्त कणिकाय होती है यह इसके भी कितने भाग होते हैं इसके भी होते हैं आपके क्या कहते हैं इरिथ्रोसाइड कहते हैं इरिथ्रॉसाइट कहते हैं ठीक Dab warum बसी की अगर हम बात करें तो इसे हम क्या कहते हैं white blood cells कहते हैं white blood cells इसे हम क्या कहते है WBC को leucoside क्या leucoside कहते हैं ठीक platelets की बात करें तो इसे हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं thrombocide क्या thrombocide की बात करते हैं ठीक अब देखो अगर मैं सबसे ज़्यादा मात्रा किसकी पाई जाती है आपकी RBC फिर platelets की मात्रा पाई जाती है अगर मैं leukoside की बात करें तो यह leukoside भी 2 परकार की होती है कितने परकार की? 2 परकार की होती है एक को हम क्या कहते है एक को हम कहते है granulocyde ग्रेनूलो साइट दूसरे को क्या कहते है agranulocyte ठिक ग्रेनुलोसाइड के अगर हम बात करें तो यह तीन प्रकार की होती है यह जो है तीन प्रकार की होती है कौन कौन सा इसेनोफिल इसेनोफिल बेसोफिल एमनेट्रोफिल क्या बेसोफिल और होती है निोट्रोफिल ठीक इसके बाद में Ogranulocyte की अगर हम बात करें तो यह दो प्रकार की होती है कितने प्रकार की? दो प्रकार की होती है ती लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट ये नूट्रोफिल और मोनोफिल मोनोसाइट दोनों मिलके जो निर्मार करती हैं उसों हम कहते हैं फेगोसाइट क्या कहते हैं फेगोसाइट मतलब जो भक्षन खोशिका होती है वह नूट्रोफिल और मोनोसाइट दोनों मिलके ब पाई जाती है तो यो पाई जाती है, neutrophil की सबसे बड़ी मात, सबसे जvir मोनो side की बात करें, नाम इसका mono है, लेकिन या उल्टा काम करता है, या बड़ी होती है, क्या होती है, बड़ी, तो सबसे बड़ी जो cell होती है, वह होती है monocyte की अब आ जाते है erythro side पे RBC पे तो अगर RBC की मैं बात करूँ आप लोगों से तो RBC को हम क्या कहते है erythro side कहते है RBC में केंद्रक नहीं पाया जाता यह हमेशा याद रखिएगा अब इसका जो है रशाइनिक नाम पूषता है और वह याद नहीं होता है तो याद रखना बलेड जब निकलता है तो तुम क्या कहते अरे बापरी कितना बलेड निकला अरे से erythro लुक जब सफेद कपड़ा पहिंड के ससुराल चल दिया पूरा महला का है रहे देखो आज ससुराल जा रहा है लुक लुक तो मतलब लुकोसाइड सफेद होता है प्लेड को हाथ में क्या करते हो पकड़ते हो थामते हो मतलब थ्रोंबोसाइड ऐसे आप क्या कर सकते हो इस प्रकार से आप याद कर सकते हो ठीक इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि यह जो है रुद्रयारवों का कितना प्रसत होता है तो सबसे जादा मात्रा होती है 99% यही होता है ठीक है ना चलो अगले क्योश्चन की बात करते हैं इस्ट्रेपी सस्ती सरीर के किस भाग में होती है बताओ चलिए चलिए नितु सीमा नेहा ही तेंद्र मुकेस जय राहुल योगंदर शालिनी ममता भारशिंग राजपती साधना, राजेश, सूरिया, रीतु, सांती, बरशिंग, स्यामचोरोसिया, सर्ताज, वेद प्रकास, अनिल गुप, अलिंग गौत्तम, अजय, जय प्रकास, माया सिंग, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग लगातार बने हुए हैं क्लास में लगातार बने हुए हैं, तो इस्टेपिस हड़ी की अगर हम बात करें, तो यह कहां पाई जाती है, कान के अंदर तीन हड़ीयां पाई जाती है, इनकस, मेलियस, और इस्टेपिस, और यह क्या होती है, सबसे छोटी हड़ी होती है, पूरे सरीर की सबसे छोटी हड़ी जो होती है, वो कान की हड़ी होती है, खोपड़ी में बात करें, इसकल में, आठ, अगर पूरे खोपड़ी की बात करें, चौदा, तो चौदा फेस पे आठ यहां, चौदा आठ, बाईस, बाईस हड़ी इतने में, इसके अलामा, अगर इसको भी जोड़ लेते हो तो 28 अड़ी खोपड़ी में कहीं कहीं आपको कहीं 22 दिखेगा तो 28 कब होगा 22 कब होगा पैने बता दिया और 29 कब होगा जब हायाइड बोन को यहां से जोड़ लेंगे वह हो जाएगी हाथ में आपकी रेडियस अलना हुमरस फैलेंजस टार्सल मे स्वारी कार्पल्स मेटा कार्पल्स टार्सल और में होता है कार्पल्स और मेटा कार्पल्स कलाईजस पैर की बात करें तो फीमर उसके बाद में नीचे जाएंगे तो टिविया, फैबुला उसके बाद फैलेंजस वहाँ पर विटारसल और मेटारसल ये सारी हड़ियां होती है अगले क्योशन की बात करते हैं क्रिकेट का प्रसंट टेस्ट मैच कफ खेला गया अठारा सो सतातर, अठारा सो नियासी या अठारा सो असी बताईए या रखिएगा क्रिकेट जो है या क्रिकेट की प्रतम प्रतियोगिता जो है वह आपकी किस सन में हुई तो क्रिकेट की प्रतम टेस्ट प्रतियोगिता अठारा सो सतात्तर इस्वी में हुई ठीक, या रखिएगा किसके किसके बीच में आश्टेलिया और इंग्लेंड के बीच में हुआ था तो और इसके बिसे में देख लेते हैं ICC की अस्थापना कब हुई इंटरनेशनल क्रिकल कंट्रोल बोर्ड की अंतरराश्टी क्रिकट परिशत की ICC की तो अगर बात करें तो 1909 में इसका मुक्षाले कहां है तो आप क्या बताओगे दुबई में ठीक अगर मैं बात करूं कि पहले अध्यच कौन थे पहले अध्यच इसके कौन थे तो पहले अध्यच क्या बताओगे तो grant goven grant goven और ये grant goven के बाद अगर हम बात करें आप लोगों से एक word आता है गुरीन गुरीन किसके थे तो वो फीफा के पहले अध्यच थे याद रखिएगा इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आप लोगों से कि BCCI का गठन कब हुआ BCCI का गठन कब हुआ तो आप क्या बताओगे 1928 में वर्तमान अध्यच कौन है वर्तमान अध्यच कौन है तो आप क्या बताओगे रोजर बिन्नी रोजर बिन्नी रोजर बिन्नी क्या है वर्तमान इसके क्या है आपके वर्तमान अध्यच्छ है ठीक अगर मैं इसके अलावा बात करूं कि पहली क्रिकेट क्या टेश प्रतियोगता 1877 में हुई थी ठीक अगर मैं बात करूं पहला वंडे किस्चन में 1971 में पहला वंडे पहला वंडे जो है 1971 में कहां पे इंग्लैंड और आस्ट्रेलिया के बीच में वही चीज आस्ट्रेलिया और कहां और किसके बीच इंग्लैंड के बीच में हुआ था ठीक अगर आपसे यह पूछ ले कि पहला विसो कब कब हुआ तो 1975 में पहला विसो कब 1975 में हुआ था महिलाओं का पहला किरिकेट विसो कब 1973 में महिला विसो कब 1973 में इसके अलामा अगर मैं बात करूँ कि महिला विसो कब को और किस नाम से जाना जाता है तो हावर्ड कब के नाम से जाना जाता है यह सारी चीजे थी चलिए अगले क्योशन पे चलते हैं 76 नमबर डार्क होर्स के नाम से कहां की विख्याद क्रिकेट टीम है इंगलेंड अच्छीड अफ्रिकास लंका भारत बताओ बताओ क्या होगा क्रिकेट का खतम अगले क्योशन पे डार्क होर्स के नाम से कहां की विख्याद टीम है चलिए देखिए आप लोगों से एक चीज़ बता दें अगर आप दुनिया में सबसे समाज में इज़्यत पाने की अपेच्छा रखेंगे या कुछ भी रखेंगे तो वो आपके कर्ष्ट का कारण होगा वो उनके ऊपर था हो सकता है उनकी mother language, mother tongue मद्जी से बोलते हैं तो मैं किसी के उनके परिवार के परवरिस पे मैं अंगली नहीं उठा सकता है हो सकता है उन्होंने मुझसे कह दिया हो सकता है वो मुझसे बड़े हो इसलिए मुझे उन्होंने बेटा करके सम्मोधित किया हो सकते हैं मेरे पिता जी के उमर हो अंकल जी के उमर के हो तो उन्होंने मुझे बेटा किया मुझे इससे कोई या पत्ती नहीं अब यह आप लो करें ठीक है ना मैं एक ही चीज करता हूं आप लोग बस पढ़ने पर फोकस कर रहा करी है बाकी आप लोग परसान मत हो या करें ठीक चल इस क्योशन का एंसर क्या होगा तो याद रखिए का स्री स्रिलंका की जो टीम है उसको हम क्या कहते हैं डार्क होर्स नीतु पवार जी बिलकुल नोंने बेटा भी कहा था मैं देखा भी था मैं जान बूझ को मैं बोलता नहीं के कमेंड को मैं जान बूझ कर रहा था लेकिन वो कई बार पूछे तो हम कहाना उची थे क्या दिक्कत है तो कोई दिक्कत नहीं बेटा कहें कुछ भी कहें क्या दिक्कत है उनके बेटा कहने से ठीक है उन्होंने कम इतना तो समझा आपने बेटे के लायक मुझे समझा हो सकता है बहुत बड़े हो मुझ से वह दिक्कत नहीं है ठीक है ना चलिए तो क्या होगा स्रिलंका की जो टी कि चलिए वता ये क्योशन क्या होगा दूसरी बात कुछ डिस्टर्बिंग एलिमेंट आते हैं तो डिस्टर्बिंग एलिमेंट इसी लिए आते हैं कि क्लास को डिस्टर्ब करें टाइम बरबात करें या डिस्टर्बिंग एलिमेंट इसी लिए आते हैं कि आपके साथ क्या करें आप भी कुछ बोले उल्टा सीधा बोले फिर आपकी क्लिप काटें फिर वो ले जाके लगाएं कि सर ने ऐसे कहा गुस्टे में आके यह क्यों है ज अगर मैं बात करूँ सामान में इस्थिति में जो लीवर को जाता है उसकी अगर मैं बात करूँ तो लीवर को जो जाता है वह जाता है 28% किसको जाता है लीवर को चला जाता है 24% जो है वह किसको जाता है वह जो है किड़नी को 24% किसको किड़नी किड़नी या ब्रिक को जात beesिघ 15% कि कि is वां किसको जाता है तो 14 ज से 15 जो है 15 परशेंट किसको जाता है मांस 10 को जाता है 14 % कि सको जाता है मस्तिक्स को किंतना जाता है 14 मåं जाता है ठीक उसके अलावा अगर मैं बात करूं आपसे कि 19% क्या होता है 19% पूरे सरीर को जाता है ठीक पूरे सरीर के बाकी हिस्सों में जाता है ठीक चलो अगले क्योश्चन की बात करते हैं मानो सरीर की बनावट में प्रोटीन का अनुपात कितना होता है 63, 17, 12, 1 बताईए, क्या होगा? आप लोग इसी तरीके जब क्लास को लाइक करते रहें और सेर करते रहें, लोगों को जोडते रहें बस मेरे लिए वही बहुत है आप लोगों का बस वही प्यार मेरे लिए बहुत है ठीक है ना? ठीक, चलिए क्या होगा बताए जल्दी से प्रोटीन का अनुपाद कितना होगा अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था तो 17% क्या होगा प्रोटीन होता है इसके अलावा अगर मैं जलकी मात्रा की बात करूँ तो जलकी जो मात्रा होती है वह 63% कहीं कहीं आपको मानों सरीर में 70-70% भी जल होता है तो 65-70% जल वहरी करता है कि 65-70% तक क्या होता है जल होता है लेकिन यहां पर 65% नहीं है तो 63% जलकी मात्रा मान सकते हैं लेकिन प्रोटीन की जो मात्रा होती हुआ 17% होती है चलो अगले क्योशन की बात करते हैं राष्टी विज्ञान दिवस कम मनाया जाता है 28 जनवरी को 28 फर्वरी को 29 अगस को 27 फर्वरी को बताओ क्या होगा आप थोड़ा पास चलेंगे थोड़ा क्यूंकि गीने चुने क्योशन है और वो भी आप लोग भी अब ठक गए होंगे ठीक है ना थोड़ा आप भी चलेंगे थोड़ा हम भी चलेंगे थोड़ा तुम चलो थोड़ा हम चलें आप लोगों का यही प्यार जो है इसी तरीके से हमें खीच लाता है प्रतेक संडे को कितने भी काम हो कुछ भी हो और अगर आप लोगों से हम नहीं मिले रहते तो हमको पता नहीं क्या इसा लगता है और धूरा लगता है कि जैसे मेरा काम और धूरा रहा है ठीक है ना तो यही आप लोगों का प्यार और दुलार हमको खीच लाता है यहां तक ठीक है ना तो याद रखिए तो क्या होगा इसका एंसर 1987 में प्रतेक वर्स 28 फरवरी को क्या मनाया जाता है 1927 से 28 फरवरी को आपका विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाने लगा चलो नेशनल के एडिट को एंसीसी के अस्थापना की गई थी पूरे समय तक है अच्छी बात है आप लोग बस पढ़ते रहें महनत करेंगे तो उसकी सफलता जरू में देगे क्या होता है अगर आप रील देखने किसी को बैठा दीजे तो वो एक घंटे से दो गंटे चार गंटे च्छा गंटे अपना टाइम देगा नहीं पढ़ने के लिए इसलिए कहा जाता है लोग भले कहते पढ़ना आसान है मैं कहता हूँ इस धर्ती का सबसे कटिन काम पढ़ना है क्यूं? क्यूंकि पढ़ने में किसी काम नहीं नहीं लेता कोई पढ़ ही नहीं पाता 6 गंटे बढ़ने में पताने उसके सारे काम कर्म हो जाते हैं बैढ़ेगा, उठेगा, सारा काम लेकिन हाँ, अगर आपने habitual हो गए यह मनों भी ज्यान करता कि अगर कोई काम आप एकिस दिन कर लेते हो, तो अगर आप उसको नहीं करोगे, तो आपको लगेगा मेरा कुछ चूटा अगर एक किस दिन आप बैढ़ गए, टाइम टू टाइम, तो आपको सफलता जो है, जरूर मिलेगी धीरे धीरे फिर वो आप क्या हो जाती है, वो आपकी आदद पर जाती है, ठीक तो अगर मैं बात करूँ तो 1948 में हिर्दायनाथ कुंजरू, NCC की अस्थापना, चलो अगले क्योश्चन की सुमेलित कीजिए, बिटामिन A बिटामिन B, बिटामिन C, बिटामिन D एनेमिया, इसकर भी, रिकेट्स और रतांगी, इसकी बात कर रहा है बताईए नीतु जी बताईए, सो जा रहे हैं अलका प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में सारी क्लास पड़ी है, वो बास सही है नीतु जी क्या कर रही है, लास्ट में मैं इंड में जाकर सो गये थे, फिर उड़कर देखा अच्छी बात है, सो गये तो तो वही चीद मैं बता रहा हूँ न थांक्यू मुकेस जी चलिए देखिए, अगर मैं इसकी बात करूँ तो बिटामिन A से क्या होता है बिटामिन A से रतोंदी होता है बिटामिन B से क्या होता है तो बिटामिन B की अगर हम बात करें तो B12 से क्या हो जाता है एनेमिया हो जाता है, B6 से भी एनेमिया हो जाता है बिटामिन C की बात करो तो इससे इसकर भी हो जाता है बिटामिन D की बात करें तो रिकेट्स हो जाता है तो A का चोथा किसमे है वही देख लिजिए और A का चोथा केवल और केवल इसी में है इसके अलाग किसी में भी नहीं है तो ऐसे option वाले जो ये वाले question होते हैं इनको आप इकजाम में केवल अगर इन चारों में से किसी एक का answer आपको पता रहेगा तो आप पूरा पूरा answer सही कर लोग क्यूंकि ज्यादातर ऐसे ही देते हैं कि अलग अलग देते हैं जब एक साथ दो तीन मिल जाते हैं तब थोड़ा problem होती है नहीं तो ऐसे क्यों ज़्यादा आसान होते हैं और जल्दी होते हैं चलो बिस्वास्थ संगठन के अस्थापना किस वर्स हुई थी 1922 सभी में, 1944 सभी में, 1948 सभी में, 1915 सभी में, बिस्वास्थ संगठन, WHO, World Health Organization, जो क्या कहता है, वह यह कहता है, स्वास्थ क्या होता है, वह यह कहता है कि स्वास्थ जो है, केवल रोगों से मुक्ति पाना ही नहीं होता, अपित किसी भी व्यक्ति का सारीरिक रूफ से, मांसिक रूफ से, सामाजिक रूफ से, आर्थिक रूफ से, अध्यात्मिक रूफ से क्या होना, स्वस्थ होना ही, क्या कहलाता है, आपका प record किसकी है YouTube की परिभासा है और यह मैंने आपको बताया कि actual को आप क्या बनाते हो साथ त्रेमेइब is the first दिवस इसलिए मनाते हो क्या श्यस दिवस आप इसलिए मनाते हो कि 1948 मिं ठिक चलू अगले question की बात करें जयल अच्मीख करो यहां पर फिकन किसे किसे दी जाती है पुरुष टैबल टेनिस महिला बास्केटबाल पुरुष बास्केटबाल महिला टेबल जा महिला बास्केट बाल पुरुष बास्केट बाल महिला टेबल टेणिस पुरुष टेबल टेणिस नहीं सही है जैल अच्छमी कप बताईये क्या था तो अगर मैं बात करूँ तो क्या होगा महिला टेबल टेनिस को क्या दिया जाता है जैल अच्छमी अवार दिया जाता है या पुरुसकार दिया जाता है प्रकित में नाइट्रोजन गैस की मात्रा कितने प्रसत होती है प्राकृतिक में नाइट्रोजन गैस की मात्रा इसकी बात कर रहा है तो यहां पे होता है नाइट्रोजन, कारवन और अक्सीजन और यह दो प्रकार के होते हैं एक होता है प्रकिति में जिसे हम अंत्रसोसन कहते हैं दूसरा होता है नियसोसन या प्रसोसन जो हम बाहर निकालते हैं एक होता है नियसोसन दूसरा होता प्रसोसन नियसोसन मतलब जो सांस अंदर लेते हो सांस लेते समय इसकी मात्रा कितनी होती है 78% होती है इसकी मात्रा 0.04% होती है आक्सीजन की मात्रा की अगर हम बात करें तो 21% होती है लेकिन यहीं जब सास निकालते हैं स्वास निकालने में निकालने की बात जब आती है तो स्वास निकालने में जब इसकी मात्रा होती है 78 तो 78 ही रहा जाता है लेकिन जो यह carbon होता है इसकी मात्रा बढ़ जाती है कितना हो जाता है 4.04% हो जाता है 21 का यह कितना हो जाता है 16% हो जाता है क्यों? क्यों यह होता है यह प्रक्रिया समझो क्यों कि जो glucose है यह glucose क्या होता है आपका यह oxygen किसके रूप में काम करता है इधन के रूप में यही oxygen जब जलता है तो आपका glucose क्या होता है तूटता है और टीपी का निर्माड करता है तो यह oxygen क्या करता है इधन के रूप में कारे करता है तो यह glucose जब तूटता है तो क्या बनाता है carbon dioxide तो जब carbon dioxide बनाएगा तो क्योंकि H2O भी बनता है और इसके अलावा 38 ATP बन जाता है तो ये चीजे होती है तो हम इसे क्या कहेंगे बताओ प्रकित में nitrogen gas की मात्रा कितनी है तो आप क्या बताओगे 78% है ठीक चल अगले question की बात करते है DPT का टी का बच्चों को DPT का टी का बच्चों को किन किन बिमारीों से बचाने में लगाया जाता है और यहां आज का आखरी question है यहां आज का आखरी question है क्यों क्योंकि 2021 2021 में आपका जो क्या था जो paper हुआ उस समय कितने आये थे केवल 85 question का paper होता था 2000 देखेंगे अब देखें paper कैसे बदलता हुआ चला आया कैसे difficulties level बढ़ते गए यह सारी चीजे आपको पता चलेंगी अगर मैंने कराया था 1999 में तो 1999 में जब बात आई थी तो 1999 में कितना था तो 1999 की जब हम बात करेंगे तो वहां पे आपका कितना था 1999 में आपका 100 question था ठीक और अब देखो 2001 में कितना आया 2001 में 85 question का आया इसके बाद वाला भी दिखाएंगे आपको कि कितना आया तो ठीक है न तो अगर बात आए DPT तो diphtheria के बाद फिर क्या होता है आपकी काली खासी और titaness यह तीन चीजों के लिए क्या होता है DPT का ठीका लगता है ठीक तो हाँ हिंदी मों उसको काली खासी करते है तो यह रहा class आज की और इस class की PDF पाने के लिए इस class की PDF पाने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं इसके अलावा जो लोग आप लोग अप पिन है टेलिग्राम चैनल जो है आपके उसमें पिन है आप लोग जॉइन कर लें इसके साथ ही साथ अगर किसी को इसमें जो चीजें एकदम डीप तरीके से पढ़नी है या आपको concept अपना clear करना है तो उस concept clear करने के लिए आप जो है बैस को जॉइन कर सकते है आप यमारस की तयारी कर रहे है NBS की तयारी कर रहे है या हर्याणा PGT की तयारी कर रहे है यमपी में भी खेल सायक की और खेल की आई है उसमें या किसी भी अधर state के sport की आप तयारी कर रहे है तो आप जो है मेरे साथ जूड़ सकते हैं 9628959237 पे संपर करके ठीक तो चलिए आजी क्लास को यही तक रखते हैं तब तक के लिए थाइंक्यू धन्यवाद जै ही जै भारत